जब भी आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी शुरू करते होंगे तो आप सभी लोगों के मन में एक सवाल जरूर रहता है कि आखिर जीके जीएस के लिए आपको कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, और खासकर तब जब आप लोग देखिए कि विस्तार में ना पढ़ना चाह रहे हो, केवल वही पढ़ना चाह रहे हैं जो परीक्षाओं में पूछा जा, जाता हो। और याद रखिए कि खासकर वनडे एग्जाम में, और मैंने तो यहाँ तक देखा है कि जब आप देखिए सिविल सर्विस का प्रीलिम्स हो या स्टेट PCS में प्रीलिम्स हो, तो उस समय कई लोग लुसेंट को पढ़कर भी रिवीजन के तरीके से एक तरह से पढ़कर जाते हैं, क्योंकि आप देखिए लुसेंट में टू द पॉइंट यानी कि वो फैक्ट दिए गए जहां से आपके क्वेश्चंस बनने की पूरी संभावना रहती है। अगर आप लोगों को विस्तार से पढ़ना है तो मैं कहता हूं कि NCERT की पढ़ लीजिए, या और भी स्पेशल बुक्स आती हैं उन्हें भी आप लोग पढ़ सकते हैं। खासकर इससे देखिए आप लोग चाहे आपके किसी भी स्टेट लेवल के एग्जाम हो या आप देखें सेंट्रल के जो भी एग्जाम होते हैं, उनमें काफ़ी क्वेश्चंस इसी से पूछे जाते हैं। और आप लोगों की मांग भी थी कि जो न्यू लुसेंट आई हुई है, लेटेस्ट लुसेंट है, उसे हमें लोगों को देख लेना चाहिए। तो उन्हीं को हम लोगों ने देखा है। अभी तक आपने देखा है कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देख लिया, मध्यकालीन भारत का इतिहास देख लिया, फिर आधुनिक भारत का इतिहास देख लिया, वर्ल्ड हिस्ट्री यानी कि विश्व का इतिहास भी देख चुके हैं। और आज की इस क्लास में हम लोग भूगोल के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में? भूगोल के बारे में बात करेंगे। और याद रखिए इसके लिए एक सेपरेट आपकी प्ले लिस्ट सूची बना दी है। किसके नाम से? लुसेंट बुक रिव्यू के नाम से। और उसमें जाकर आप देखेंगे तो सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। अब आप देखेंगे भूगोल में हम लोग आज इस क्लास में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग ब्रह्मांड के बारे में पढ़ेंगे, फिर आपका सौरमंडल भी देख लेंगे, पृथ्वी और उसका सौरिक संबंध क्या है उस पर बात कर लेंगे, पृथ्वी की आंतरिक संरचना को भी देख लेंगे, स्थल मंडल हो गया इस पर भी बात करेंगे, महाद्वीप हो गए, जलमंडल हो गया, महासागरीय जलधाराएं, फिर वायुमंडल को भी देखेंगे, विश्व की प्रमुख फसलें, उत्पादक देश, इस पर भी बात करेंगे। फिर आप देखेंगे विश्व के प्रमुख खनिज और उत्पादक देशों को देखेंगे, विश्व के प्रमुख जो विनिर्माण उद्योग है उन पर भी बात करेंगे, विश्व के प्रमुख औद्योगिक नगरों को देखेंगे, विश्व की प्रमुख जनजातियों को देखेंगे, विश्व की प्रमुख वनस्पति और इसमें आप देखेंगे कबीलाई मानवों के कुछ प्रमुख आवास, उन पर भी बात करेंगे, विश्व की प्रमुख भौगोलिक उपनाम भी देखेंगे, विश्व के प्रसिद्ध स्थान देख लेंगे, विश्व की प्रमुख भौगोलिक खोजें देख लेंगे, विश्व के महासागरों के बारे में जान लेंगे, नहरों के बारे में जान लेंगे, प्रमुख जो जल संधियां हैं उन पर भी बात कर लेंगे, विश्व के प्रमुख जलडमरू भी देख लेंगे।
विश्व की प्रमुख जो नदियाँ हैं उन पर भी बात कर लेंगे और नदियों के किनारे जो नगर हैं उन पर भी बात करेंगे। विश्व के प्रमुख जलप्रपात भी देखेंगे, विश्व की प्रमुख झीलें, विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर, विश्व के प्रमुख द्वीप, विश्व के प्रमुख पठार, विश्व के प्रमुख रेगिस्तान, विश्व के प्रमुख देशों की राजधानी और मुद्रा करेंसी, विश्व के प्रमुख के भू आवेष्टित देश और विश्व प्रसिद्ध प्रसिद्ध स्थल भी देख लेंगे। एक बात और आप लोगों को बता देता हूँ, देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम लोगों ने विश्व का भूगोल map का सहारा लेकर पढ़ा था, अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग उस क्लास को जरूर देख लीजिएगा। map या मानचित्र के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना रखी है, उसमें जाएंगे तो आप लोगों को सभी देश देखने को मिल जाएंगे। map का सहारा लेकर जब आप लोग पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि बेहतर आप लोग याद रख पाते हैं और बेहतर परीक्षा में स्कोर भी कर पाते हैं। और तो मुझे लगता है कि उस क्लास को आप लोग कवर कर लोगे तो आप देखेंगे कि कम से कम 75 से 80% आपका विश्व का भूगोल कवर हो जाएगा, क्योंकि आपका map को सामने आपके रख के बताया गया है कि देखिए यहाँ ये देश है, इसकी करेंसी ये है, आप देखिए इस देश की सीमाएं इतने देशों से लगती हैं, प्रशांत महासागर हो, प्रमुख जो नदियां हैं उनको भी हम लोगों ने दिखाया हुआ है, जो झीलें हैं उस पर भी बात की हुई है। इस तरह के तरह जो भी आपको आता है विश्व के भूगोल में सबको देखा हुआ है, तो वहां जरूर जाकर आप देखें, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। विश्व के भूगोल कह लीजिए या भूगोल कह लीजिए, जो भी कहना है आपको, इस पर हम लोग बात कर लेते हैं विस्तार से थोड़ा। तो सबसे पहले आता है शब्द की सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग एरेस्टोनीज, एरेस्टोनी, और एक ग्रीक विद्वान था, इसने किया था इसका प्रयोग। अगर आपसे पूछे कि भूगोल शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, तो ये था एरेटोस्थेनीज ने, जो ग्रीक का विद्वान था। और यह शब्द ग्रीक भाषा के दो मूल पृथ्वी, जियो मतलब पृथ्वी, ग्राफोस यानी कि वर्णन से प्राप्त है। यानी यानी कि दोनों का एक साथ अगर रखने पर हम अर्थ निकालें तो पृथ्वी के वर्णन यानी कि पृथ्वी के बारे में जानने से संबंधित है। भूगोल के नामकरण और इस विषय को प्राथमिक स्तर पर व्यवस्थित स्वरूप प्रदान करने वाले श्रेय किसे जाता है? यूनान के निवासियों को जाता है। एक आप लोगों ने नाम सुना होगा हेकेटियस, इसने अपनी पुस्तक में जस पीरियोडस यानी कि पृथ्वी का वर्णन में सर्वप्रथम भौगोलिक तत्वों का क्रमबद्ध समावेश किया हुआ है, इसको भी याद रखिएगा। अध्ययन के लिए स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल की बात करें अगर हम लोग, तो 19वीं शताब्दी में मान्यता मिलती है इसे।
अध्ययन के लिए स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल को कब मान्यता मिलती है? 19वीं शताब्दी में। फिर आप देखेंगे 20वीं शताब्दी के आरंभ में भूगोल मनुष्य और पर्यावरण के पारंपरिक संबंधों के अध्ययन के रूप में विकसित हुई थी। और यहाँ भूगोल का जनक किसे माना जाता है? हेकेटियस को। वर्तमान भूगोल का जनक अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को। व्यवस्थित भूगोल का जनक एरेटोस्थनीज को। भौतिक भूगोल का जनक बताइए, भौतिक भूगोल का जनक पॉलीडोनियम डोनियम को। सांस्कृतिक भूगोल का जनक कार्ल ओ सावर को। गणितीय भूगोल का जनक संस्थापक थेल्स एनेक्सीमेंडर को। विश्व ग्लोब का निर्माता मार्टिन बेहम को। विश्व मानचित्र के निर्माणकर्ता अनेक्जीमेंडर को। भौगोलिक विश्वकोश का रचनाकार स्ट्राबो को। तो इन सभी को याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस डायरेक्ट आपका पूछ लेता है। अगर आप देखें तो इसकी दो विचारधाराएं हैं। एक तो संभववाद, अगर इसकी बात माने तो इसके अनुसार मनुष्य अपने पर्यावरण में परिवर्तन करने में समर्थ है और वह प्रकृति प्रदत्त अनेक संभावनाओं को अपने इच्छानुसार उपयोग कर सकता है। और इस विचार के समर्थकों की बात करें तो भूगोलवेत्ता वाइडल डी ला विलास और फेब्रेस के समर्थक हैं, ठीक है। और एक है आपका देखिए निश्चयवाद। अगर इसकी बात माने तो इसके अनुसार मनुष्य के सारे काम पर्यावरण द्वारा निर्धारित होते हैं और अतः मनुष्य को स्वेच्छापूर्वक कुछ करने की स्वतंत्रता कम है। और इस विचारधारा के समर्थकों की बात करें तो भूगोलवेत्ता रिटर रेटजेल नवीन निश्चयवाद का संस्थापक माना जाता है। एलन सैम्पोल और हंटिंगटन इसके समर्थक हैं। भूगोल की कुछ परिभाषाएं भी दी गई हैं नीचे आपको, इन्हें भी याद रखिएगा। हो सकता है कथन के रूप में आपसे पूछ ले और बताए आपसे कि ये परिभाषा किसने दी थी भूगोल की, या आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे होंगे जब, तो वहां आप लोग देखिए कि आप लोग भूगोल के बारे में लिखने के लिए आता है, भूगोल की परिभाषा के बारे में, तो आप इन्हें लिख सकते हैं, ठीक है। भूगोल ऐसा एक स्वतंत्र विषय है जिसका उद्देश्य लोगों को विश्व, आकाशीय पिंडों, स्थल महासागरों और जीव जंतुओं, वनस्पतियों, फलों और भूधरातल के क्षेत्रों में देखी जाने वाली प्रत्येक अन्य वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त कराना है। ये किसने कहा था? स्ट्रेबो ने, ठीक है। फिर दूसरी परिभाषा है भूगोल पृथ्वी की झलक को स्वर्ग में देखने का देखने वाला आभामय विज्ञान है। ये किसने कहा था? क्लेडियस टॉलमी ने। और अगर आपसे पूछे कि एक और है भूगोल का वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त लक्षणों, घटनाओं और उसके अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है, एक कार्ल रिटर ने कहा था। भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो कि मानव के रहने का, का स्थान है। आर्थर होम्स ने ये परिभाषा दी हुई थी। तो इन सभी परिभाषाओं को आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। और क्या जाता है याद रखने में, याद रखना जरूरी भी है, समझ रहे हैं आप लोग।
अब बात करते हैं हम लोग ब्रह्मांड के बारे में। अस्तित्वमान द्रव एवं ऊर्जा के सम्मिलित रूप को हम लोग क्या कहते हैं? ब्रह्मांड कहते हैं। और दूसरे शब्दों में सूक्ष्मतम अणुओं से मिलकर महाकाय आकाशगंगाओं तक के सम्मिलित स्वरूप को हम लोग क्या कह देते हैं? ब्रह्मांड कह देते हैं। ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित प्रमुख सिद्धांत दिए गए, इन सिद्धांतों को जरूर याद रखिएगा। कई बार आपका ऑब्जेक्टिव रूप में इन सिद्धांतों से क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। एक बात और आपको बताता हूं, देखिए जब भी आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उस एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर अपने पास जरूर रखा करिएगा, इनसे आपको काफी फायदा मिलेगा। आप ये पता कर पाएंगे कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस तरह के टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग, किस टॉपिक पर आपको ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। एक है आपका महाविस्फोटक सिद्धांत, बिग बैंग थ्योरी। ये किसने दी थी? एव जॉर्ज लेमेंतियर ने। जॉर्ज लेमेंतियर ने। इस नाम को याद रखना, महाविस्फोटक सिद्धांत से जुड़े हुए हैं। फिर आप देखेंगे साम अवस्था या सतत दृष्टि सिद्धांत या स्थिर अवस्था संकल्पना, ये किसने दी थी? थॉमस गोल्ड और हरमन, हरमन बॉडी ने। दोलन सिद्धांत ये देखेंगे डॉक्टर एलन संडेजा ने इसकी परिभाषा दी थी। स्फीति सिद्धांत अलेन गुथ ने इसकी परिभाषा दी थी, यानी कि इससे जुड़े हुए हैं। ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में महाविस्फोटक सिद्धांत सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है और इसका प्रतिपादन बेल्जियम के खगोलविद और पादरी एफ जॉर्ज लेमेंतियर ने दिया था। बाद में रॉबर्ट बे-, बेगोनेर, बेगोनेर ने इस सिद्धांत की व्याख्या की थी। तो इन दोनों का संबंध आप देखेंगे कि जो महाविस्फोटक सिद्धांत है इससे जुड़े हुए हैं। ठीक है, महाविस्फोटक सिद्धांत के अनुसार अगर हम लोग बात करें तो आरंभ में वे सभी पदार्थ जिनमें ब्रह्मांड बना है अति छोटे गोलक एकाकी परमाणु के रूप में एक ही स्थान पर स्थित थे और जिनका आयतन अत्यधिक सूक्ष्म और तापमान तथा घनत्व अनंत था और अत्यधिक संकेंद्रण के कारण बिंदु का आकस्मिक विस्फोट हुआ, जिसे महावि-, महाविस्फोट, ब्रह्मांडीय विस्फोट कहा गया है। और इस अचानक विस्फोट से पदार्थों का बिखराव हो जाता है जिसमें सामान्य पदार्थ निर्मित हुए और इसके अलगाव के कारण काले पदार्थ बने जिनके समूह से अनेक ब्रह्मांडीय पिंडों का सृजन हुआ। और वैज्ञानिकों का विश्वास है कि महाविस्फोटक की घटना आज से लगभग आप देखेंगे 13.7 अरब वर्ष पहले हुई थी और महाविस्फोटक के लगभग देखेंगे 10.5 अरब पश्चात, यानी कि आज से आप देखें तो 4.5 वर्ष पूर्व सौरमंडल का विकास होता है जिसमें ग्रहों उपग्रहों का निर्माण होता है और इस प्रकार बिग बैंग, बिग बैंग परिघटना से ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है और तभी से उसमें निरंतर विस्तार जारी हो रहा है। और इसके साथ साक्ष्य के रूप में आप देखिए आकाशगंगाओं के बीच बढ़ती दूरी का साक्ष्य दिया जाता है। नासा ने 2001 में आप देखेंगे map microwave N एनिस्ट्रोफो प्रोब नामक अनुसंधान में इनकी पुष्टि भी पुष्टि भी की हुई थी, तो ये भी याद रख सकते हैं। ये मान लीजिए कि एक गेंद की तरह पहले पृथ्वी थी, उसके बाद आप देखिए उसमें विस्फोट होता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे ब्रह्मांड के निरंतर विस्तारण के साक्ष्य जुटाने में एडविन हब्बल का योगदान उल्लेखनीय है। ब्रह्मांड के निरंतर विस्तारण के साक्ष्य के रूप में अंतरिक्ष में सूक्ष्म तरंगों की उपस्थिति का पता चलना और अंतरिक्ष में रेड शिफ्ट परिघटना का अवलोकन और आधुनिक अध्ययनों में सुपरनोवा का अंतरिक्ष में विस्फोट होना भी ब्रह्मांड के विस्तार के साक्ष्य के रूप में एक तरह से माना जाता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। नासा ने देखिए एक 2001 की बात है, 30 जून 2001 की, डेविड विल विलकिंसन के नेतृत्व में बिग बैंग की पुष्टि हेतु map परियोजना का शुभारंभ किया था। और map एक खोजी उपग्रह है, इसमें प्राप्त चित्रों में से बिग बैंग की पुष्टि होती है। और 11 फरवरी दो हज़ार, 2013 को इस आधार पर नासा ने ब्रह्मांड की आयु 13.7 अरब वर्ष निर्धारित करने की घोषणा की थी। और डेविड विलकिंसन की सितंबर 2002 में इनकी डेथ के पश्चात उनके सम्मान में map उपग्रह का नाम 11 फरवरी 2003 को डब्ल्यू map रखा गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे तो आप लोग आसानी से बता पाएंगे, ठीक है। और ब्रह्मांड में रहस्यों को जानने के लिए 30 मार्च 2010 को European Centre for Nuclear Research ने जेनेवा में पृथ्वी की सतह से 50 से 175 मीटर, मीटर नीचे 27.38 किलो, किलोमीटर लंबे सुरंग में लार्ज हैड्रन कोलाइजर नामक महाप्रयोग सफलतापूर्वक किया था। और इसमें प्रोटॉन, प्रोटॉन बीमों का को लगभग प्रकाश की गति से टकराया गया था और हिग्स बोसॉन, बोसॉन के निर्माण का प्रयास किया गया था। और माना जाता है कि गॉड पार्टिकल के नाम से जाना जाने वाला हिग्स बोसॉन में ही ब्रह्मांड के रहस्य छिपे हैं, क्योंकि यह सबसे बेसिक यूनिट माना जाता है। और सर्न ने आप देखें तो 4 जुलाई 2012 को हिग्स बोसॉन से मिलता जुलता सब एटॉमिक पार्टिकल की खोज करने में सफलता हासिल की थी और इस, इससे ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने में मदद मिलती रहती है। अब आप सोचिए नई नई तकनीक आ रही है तो उनसे पृथ्वी के बारे में और आप देखिए ब्रह्मांड के बारे में जानकारी इकट्ठी की जा रही है, आप समझ रहे हैं। फिर आप देखेंगे ब्रिटिश वैज्ञानिक हेक्स ने, हेक्स ने 1964 में कॉस्मोलॉजी समझने हेतु गॉड पार्टिकल परमाणविक अवधारणा को पेश किया था, जो भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्र नाथ बोस के बोसन थ्योरी पर आधारित था। तो हमारे वैज्ञानिकों का नाम भी काफी आता है। ब्रह्मांड का व्यास अगर आप देखें तो 10 की पावर 8 प्रकाश वर्ष है और ब्रह्मांड में अनुमानता 100 अरब मंदाकिनी गैलेक्सी है और प्रत्येक मंदाकिनी में अनुवाद, अनुमानता आप देखें तो 100 अरब तारे भी होते हैं।
अगर मंदाकिनी की बात करें तो तारा का ऐसा समूह होता है जो धुंधला सा दिखाई पड़ता है और जो तारा निर्माण प्रक्रिया की शुरुआत का गैस पुंज होता है मंदाकिनी कहलाता है। और हमारी पृथ्वी की अपनी एक मंदाकिनी है जिसे आप लोग दुग्ध मेखला कहते हैं या आकाशगंगा के नाम से जानते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि हमारी पृथ्वी की जो अपनी मंदाकिनी है इसे किस नाम से जानते हैं, तो याद रखिए दुग्ध मेखला या आकाशगंगा के नाम से। अब तक ज्ञात इस मंदाकिनी का 80% भाग सर्पीला है और इस मंदाकिनी को सबसे पहले गैलीलियो ने देखा था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आकाशगंगा की सबसे नजदीक मंदाकिनी की को देव देव यानी नाम दिया गया है। और नवीनतम ज्ञात मंदाकिनी है कौन सी? ड्वार्फ मंदाकिनी, ड्वार्फ मंदाकिनी। निहारिका के बारे में सुना होगा, यह एक ब्रह्मांडीय नर्सरी है जहां तारों का जन्म होता है और निहारिका में धूल और गैसों का बादल होता है। सभी तारों का जन्म निहारिका में होता है और सिर्फ कुछ दुर्लभ अवसरों को छोड़कर जिसमें दो न्यूट्रॉन तारे का एक श्याम विवर बन, बनाते हैं। वैसे भी न्यूट्रॉन तारे और श्याम विवर मृत तारे माने जाते हैं। और यहाँ पाए जाने वाले गैसों में हाइड्रोजन गैस, हीलियम और अन्य आयनिकृत प्लाज्मा गैसें होती हैं। यहाँ समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? निहारिका दो अलग अलग कारणों से बनती है। किससे? पहला तो आप देखेंगे ब्रह्मांड की उत्पत्ति और दूसरा आप देखेंगे किसी विस्फोटक तारे से बने सुपरनोवा के द्वारा। ब्रह्मांड के जन्म के बाद परमाणुओं का जन्म हुआ और इन परमाणुओं से धूल और गैस के बादलों का निर्माण होता है आगे चल के। और सुपरनोवा से जो पदार्थ उत्सर्जित होता है इससे इससे से भी निहारिका का जन्म होता है। इसका उदाहरण वेल और कर्क है। निहारिका की उत्पत्ति ब्रह्मांड के जन्म और सुपरनोवा के मिश्रण से भी हो सकता है। निहारिका के कुछ प्रकार भी हैं जिसमें आप देखेंगे उत्सर्जन निहारिकाएं, यह सबसे सुंदर और रंग बिरंगी होती हैं और ये बन रहे तारे से प्रकाशित होती हैं। उदाहरण के लिए चील और झील निहारिका। फिर आप देखेंगे परावर्तन निहारिकाएं, यह तारों के प्रकाश को परिवर्तित करती हैं और ये तारे या तो निहारिका के अंदर होते हैं या फिर पास में होते हैं। उदाहरण के लिए प्लेइडेस निहारिका। फिर आप देखेंगे श्याम निहारिकाएं, ये अपने पीछे से आने वाले वाली प्रकाश को एक दीवार की तरह तरह रोक देती है और यही का, और यही कारण है कि हम अपनी आकाशगंगा में बहुत दूर तक नहीं देख सकते हैं। फिर आप देखेंगे ग्रहीय निहारिकाएं, इनका निर्माण उक्त वक्त होता है, उस वक्त होता है जब आप देखेंगे एक सामान्य तारा एक लाल दानव तारा में बदल बदलकर अपने बाहरी तारों तारों को उत्सर्जित कर देता है और इसी वजह से इनका आकार गोल होता है। ठीक है। फिर आप देखेंगे ओरियन नेबुला हमारी आकाशगंगा के सबसे शीतल और चमकीले तारों का समूह है। तारों के बा, बारे में विस्तृत जानकारी के लिए भौतिक का अध्ययन ब्रह्मांड दे, आगे देखेंगे हम लोग। ठीक है। तो ओरियन नेबुला ये हमारी आकाशगंगाओं के सबसे शीतल और चमकू चमकीले तारों का एक समूह होता है।
अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, बढ़े, बढ़ना जरूरी है कि नहीं है जरूरी। सौर मंडल के बारे में जानते हैं। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रह, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतुओं, उल्काओं और अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को हम लोग सौर मंडल कहते हैं, सोलर सिस्टम कहते हैं। जो आप लोग सूर्य भगवान के चारों तरफ देखते हैं ना, इसी की बात कर रहे हैं। सौर मंडल में सूर्य का प्रभुत्व होता है, यानी कि सूर्य एक तरह से आप समझिए राजा है, क्योंकि सौरमंडल निकाय के द्रव का लगभग आप देखेंगे निन्यानवे दशमलव नौ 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 द्रव सूर्य में निहित है और सौरमंडल के समस्त ऊर्जा का स्रोत भी सूर्य ही है। सौरमंडल के समस्त ऊर्जा का स्रोत भी सूर्य है। एक तरह से आप राजा की तरह समझ लीजिए, राजा के पास सबसे ज्यादा शक्तियां होती हैं, ठीक है। प्लेनेमस सौरमंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसे दिखने वाले जुड़वा पिंडों का एक समूह होता है, ठीक है। फिर आपका आता है सूर्य भगवान, सन। सूर्य सौरमंडल का प्रधान होता है। यह हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला के केंद्र से लगभग अगर देखें तो तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है और जिससे आप देखिए कि हम लोग उजेला पाते हैं। यह दुग्ध मेखला मंदाकिनी के केंद्र के चारों ओर और 250 किलोमीटर से प्रति सेकंड की गति से परिक्रमा कर रहा होता है और हमारी एक तरह से दूरी दूर होने के कारण हमें दिखता नहीं कि तेजी से घूम रहा है। इसका परिक्रमण काल दुग्ध मेखला के केंद्र के चारों ओर एक बार घूमने में लगभग लगा समय 25 करोड़ यानी कि 250 मिलियन वर्ष होता है, जिसमें ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं हम लोग। क्या कहते हैं? ब्रह्मांड वर्ष, ठीक है। और सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है, ठीक है। और इसका मध्य भाग 25 दिनों में और ध्रुवीय भाग 35 दिनों में एक घूर्णन करता है। आप देखिए कि आप लोग 100-150 किलोमीटर गाड़ी चला लेते हैं तो आप लोग देखते हैं कि पर आवर चलाते हैं प्रति घंटा, तो आप लोग सोचते हैं कि बहुत तेज हम लोग गाड़ी चला रहे हैं, ठीक है। और यहाँ देखिए आप लोग कि 250 किलोमीटर पर सेकंड चल रहा है, तो आप समझ सकते हैं क्या गति होगी। सूर्य एक गैसीय गोला है जिसमें हाइड्रोजन आप देखेंगे इकहत्तर परसेंट, हीलियम आपका छब्बीस दशमलव पांच परसेंट और अन्य तत्वों में आप देखेंगे दो दशमलव पांच परसेंट होता है। सूर्य का केंद्रीय भाग क्रोड कहलाता है, कोर कहलाता है, और जिसका तापमान वन पॉइंट फाइव इंटू दस की पावर सात डिग्री सेल्सियस होता है। और सूर्य की बाहरी सतह का तापमान अगर आप देखें तो छह हजार डिग्री सेल्सियस है। अगर आप लोग वहां पहुंच जाएं तो मालूम ना चलेगा कब एक तरह से जल के राख हो गए। तो हाइड्रोजन सबसे ज्यादा है सूर्य, सूर्य में, ठीक है, जिसमें हाइड्रोजन इकहत्तर परसेंट है। और फिर आप देखेंगे हीलियम है। हैंसवेथ, हैंसवेथ ने बताया था कि 10 की पावर 7 डिग्री समझ रहे हैं? दस की पावर सात डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर सूर्य के केंद्र पर चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करते हैं। अर्थात सूर्य के केंद्र पर नाभिकीय संलयन होता है जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत माना जाता है। सूर्य की दीप्तमान सतह को हम लोग प्रकाश मंडल कहते हैं और प्रकाश मंडल के किनारे प्रकाशमान नहीं होते हैं क्योंकि सूर्य का वायुमंडल प्रकाश का अवशोषण कर लेता है और इसे वर्ण मंडल कहते हैं। यह लाल रंग का होता है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को हम लोग सूर्य किरीट कहते हैं और यह सूर्य का बाह्यतम परत है। सूर्य किरीट एक्सरे उत्सर्जित करता है, इसे सूर्य का मुकुट भी कहते हैं। और पूर्ण सौर ग्रहण के साथ सूर्य किरीट से प्रकाश की प्राप्ति होती है। सूर्य की उम्र की अगर हम लोग बात करें एज की, आप लोगों की जिस तरह से एज होती है ना, तो सूर्य की एज होती है पांच मिलियन वर्ष है, पांच मिलियन वर्ष। ये ब्रह्मांड के ब्रह्मांड के बारे में हमारे बदलते दृष्टिकोण। प्रारंभ में पृथ्वी को संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र माना जाता था, जिसकी परिक्रमा सभी आकाशीय पिंड विभिन्न कक्षाओं में करते थे और इसे भूकेंद्रीय सिद्धांत कहा गया। इसका प्रतिपादन मिस्र यूनानी खगोल शास्त्री थे कैलाडी कैलाडियस टॉलमी थे, एक सौ चालीस ईस्वी में किया था। इसके बाद पोलैंड के खगोल शास्त्री हुए निकोलस कोपरनिकस, इन्होंने यह दर्शाया कि सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र में पर है और यह ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं और अतः सूर्य विश्व या ब्रह्मांड का केंद्र बन गया और इसे सूर्य केंद्रीय सिद्धांत कहा गया। सोलहवीं शताब्दी में आप देखेंगे टाइको ब्रे है के सहायक जोहान केपलर ने ग्रहीय कक्षाओं के नियमों की खोज कर, परंतु इसमें भी सूर्य को ब्रह्मांड का केंद्र माना था। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में आप जाएंगे तो हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला की तस्वीर स्पष्ट हुई थी। सूर्य को इस मंदाकिनी के एक सिरे पर अवस्थित पाया गया था। इस प्रकार सूर्य को ब्रह्मांड के केंद्र पर होने का गौरव समाप्त हो गया। केपलर ने सिद्ध किया था कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घ दीर्घ वृत्ताकार है। ठीक है, केपलर ने खोजा था यह। भविष्य में सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय दस की पावर ग्यारह वर्ष है, बहुत है आपके पास। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है? आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड। फिर से याद कर लीजिए, सूर्य के प्रकाश को जो सूर्य भगवान देखते हैं ना, उसके प्रकाश को धरती तक आने में कितना समय लगता है? आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड का समय लगता है। सौर ज्वाला ज्वाला को उत्तरी ध्रुव पर ऑरोरा बोरियालिस और दक्षिणी ध्रुव पर ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। ठीक है, और सूर्य के धब्बे चलते हुए गैसों के खोल का तापमान आसपास के तापमान से आप देखेंगे पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस कम होता है। सूर्य के धब्बों का धब्बों का एक पूरा चक्र बाईस वर्ष का होता है। पहले ग्यारह वर्षों तक यह धब्बा बढ़ता है और फिर बाद के ग्यारह वर्षों तक यह धब्बा घटता है। जब सूर्य की सतह पर धब्बा दिखलाई पड़ता है उस समय पृथ्वी पर चुंबकीय झंझावात उत्पन्न होते हैं और ऐसे चुंबकीय सुई की दिशा बदल जाती है और रेडियो टेलीविजन बिजली चलित मशीन आदि में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। सूर्य का व्यास तेरह दशमलव, माफ करिए, सूर्य का व्यास तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर है, जो पृथ्वी के व्यास की तुलना में आप देखेंगे लगभग 110 गुना है। सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। सूर्य जो आप लोग देखते हैं ना, जो हम पृथ्वी पर रह रहे हैं, इससे तेरह लाख गुना बड़ा है, तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा होगा। पृथ्वी को सूर्य ताप का दो सौ अरबवा, दो अरबवा भाग मिलता है। जो हम लोग तापमान देखते हैं ना, ये दो अरबवा भाग हमारे पास आ रहा है सूर्य ताप का। आप सोचिए कि अगर एक ही परसेंट आ जाए तो हम लोगों का काम खत्म हो जाए। मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ है कि सूर्य, सूर्य ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। मध्यरात्रि का सूर्य आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई देता है। फिर आप लोग सौर मंडल के पिंड भी देखते हो। अंतर्राष्ट्रीय खगोल शास्त्रीय संघ की प्रयाग सम्मेलन 2006 के अनुसार सौरमंडल में मौजूद पिंडों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में बांटा गया है। इसमें सबसे पहले आप लोग जाएंगे परंपरागत ग्रह, और परंपरागत ग्रहों की अगर बात करें आपसे तो इसमें आपका बुध हो गया, शुक्र हो गया, पृथ्वी हो गया, मंगल हो गया, बृहस्पति हो गया, शनि हो गया, अरुण हो गया, वरुण हो गया। फिर से सुन लीजिए, परंपरागत ग्रह कौन कौन से? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। अगर आपसे वहीं बौने उपग्रह की बात करें तो प्लूटो, चेरोन, सेरस 2003 यूबी दो तेरह तीन सौ तेरह। अगर आपसे पूछे कि लघु सौरमंडलीय पिंड, तो इसमें आप देखेंगे धूमकेतु, उपग्रह और अन्य छोटे खगोलीय पिंड। ग्रह की बात करें तो ग्रह वे खगोलीय पिंड है जो निम्न शर्तों को पूरा करते हैं। इन शर्तों को याद रखिएगा। आपसे पूछे कि ग्रह कौन सी शर्तें पूरी करता है, तो जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता है वो, यानी कि ग्रह होने के लिए जरूरी है कि जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता हो और उसमें पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण बल हो जिसके, जिससे वह गोल स्वरूप ग्रहण कर सके, उसके आसपास का क्षेत्र साफ हो, यानी कि उसके आसपास अन्य खगोलीय पिंडों की भीड़ भीड़ भाड़ ना हो, वरना आपस में ही टकरा मरेंगे। ग्रहों की उपयुक्त परिभाषा I N U की प्रयाग सम्मेलन अगस्त 2006 में तय की गई थी। ग्रह की इस परिभाषा के आधार पर यम प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से निकाल दिया गया था। फलस्वरूप परंपरागत ग्रहों की संख्या 9 से घटकर 8 रह गई। यम को बोनो ग्रह, बौने ग्रह की श्रेणी में रखा, रख दिया गया और ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया है। एक तो आप देखेंगे पार्थिव या फिर इसे आप लोग आंतरिक ग्रह कहते हैं।
इसमें अगर देखें तो बुध हो गया, शुक्र हो गया, पृथ्वी हो गया, मंगल हो गया, इन सबको आप लोग आंतरिक ग्रह या फिर पार्थिव ग्रह कहते हैं। किसे? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल को, क्योंकि ये पृथ्वी के सादृश होते हैं और ये सूर्य व क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच स्थित है, इसलिए इसे आंतरिक या फिर भीतरी ग्रह भी कहा जाता है। ये सूर्य के बहुत बहुत निकट हुए हैं और ये चट्टानों से बने हुए हैं। फिर आप देखेंगे बृहस्पति या फिर बाह्य ग्रह, इसमें आप देखेंगे बृहस्पति हो गया, शनि हो गया, अरुण हो गया, वरुण हो गया, इन्हें बृहस्पति ग्रह भी कहते हैं। यह सूर्य से बहुत दूर है और बहुत बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल पदार्थों से बने हुए हैं। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि, इन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। ये जरूर याद रखिएगा। मंगल, बुध ग्रह, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, इन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। आकार के अनुसार अगर आपके ग्रहों की बात करें हम लोग तो सबसे घटते क्रम में देख रहे हैं, तो सबसे पहले बृहस्पति चलिए, फिर शनि चलिए, अरुण चलिए, वरुण चलिए, पृथ्वी चलिए, शुक्र चलिए, मंगल चलिए और बुध चलिए। यानी कि सबसे बड़ा हो गया कौन सा? बृहस्पति, और सबसे छोटा हो गया बुध। ये दो क्वेश्चंस पूछे गए कई परीक्षाओं में और बार बार पूछे जाते हैं। तो पृथ्वी आप देखिए सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। सबसे छोटा ग्रह बुध। अगर आपसे घनत्व के अनुसार ग्रह का क्रम पूछे बढ़ते क्रम में, तो शनि, अरुण, बृहस्पति, नेपच्यून, मंगल, शुक्र, ठीक है, ये आपके घनत्व के क्रम में हो गया। किसके? घनत्व के क्रम में हो गया। सूर्य से दूरी के अनुसार अगर आपसे पूछे, सूर्य भगवान से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम देखें तो बुध हो गया, शुक्र हो गया, पृथ्वी हो गया, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। यानी कि सूर्य का सबसे निकट अगर आप लोग ग्रह देखें तो बुध हो गया, सबसे दूर है वरुण है। ये भी आप लोगों के क्वेश्चंस अगर आए तो आप लोग आसानी से उनका आंसर दे पाएंगे। अगर आपसे द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का क्रम पूछे बढ़ते क्रम में तो बुधवार, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, अरुण, वरुण, शनि, बृहस्पति, यानी कि न्यूनतम द्रव्यमान किसका है? बुध का, और अधिकतम किसका है? बृहस्पति का। अब बात करते हैं परिक्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ठीक है। और परिभ्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में तो बृहस्पति, शनि, अरुण, अरुण, वरुण, अरुण और पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र। अपने अक्ष पर झुकाव के आधार पर ग्रहों के क्रम देखें तो बढ़ते क्रम में शुक्र हो गया, पृथ्वी, बृहस्पति हो गया, बुध हो गया, पृथ्वी, मंगल, शनि, अरुण, वरुण, अरुण, ठीक है। शुक्र और अरुण को छोड़कर अन्य सभी ग्रहों का घूर्णन, घूर्णन और परिक्रमण की दिशा एक ही है, बस किसे किसे छोड़कर? शुक्र और अरुण को। अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि शुक्र और अरुण किस तरह की घुमाई करते हैं, तो ये इसकी दिशा है पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम, ठीक है, जबकि अन्य ग्रहों दिशा है पश्चिम से पूर्व। बस आपके शुक्र और अरुण उल्टी दिशा में चलते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं मरकरी की, यानी कि कहने का मतलब है आपका बुध ग्रह की। तो यह सूर्य का सबसे नजदीक ग्रह है। सबसे पहले तो यही याद रखिए इसके बारे में, सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? बुध। और जो सूर्य निकलने के दो घंटा घंटे पहले दिखाई पड़ता है। सूर्य भगवान निकलते ही नहीं, उसके पहले ही दिखाई देने लगता है। यह सबसे छोटा और सबसे हल्का ग्रह है। इसके पास कोई अपना उपग्रह नहीं है। किसके पास? बुध के पास। इसका सबसे विशिष्ट गुण अगर आप देखें तो इसमें चुंबकीय क्षेत्र का होना है और यह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय में पूरी कर लेता है। ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है कि सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा कौन सा ग्रह करता है, तो यह है बुध। और सौरमंडल का सर्वाधिक कक्षीय गति वाला ग्रह भी आपका बुध ही है। यहाँ दिन अति गर्म और रातें बर्फीले होती हैं और इसका तापमान अगर देखें तो सभी ग्रहों में सबसे अधिक है, यानी कि 600 डिग्री सेल्सियस। और इसका तापमान रात में आप देखेंगे माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाता है, दिन में चार सौ सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि वीनस आ गया, यानी कि शुक्र आ गया, और यह पृथ्वी का निकटतम है और सबसे चमकीला भी है और सबसे गर्म ग्रह भी माना जाता है, पृथ्वी का निकट है। ठीक है, और इसे आप लोग सांझ का तारा भी कहते हैं या भोर का तारा भी कहते हैं। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है आपसे कि सांझ का तारा, भोर का तारा किस ग्रह को कहते हैं, तो याद रखिए शुक्र को ही कहते हैं, क्योंकि यह शाम में पश्चिम दिशा में और सुबह में पूरब की दिशा में आकाश में दिखाई देता है और यह अन्य ग्रहों के विपरीत दक्षिणावर्त चक्रण करता है और इसे पृथ्वी का भागनी ग्रह कहते हैं, यानी कि सिस्टर कह लीजिए। यह घनत्व, आकार और व्यास में पृथ्वी के समान ही है, यह पृथ्वी के सबसे निकट स्थित है, इसके पास भी अपना कोई उपग्रह नहीं है। ठीक है, ये भी निपट गया। फिर चलते हैं बृहस्पति की ओर। तो यह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, और इसे अपनी धुरी पर चक्कर लगाने में आप देखें तो 10 घंटे यानी कि सबसे कम, और सूर्य की परिक्रमा करने में 12 वर्ष लगते हैं। और बृहस्पति का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान का लगभग आप देखेंगे एक हजारवां भाग है। और इसके उपग्रह की बात करें तो ज्ञानी ज्ञानीमीड पीले रंग का है, सभी उपग्रहों में सबसे बड़ा भी है ये। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है मार्स, मंगल। मंगलयान के बारे में भी आप लोग सुनते रहते हैं। इसे लाल ग्रह या रेड प्लानेट कहा जाता है और इसका रंग लाल आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। यहाँ पृथ्वी के समान दो ध्रुव हैं और इसकी कक्षा तली 25 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है, जिसके कारण यहाँ पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता रहता है। और इसके दिन का मान अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान ही है। और यह अपनी धुरी पर आप देखें 24 घंटे में एक बार पूरा चक्कर लगाता है। और इसके दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। ये मंगल की बात कर रहे हैं। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे छह सौ सत्तासी दिन लगते हैं। कितना? छह सौ सत्तासी, एक बहुत लंबा समय लगता है। तो ये पॉइंट मंगल के बारे में भी याद रखिएगा। सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस, ओलिम्पस मैसी, ये और सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया, ये आप देखें कि कहां देखने को मिलेगा, माउंट एवरेस्ट से तीन गुना अधिक बड़ा है, इसी ग्रह पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। क्या याद रखोगे, सब कुछ याद रखिए, क्या कर सकते हैं, दूसरा ऑप्शन भी नहीं है ना तो आपके पास ना ही मेरे पास कि हम लोग छोड़ दें। छोड़ना भी आप लोगों के लिए। आगे चलते हैं और आपका मार्स ओडिसी, ओडिसी नामक कृत्रिम उपग्रह से मंगल पर बर्फ, छत्रकों और हिमशीतित, हिमशीतित जल की उपस्थिति की सूचना मिली थी। किससे? यह है मार्स ओडिसी, ओडिसी से, ठीक है। और इसलिए पृथ्वी के अलावा यह एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन की संभावना की व्यक्त की जा रही है। तो समझ रहे हैं, मान लीजिए जनसंख्या बढ़ जाएगी तो हमें और भी तो चाहिए धरती, तो हम लोग मंगल ग्रह पर ये व्यवस्थाएं कर रहे हैं, हो सकता है संभव हो जाए। 6 अगस्त 2012 को नासा का मार्स, मार्स क्यूरियोसिटी रोवर आपने देखा होगा कि अंतरिक्ष मंगल ग्रह पर गेल क्रेटर नामक स्थान पर पहुंचा था, ठीक है। और यह मंगल पर जीवन की संभावना और उसके वातावरण का अध्ययन कर रहा है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान ने अपना मंगलयान 5 नवंबर 2013 को श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से ध्रुवीय अंतरिक्ष प्रक्षे-, प्रक्षेपण यान P S L V C पच्चीस से प्रक्षेपित किया था। तो यह भारत का पहला अंतर, अंतराग्रही अभियान था। इस इसरो, इसरो सोवियत अंतरिक्ष कार्यक्रम नासा और यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी के बाद अब चौथी अंतरिक्ष एजेंसी है जिसने मंगल ग्रह के लिए अपना अंतरिक्ष यान भेजा है। तो इसे भी अपने भारत के बारे में भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आपका आता है शनि। शनि को भी देख लीजिए, यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। शनि आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। और फिर आप देखेंगे तो इसकी विशेषता है ये है कि इसके तल के चारों ओर वलय का होना, मोटी विकास वाली कुंडली है, और वलय की संख्या देखेंगे तो सात है, और यह आकाश में पीले तारे के समान आपको देखने को मिलेगा। इसका घनत्व सभी ग्रहों और जल से भी कम है, यानी इसे जल में रखने पर तैरने लगेगा ये शनि ग्रह। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है टाइटन, जो सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। यह आकार में बुध के बराबर है, बुध ग्रह के। टाइटन की खोज सोलह सौ पैंसठ में डेनमार्क के खगोल शास्त्री क्रिश्चियन हाइजोन ने की थी, और यह एकमात्र ऐसा उपग्रह है जिसका पृथ्वी जैसा स्वयं का सघन वायुमंडल भी है। फोबे नामक शनि का उपग्रह इसकी कक्षा में घूमने की विपरीत दिशा में परिक्रमा करता है। फिर आपका आता है अरुण। यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसका द्रव्यमान अगर आप देखें 215 डिग्री सेंटीग्रेड है तापमान, ठीक है।
और इसकी खोज 1781 में विलियम हर्शेल द्वारा की गई थी। किसकी? अरुण की। इसके चारों ओर आप देखेंगे तो नौ वलय में पांच वलय का नाम अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा और एफ एप्सिलॉन, इसके पांच बलों के नाम है। आप लोगों ने इन सबको मैथ में जरूर पढ़ा होगा, अल्फा, बीटा, गामा। यह अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर यानी कि दक्षिणावर्त घूमता है, जबकि अन्य ग्रह आप सभी जानते हैं पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं वामावर्त में। यहाँ सूर्योदय पश्चिम की ओर और सूर्यास्त आपको देखेंगे पूरब की ओर होता है। और इसके सभी उपग्रहों में पृथ्वी की विपरीत दिशा में परिभ्रमण करते हैं। और यह अपनी धुरी पर सूर्य की ओर इतना झुका है कि लेटा हुआ सा दिखाई देते हैं, इसलिए आप देखते हैं लेटा हुआ ग्रह भी कह देते हैं इसे। और इसका सबसे बड़ा उपग्रह देखेंगे टाइटेनिया है, ठीक है। फिर आप देखेंगे वरुण आता है आपका। इसकी खोज अगर आपसे पूछे तो 1846 में हुई थी, जर्मन खगोलज्ञ जॉन गाले ने की थी। और नई खगोलीय व्यवस्था में यह सूर्य से सबसे दूर स्थित है ग्रह। इसके चारों ओर आप देखेंगे तो अति शीतल मीथेन का बादल छाया रहता है। इसके उपग्रह में टाइटन है प्रमुख, ठीक है। फिर आपका आता है पृथ्वी। पृथ्वी आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री यानी कि तेईस डिग्री तीस मिनट झुका हुआ है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी की कक्षा तल से साढ़े छियासठ यानी कि छियासठ डिग्री तीस मिनट का कोण बनाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। आगे बात करते हैं हम लोग। ये पृथ्वी का कक्ष देख लीजिए, यहाँ देखें साढ़े तेईस डिग्री आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ कोण की बात करें तो ये पृथ्वी का कक्ष का तल पर लंबवत है। ये पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव यहाँ आप देख रहे हैं, कर्क वृत्त, विषुवत वृत्त, मकर वृत्त, ठीक है। यह सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन है पृथ्वी पर, और जिसका एकमात्र उपग्रह भी है चंद्रमा। चंद्रयान आप लोगों ने सुना होगा ना, उसी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। इसका विषुवतीय व्यास अगर आप देखें तो बारह हजार सात सात सौ छप्पन किलोमीटर और ध्रुवीय व्यास देखें तो बारह हजार सात सौ तेरह दशमलव छह किलोमीटर है। दोनों व्यास के अंतर देखें तो तैंतालीस किलोमीटर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और पृथ्वी की औसत व्यास अगर बा, बात करें तो बारह हजार सात सौ बयालीस किलोमीटर है। इसकी सर, गणना सर्वप्रथम एरेटोस्थनीज ने की थी। सूर्य से पृथ्वी की दूरी बात करें तो एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर है। सूर्य से पृथ्वी की दूरी की बात करें एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन। और यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर आप देखेंगे 1610 किलोमीटर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 23 घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड में एक पूरा चक्कर करती है। लेकिन आपको अनुभव ही नहीं होता है कि पृथ्वी घूम रही है, समझ रहे हैं आप लोग। पृथ्वी की इस गति को घूर्णन या फिर दैनिक गति कहते हैं। इस गति से दिन रात होते हैं। अगर ये गति ना हो, घूर्णन या दैनिक गति ना हो तो रात दिन नहीं होंगे, समझ रहे हैं।
ये क्वेश्चन कई बार बन जाता है कि दिन रात किसके कारण होता है, दैनिक गति, घूर्णन गति, ठीक है, इसी के कारण। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड लगता है। लगभग आप देखेंगे तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे। इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा, क्लियर की है, ठीक है। तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड। इस समयावधि के दौरान परिक्रमा पूरी करने में पृथ्वी का माध्य वेग लगभग आप देखेंगे तीस किलोमीटर पर सेकंड, उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। और सूर्य के चतुर्दिक पृथ्वी की इस परिक्रमा को पृथ्वी की वार्षिक गति अथवा परिक्रमण कहते हैं। और पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा, परिक्रमा करने में लगभग लगे समय को सौर वर्ष कहते हैं हम लोग। प्रत्येक सौर वर्ष कैलेंडर वर्ष से लगभग देखें छह घंटा बढ़ जाता है, जिससे हर चौथे वर्ष आप देखते हैं कि लीप वर्ष बनाकर समायोजित किया जाता है। और लीप वर्ष तीन सौ छियासठ दिन का होता है, जिसके कारण फरवरी माह में आप देखते होंगे कि अट्ठाईस के स्थान पर उनतीस दिन होते हैं उसमें। पृथ्वी पर ऋतु परिवर-, ऋतु परिवर्तन की बात करें तो इसका कारण है कि यह अक्ष पर झुके होने के कारण व सूर्य की सापेक्ष स्थिति, इस, इसकी स्थिति में परिवर्तन यानी कि वार्षिक गति के कारण आप देखते हैं कि ऋतुएं परिवर्तित होती रहती हैं। वार्षिक गति के कारण ही पृथ्वी पर दिन रात छोट, दिन रात छोटा बड़ा होता रहता है, ठीक है, वार्षिक गति के कारण। आकार और, और बनावट के कारण इसे नीला ग्रह भी कहते हैं पृथ्वी को। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी ही है, जो अल्फा सेंचुरी समूह का एक तारा है। यह पृथ्वी से आप देखें तो चार दशमलव बाईस प्रकाश वर्ष दूर है। चौबीस अगस्त दो हज़ार छह में अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञानी संघ आई ए यू की प्राग चेक गणराज्य बैठक में खगोल वैज्ञानिकों ने प्लूटो का ग्रह होने का दर्जा खत्म कर दिया था, क्योंकि इसकी कक्षा वृत्ताकार नहीं थी, यह एक बौने ग्रह की कक्षा से होकर गुजरता था। नई खगोलीय व्यवस्था में प्लूटो को बौने ग्रहों की श्रेणी में रखा गया है। यह सूर्य का अभी निकटतम तारा है। साइरस या डॉग स्टार पृथ्वी से नौ प्रकाश वर्ष दूर स्थित है और ये एवं सूर्य से दुगने द्रव्यमान वाला तारा है। यह रात्रि में दिखाई पड़ने वाला सर्वाधिक चमकीला तारा माना जाता है डॉग स्टार। चंद्रमा के बारे में जान लेते हैं। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान सेलेनोलॉजी कहलाता है, सेलेनोलॉजी कहलाता है। चंद्रमा पर धूल के मैदान को शांति सागर कहते हैं। वह है चंद्रमा का पिछला भाग जो अंधकारमय होता है, ठीक है, अंधेरा होता है। और चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर आप देखें तो लेबनीट्ज पर्वत, ये आप देखेंगे पैंतीस हजार फीट यानी कि दस हजार छह सौ अड़सठ मीटर चंद्रमा का उच्चतम पर्वत है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहते हैं आप लोग, चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहते हैं। और चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग सत्ताईस दिन और आठ घंटे में पूरी करती है। किसकी? पृथ्वी की। और इतने ही समय में अपने अक्ष पर एक घूर्णन भी करता है। और यही कारण है कि चंद्रमा सदैव एक ही भाग दिखाई पड़ता है हमें चंद्रमा का। और पृथ्वी से चंद्रमा का संतावन परसेंट भाग को देखा जा सकता है। हम जो पृथ्वी पर रह रहे हैं यहाँ से चंद्रमा के संतावन परसेंट भाग को देखा जा सकता है। चंद्रमा का अक्ष तल पृथ्वी के अक्ष तल के साथ अंठावन दशमलव अड़तालीस डिग्री का अक्ष कोण बनाता है। और चंद्रमा पृथ्वी के अक्ष के लगभग आप देखें समानांतर है, इसका परिक्रमण पथ भी दीर्घवृत्ताकार है। चंद्रमा का व्यास आप देखें तीन हजार चार सौ अस्सी किलोमीटर और द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का लगभग आप देखेंगे एक बटे कितना इक्यासी है। चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी की बात करें तो आप देखेंगे तीन लाख चौरासी हजार तीन सौ पैंसठ किलोमीटर है। चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी की बात हो रही है। सूर्य के संदर्भ में चंद्रमा का परिक्रमा की अवधि की बात करें तो उनतीस दशमलव तिरपन दिन है। उनतीस दिन बारह घंटे चवालीस मिनट और दो दशमलव आठ सेकंड। तो इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं। इस समय इस समय को चंद्रभास या फिर आप लोग साइनोडिक मास भी कहते हैं। नक्षत्र समय के दृष्टिकोण से चंद्रमा लगभग साढ़े सत्ताईस दिन में पुनः उसी स्थिति में होता है जो होता है। साढ़े सत्ताईस दिन यानी कि सत्ताईस दिन सात घंटे तैंतालीस मिनट और ग्यारह दशमलव छह सेकंड की यह अवधि एक नक्षत्र मास कहलाती है। एक नक्षत्र मास कहलाती है। समझ रहे हैं आप लोग कि नहीं समझ पा रहे हैं? नक्षत्र समय से नक्षत्र मास हो गया आपका, ये जरूर आप लोग याद रखिए। ज्वार उठने के लिए अपेक्षित सौर और चंद्रमा की शक्तियों का अनुपात होना चाहिए ग्यारह अनुपात पांच। अपोलो के अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा लाए गए चट्टानों से पता चला है कि चंद्रमा की चंद्रमा भी उतना ही पुराना है जितना पृथ्वी है, चार सौ साठ करोड़ वर्ष। इन चट्टानों में टाइटेनियम अधिक मात्रा में। सुपर मून, जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता ना, उस स्थिति को ही हम लोग सुपर मून कहते हैं और इसे पेरीजी फुल मून भी कहते हैं। और इसमें आप देखें चांद का दस परसेंट ज्यादा बड़ा और तीस परसेंट अधिक चमकीला दिखाई पड़ता है आप लोगों को। ठीक है, तो ये भी आप लोग ब्लू मून आप लोगों ने जरूर सुना होगा। एक कैलेंडर माह में दो पूर्णिमाएं होती हैं, तो दूसरी पूर्णिमा का चांद ब्लू मून कहलाता है और इसका मुख्य कारण दो पूर्णिमाओं के बीच अंतराल इकतीस दिन से कम होना है। ऐसा दो तीन साल दो तीन साल पर होता है। अगस्त दो हज़ार बारह में दो पूर्णिमा यानी कि दो और इकतीस अगस्त को देखे गए थे। इसमें से इकतीस अगस्त के पूर्णिमा को हम लोगों ने क्या कहा था? ब्लू मून। और जब किसी वर्ष विशेष में दो या अधिक बार ब्लू मून होते हैं ना, तो मूल मून ईयर कहा जाता है इसे। वर्ष दो हज़ार अठारह में आप देखेंगे ब्लू मून ईयर था और वर्ष दो हज़ार अठारह में पहला ब्लू मून आप देखेंगे इकतीस जनवरी को, दूसरा ब्लू मून आप देखेंगे इकतीस मार्च को हुआ था।
सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी चंद्रमा पर वह स्थान है जहां अमेरिका का अंतरिक्ष यान अपोलो 11 उतरा था, ठीक है। बौने ग्रह की परिभाषा जान लीजिए। यम आई ए यू ने इसका नया नाम एक लाख चौंतीस हजार तीन सौ चालीस रखा है। क्लार टामो ने 1930 में इसकी खोज की थी। अगस्त 2006 में आई ए यू का प्रयाग सम्मेलन में ग्रह कहलाने के मापदंडों पर खरे नहीं उतरने के कारण यम को ग्रह की श्रेणी से निकालकर आपने देखा होगा बौने ग्रह की श्रेणी में रखा था। यम को ग्रह की श्रेणी से निकाले जाने का कारण यह था कि आकार में चंद्रमा से छोटा होना, इसकी कक्षा का वृत्ताकार ना होना, वरुण की कक्षा को काटना। सेरस, इसकी खोज इटली के खगोल शास्त्री पियाजी ने की थी और आईएयू की नई परिभाषा के अनुसार इसे बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। इसकी संख्या देखें तो एक से ज्यादा जाना जाएगा और इसका व्यास बुध के व्यास का लगभग एक पांचवा भाग है। अन्य बौने ग्रह में आप देखेंगे चेरोन है और 2003 यूबी 313 एरिस भी है बौने ग्रह की श्रेणी में, ठीक है। सौर परिवार की सारणी ये है, इन्हें भी याद रख सकिए। देखिए एक ग्रह के नाम हो गए, व्यास हो गया किलोमीटर में, परिभ्रमण काल हो गया अपने अक्ष पर, परिभ्रमण काल हो गया सूर्य के चारों ओर, उपग्रह की संख्या हो गई, उपग्रहों का रंग हो गया ये, ठीक है। जैसे आप देखेंगे बुध ग्रह, इसका व्यास अगर आपसे पूछे किलोमीटर में तो 4878 किलोमीटर, ठीक है। और आप देखेंगे इसका अपने अक्ष पर कितने टाइम लगता है परिभ्रमण करने में, परिभ्रमण अंठावन दशमलव छह दिन, और अगर सूर्य के चारों ओर परिक्रमण 88 दिन में पूरा करता है। इसके उपग्रह एक भी नहीं है, जीरो है, ठीक है। फिर आप देखिए शुक्र बारह हजार एक सौ चालीस, एक सौ चार है इसका व्यास किलोमीटर में, 243 दिन लगते हैं अपने अक्ष पर घूमने में, 255 दिन लगते हैं इसे सूर्य के चारों ओर घूमने में। इसका भी जीरो है, कोई उपग्रह नहीं है। चमकीला होता है गर्म होने के कारण। पृथ्वी की बात करें तो आप देखेंगे बारह हजार सात सौ छप्पन और से लेकर बारह हजार सात सौ चौदह व्यास है इसका किलोमीटर में। 23.9 घंटे लगते हैं इसे अपने अक्ष पर घूमने में। 365.26 दिन लगते हैं इसे सूर्य के चारों ओर घूमने में। इसका एक उपग्रह है चंद्रमा, नीला जल के कारण इसे नीला ग्रह भी कहते हैं। ग्रहों का रंग, ठीक है, इसका नीला है। फिर आप देखेंगे मंगल, 6796 व्यास है इसका किलोमीटर में, 24.6 घंटे लगते हैं अपने अक्ष पर घूमने में। 687 घंटे लगते हैं इसे, माफ करिए 687 दिन लगते हैं सूर्य की परिक्रमा करने में। दो इसके क्या है उपग्रह है, लाल इसका रंग है आयरन ऑक्साइड के कारण। बृहस्पति एक लाख बयालीस हजार नौ सौ चौरासी व्यास है इसको किलोमीटर में इसका, 9 घंटा 56 मिनट लगते हैं इसे अपने अक्ष पर घूमने में। 11 वर्ष 11 महीने लगते हैं इसे सूर्य की परिक्रमा करने में। उन्यासी उपग्रह हैं इसके। पीला इसका रंग है S O two, S O two के कारण, ठीक है। शनि की बात करें तो एक लाख बीस हजार पांच सौ छत्तीस किलोमीटर है व्यास इसका। दस, दस घंटा चालीस मिनट इसे अपने अक्ष पर घूमने में लगते हैं। उनतीस वर्ष पांच महीना इसे सूर्य के चारों ओर घूमने में लगते हैं। पहले आप देखते हैं कि बृहस्पति के इसके उपग्रह हुआ करते थे सबसे ज्यादा, अब आपके शनि के हैं बयासी, काला इसका रंग है और एन टू के कारण। अरुण आता है फिर इक्यावन हजार एक सौ अठारह किलोमीटर व्यास इसका और सत्रह दस घंटा चौदह मिनट इसे अपने अक्ष पर घूमने में लगता है। चौरासी वर्ष इसे सूर्य के चारों ओर घूमने में लगता है। सत्ताईस इसके उपग्रह हैं। हरा इसका रंग है मीथेन के कारण। वरुण ये आप देखेंगे उनचास हजार सौ किलोमीटर है इसका व्यास, सोलह घंटा सात मिनट लगते हैं इसे घूमने में अपनी अक्ष पर। एक सौ चौंसठ वर्ष का समय लगता है इसे सूर्य की परिक्रमा करने में। चौदह उपग्रह हैं इसके, हल्का नीला रंग इसका है मीथेन के कारण। अगर NCERT क्लास सिक्स को पढ़ेंगे तो बृहस्पति और शनि के उपग्रहों की संख्या तिरपन तिरपन रखी गई है लगभग। नई नई खोज होती रहती है, ये तो आप भी जानते होंगे, जानते तो हैं कि नहीं जानते हो। लघु सौरमंडलीय पिंड की अगर हम बात करें तो क्षुद्र ग्रह सुने हैं आप लोग? क्षुद्र ग्रह मंगल एवं बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच कुछ छोटे छोटे आकाशीय पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, उन्हें हम लोग क्या कह देते हैं? क्षुद्र ग्रह कहते हैं। खगोल शास्त्रियों की अगर हम लोग बात माने तो इनके अनुसार ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप टूटे टुकड़ों के से क्षुद्र ग्रहों का निर्माण होता है। और क्षुद्र ग्रहों ग्रह जब पृथ्वी से टकराता है तो पृथ्वी के पृष्ठ पर विशाल गर्त, लोनार झील महाराष्ट्र देखते हैं ना, इसी का उदाहरण है। फोर वेस्टा एकमात्र क्षुद्र ग्रह है जिसे नंगी आंखों से भी हम लोग देख सकते हैं। किससे? नंगी आंखों से। धूमकेतु बात करें अगर, धूमकेतु आप कहेंगे किसे कहते हैं? सौर मंडल के छोर पर बहुत ही छोटे छोटे अरबों पिंड विद्यमान हैं जो धूमकेतु या इसे आप लोग पुच्छल तारे कहलाते हैं। यह गैस और धूल का संग्रह है जो आकाश में लंबी चमकदार पूंछ सहित प्रकाश में के चमकीले गोले के रूप में दिखाई देता है। धूमकेतु केवल तभी दिखाई पड़ता है जब वह सूर्य की ओर अग्रसर होता है, क्योंकि सूर्य किरणें इसकी गैस को चमकीला बना देते हैं। धूमकेतु की पूंछ हमेशा सूर्य से दूर होता दिखाई देती है। ठीक है, तो धूमकेतु को भी आप लोग देखिए। हेलेन नामक हेले नामक धूमकेतु का परिक्रमण काल छिहत्तर साल है। यह अंतिम बार आप देखेंगे उन्नीस सौ छियासी में देखा गया था, अगली बार दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। ठीक है, अगर उन्नीस सौ छियासी का कोई है तो उसे मालूम ही होगा। धूमकेतु हमेशा के लिए टिकाऊ नहीं होते, फिर भी प्रत्येक धूमकेतु के लौटने का समय निश्चित होता है। एक उल्का भी आप लोगों ने सुना होगा। उल्का प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में दिखते हैं जो आकाश में क्षण भर के लिए चमकती है और लुप्त हो जाती है। उल्काएं क्षुद्र ग्रहों के टुकड़े धूमकेतुओं द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण होते हैं। ठीक है, तो इसे भी याद रखिएगा।
अब बात करते हैं हम लोग पृथ्वी, पृथ्वी और उसका सौरिक संबंध, प्रकाश चक्र। वैसी काल्पनिक रेखाएं जो पृथ्वी के प्रकाशित और अप्रकाशित भाग को बांटती हैं, इसे क्या कह देते हैं? प्रकाश चक्र कह देते हैं। पृथ्वी की गतियों की अगर बात करें तो पृथ्वी की दो गतियां होती हैं, सुने हैं आप या नहीं सुने? एक तो घूर्णन या दैनिक जिसे गति कहते हैं, घूर्णन या दैनिक गति। पृथ्वी सदैव अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व घूमती है। कहां से? पश्चिम से पूर्व, जिसे पृथ्वी का घूर्णन या फिर परिभ्रमण कहते हैं। इसके कारण दिन रात होते हैं और इस गति को दैनिक गति भी कहते हैं। इन सभी में क्वेश्चंस कई बनते रहते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे परिक्रमण या वार्षिक गति भी जिसे कहते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमने के साथ ही सूर्य के चारों ओर एक दीर्घवृत्तीय मार्ग पर परिक्रमा करती है, जिसे हम लोग परिक्रमण या वार्षिक गति कहते हैं। और पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरा करने में आप देखेंगे तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे का समय लगता है। नक्षत्र के बारे में आप लोग सुने होंगे। एक मध्याह्न रेखा के ऊपर किसी निश्चित नक्षत्र के उत्तरोत्तर दो बार गुजरने के बीच की अवधि को हम लोग नक्षत्र दिवस कहते हैं। यह तेईस घंटे व छप्पन मिनट की अवधि का होता है। सौर दिवस, जब सूर्य को गतिहीन मानकर पृथ्वी द्वारा उसका परिक्रमण की गणना दिवसों के रूप में की जाती है तो तब सौर दिवस कहलाता है। इसकी अवधि आप देखेंगे पूरे चौबीस घंटे की होती है। अपने परिक्रमा पथ में पृथ्वी सूर्य के चारों ओर आप देखें तो उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर पर सेकंड के वेग से चक्कर लगाती है। उपसौर के बारे में सुने होंगे आप लोग। तो पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा दीर्घवृत्तीय कक्षा में करती है और जिसके एक फोकस पर सूर्य होता है, जबकि जब पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक पास होती है तो उसे हम लोग उपसौर कहते हैं। और ऐसी स्थिति आप देखेंगे तीन जनवरी को आपको देखने को मिलेगी, यानी कि तीन जनवरी को अगर आप देखें तो पृथ्वी और सूर्य के निकट पृथ्वी सूर्य के बिल्कुल नजदीक होता है। और ऐसी स्थिति में पृथ्वी और सौर के सूर्य के बीच दूरी अगर आप देखें तो चौदह दशमलव सत्तर करोड़ किलोमीटर होता है। फिर भी आप देखिए बहुत दूरी होती है, कितनी भी दूरी मान लीजिए। एक आपने सुना होगा अपसौर। अपसौर ये आप देखें पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर रहती है तो उसे हम लोग अपसौर कहते हैं। और ऐसी स्थिति चार जुलाई को आपको देखने को मिलेगी। और ऐसी स्थिति में पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी अगर आप देखें तो पंद्रह दशमलव इक्कीस करोड़ किलोमीटर होती है। एपसाइड रेखा के बारे में भी सुना होगा। उपसौरिक और अपसौरिक को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को हम लोग सूर्य के केंद्र से जो गुजरती है इसे ही एपसाइड रेखा कहते हैं। अक्षांश के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। तो विषुवत वृत्त से उत्तर दक्षिण दिशा में स्थित किसी स्थान को कोणीय दूरी को हम लोग अक्षांश कह देते हैं। ये ऐसी जो लाइन खींची रहती है ना उसे एक अक्षांश कह देते हैं। यह कोण पृथ्वी के केंद्र पर बनता है और इसे विषुवत वृत्त से दोनों ओर अंशों में मापा जाता है। विषुवत वृत्त जीरो अंश के अक्षांश को प्रदर्शित करता है और विषुवत वृत्त की उत्तरी दक्षिणी दिशा में एक डिग्री के अंतराल से खींचे जाने वाले जो नब्बे नब्बे अक्षांश वृत्त होते हैं ना, यानी किसी भी स्थान का अक्षांश नब्बे से अधिक नहीं हो सकता है। विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग को आप देखेंगे उत्तरी गोलार्ध कह देते हैं और दक्षिणी भाग को आप लोग दक्षिणी गोलार्ध कर देते हैं। इस तरफ नीचे आप देखेंगे दक्षिणी गोलार्ध, ऊपर उत्तरी गोलार्ध। अक्षांश समानांतर की बात करें तो काल्पनिक रेखाओं का एक ऐसा समूह जो पृथ्वी के चारों ओर और पूर्व से पश्चिम, किससे? पूर्व से पश्चिम दिशा में विषुवत रेखा के समांतर खींचा जाता है, इसे अक्षांश रेखा कहते हैं। और अथवा भूमध्य रेखा से एक समान कोणीय दूरी वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को हम लोग अक्षांश रेखा कह देते हैं। भूमध्य रेखा जीरो डिग्री की अक्षांश रेखा और इस पर स्थित सभी स्थानों को अक्षांश जीरो होगा। और भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित अक्षांश रेखाओं को उत्तरी अक्षांश रेखाएं कहते हैं। इसके दक्षिण में स्थित अक्षांश को रेखाओं को हम लोग दक्षिणी अक्षांश कहते हैं। और दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की अगर दूरी निकालें तो लगभग 111 किलोमीटर आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, यदि अक्षांश समानांतरों को एक डिग्री के अंतराल पर खींचते हैं तो उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्ध में नवासी अक्षांश समानांतर होंगे। और इस प्रकार विषुवत वृत्त को लेकर अक्षांश समानांतरों की कुल संख्या एक सौ उन्यासी देखने को मिलेगी, एक सौ उन्यासी। और भूमध्य रेखा के उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को कर्क रेखा और दक्षिण में जो आप देखते हैं ना साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं। आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं आगे तो उसका आंसर बताएंगे ही। कर्क रेखा कितने राज्यों से जाकर होकर गुजरती है, और अगर आप लोग कर्क रेखा जिन राज्यों से गुजरती है उनमें से किसी में निवास करते हैं तो आप बताइए अपने आपके राज्य में कितने जिलों से गुजरती है। गूगल पर सर्च करिए, गूगल बाबा बाबा से आप लोग पूछिए, आपकी मदद करेंगे गूगल बाबा। भूमध्य रेखा के उत्तर में आप जो साढ़े छियासठ डिग्री यानी कि छियासठ डिग्री तीस मिनट अक्षांश को आर्कटिक वृत्त कहते हैं, और दक्षिण में जो आप देखते हैं छियासठ डिग्री तीस मिनट अक्षांश को अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं आप लोग, तो इन्हें भी याद रखिएगा। ठीक है, कर्क रेखा निम्न देशों से होकर गुजरती है, जैसे ताइवान हो गया, चीन हो गया, म्यांमार हो गया, बांग्लादेश हो गया, भारत, ओमान, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, मिस्र, लीबिया, नाइजर, अल्जीरिया, माली, मॉरिटानिया, पश्चिमी सहारा, बहामास, मैक्सिको। वैसे आपको map का सहारा लेकर बता चुका हूं, इसलिए बोल रहा हूं कि उस प्लेलिस्ट सूची को जरूर कवर कर लीजिए। ठीक है, और मकर रेखा की बात करें तो निम्न देशों से होकर गुजरती है, चिली हो गया, अर्जेंटीना हो गया, पराग्वे हो गया, ब्राजील हो गया, और नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक, मेडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया हो गया। ठीक है, विषुवत रेखा निम्न देशों से होकर गुजरती है, Ecuador, Colombia, Brazil, Gabon, Congo गणराज्य, लोकतांत्रिक कांगो गणराज्य, Uganda, Kenya, Somalia, Maldives, Indonesia, Kiribati. ठीक है, अब आती है देशांतर।
ग्रीनविच रेखा से किसी स्थान की कोणात्मक दूरी को उस स्थान की हम लोग क्या कहते हैं, देशांतर कहते हैं। और अथवा उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को हम लोग क्या कह देते हैं, देशांतर रेखा। और देशांतर रेखाओं की लंबाई बराबर होती है, ये रेखाएँ समानांतर नहीं होती हैं। ये रेखाएँ उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव पर एक बिंदु पर मिल जाती हैं और ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ने पर देशांतरों के बीच की दूरी बढ़ती जाती है और विषुवत रेखा पर इसके बीच की दूरी अधिकतम होती है ग्यारह दशमलव, माफ करिए, एक सौ ग्यारह दशमलव बत्तीस किलोमीटर होती है। और देशांतर रेखाओं को एक समान होने के कारण इसकी गणना में कठिनाई होती है, इसलिए सभी देशों में सर्वसम्मति से यह निश्चित किया है कि ग्रीनविच वेधशाला से गुजरने वाली देशांतर रेखा से गणना शुरू की जाएगी समय की, और इसे हम प्रधान मध्याह्न रेखा भी कहते हैं। और इस देशांतर का मान हम लोगों ने जीरो डिग्री मान लिया है। इससे हम 180 डिग्री पूर्वी पूर्व जाएँगे और 180 पश्चिम देशांतर की गणना करते हैं। प्रधान मध्याह्न रेखा की बाईं ओर की रेखाएँ पश्चिमी देशांतर और बाहिनी दाहिनी ओर की रेखाओं को हम लोग पूर्वी देशांतर कहते हैं। एक क्रम से आप देखें तो पश्चिमी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध कहलाते हैं। 180 पूर्व और 180 पश्चिम देशांतर एक ही रेखा है। और गोलाकार होने के कारण पृथ्वी 24 घंटे में 360 डिग्री घूम जाती है और एक देशांतर अगर दूरी तय करने में कितना मिनट लगता है, 4 मिनट लगता है। इस तरह से आप समय निकाल सकते हैं। ठीक है, देशांतर के आधार पर ही किसी स्थान का समय ज्ञात होता है। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी गोरी नाम से जानती है। शून्य अक्ष अंश अक्षांश और शून्य अंश देशांतर अटलांटिक महासागर में काटती है। मानचित्र और ग्लोब पर पाई जाने वाली प्रतिच्छेद रेखाओं को हम लोग भौगोलिक रेखा जाल भी कह देते हैं। संक्रांति, संक्रांति सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन की सीमा को हम लोग संक्रांति कह देते हैं। कर्क संक्रांति 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है, इसे कर्क संक्रांति कह देते हैं। और इस दिन आप देखते हैं कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। नॉर्वे में अर्ध रात्रि के समय सूर्य 21 जून को दिखाई दे पड़ता है। फिर आप लोगों ने मकर संक्रांति वही सुना होगा। 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है, इसे हम लोग मकर संक्रांति कह देते हैं। और इस दिन दक्षिणी गोलार्ध पर सबसे बड़ा दिन होता है। विषुव के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, यह पृथ्वी का वह स्थिति है जहाँ सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती हैं या सर्वत्र दिन और रात बराबर होते हैं। 23 दिसंबर, सितंबर और 21 मार्च को संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। कब? 23 सितंबर और 21 मार्च को। इसे क्रमशः शरद विषुव और बसंत विषुव के नाम से हम लोग जानते हैं। ठीक है, 21 मार्च से 23 सितंबर की अवधि में उत्तरी गोलार्ध सूर्य का प्रकाश 12 घंटे या अधिक समय तक प्राप्त होता है हमें। कहाँ? उत्तरी गोलार्ध में।
और अतः यहाँ दिन बड़े और रात छोटी होती हैं। जैसे जैसे उत्तरी ध्रुव की ओर बढ़ते जाते हैं तो दिन की अवधि भी बढ़ती जाती है। उत्तरी ध्रुव पर दो तो दिन की अवधि छह महीने की होती है और तेईस सितंबर से 21 मार्च तक सूर्य का प्रकाश दक्षिणी गोलार्ध में 12 घंटे या अधिक समय तक प्राप्त होता है। जैसे जैसे दक्षिणी ध्रुव की ओर बढ़ते हैं तो दिन की अवधि भी बढ़ती है। दक्षिणी ध्रुव पर इसी कारण छह महीने तक दिन हो रहता है और इस प्रकार उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पर दोनों पर छह महीने तक दिन और छह महीने तक रात होती है। तो आप समझ सकते हैं कुंभकर्ण के लिए सही समय है। पृथ्वी को अपनी अक्ष पर झुकी होने के कारण दिन रात छोटा बड़ा होता है। सूर्य ग्रहण भी आप लोग सुनते रहते हैं। जब कभी दिन के समय सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा के आ जाने से सूर्य की चमकती सतह चंद्रमा के कारण दिखाई नहीं पड़ने लगती है, नहीं पड़ती हमें, तो इस स्थिति को हम लोग सूर्य ग्रहण कहते हैं। और जब सूर्य का एक भाग छिप जाता है तो उसे हम लोग आंशिक सूर्य ग्रहण कहते हैं। और जब पूरा सूर्य ही कुछ क्षणों के लिए छिप जाए तो इसे हम लोग पूर्ण पूर्ण सूर्य ग्रहण कह देते हैं। पूर्ण सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन आपको देखने को मिलेगा। फिर आप देखेंगे चंद्र ग्रहण, और जब सूर्य और चंद्रमा के बीच की दूरी आ जाती है तो सूर्य की पूरी रोशनी चंद्रमा पर नहीं पड़ती है, इसे हम लोग चंद्र ग्रहण कह देते हैं। चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा के दिन की रात्रि में ही होता है। प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं होता है, ये भी याद रखिए, क्योंकि चंद्रमा और पृथ्वी के कक्षा पर पथ में पांच डिग्री का अंतर होता है, जिसके कारण चंद्रमा कभी पृथ्वी के ऊपर से या नीचे से गुजर जाता है। और एक वर्ष में अधिकतम तीन बार पृथ्वी के उपछाया क्षेत्र से चंद्रमा गुजरता है, तभी चंद्र ग्रहण लगता है। सूर्य ग्रहण के समान चंद्र ग्रहण भी आंशिक अथवा पूर्ण हो सकता है। अब आपके मन में एक और आता है कि समय का निर्धारण किस तरीके से होता है, इस पर भी बात कर लेते हैं। एक देशांतर का अंतर होने पर समय में चार मिनट का अंतर हो जाता है। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, कहां से? पश्चिम से पूर्व। और ग्रीनविच से पूरब की ओर बढ़ने पर प्रत्येक देशांतर पर आप देखेंगे चार मिनट बढ़ता जाएगा। ठीक है, पूरब की ओर आप लोग बढ़ेंगे। मान लीजिए ए रेखा है, अगर इस तरफ आप लोग बढ़ेंगे तो आप समझ रहे हैं एक डिग्री जैसे ही बढ़ेंगे तो अब चार मिनट बढ़ जाएंगे, एक अक्षांश बढ़ेंगे आप लोग। क्या एक देशांतर जैसे ही आप लोग बढ़ेंगे ना इस तरफ तो कितना चार मिनट का अंतर बढ़ता जाएगा। तो इसीलिए आप देखते हैं गुजरात पूछ लेता है, गुजरात में इतना टाइम है तो आप सोचिए कि इतनी दूरी है, यहाँ अरुणाचल प्रदेश में कितना होगा, तो इसी तरह से आप लोग निकाल पाते हैं। और अगर आप इस तरफ जाएंगे पश्चिम की तरफ तो प्रत्येक देशांतर पर चार मिनट घटता जाएगा। वॉशिंगटन डीसी में 22 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी को हुई एक अंतर्राष्ट्रीय गोष्ठी में लंदन के पूर्व में ग्रीनविच नामक स्थान पर स्थित रॉयल वेधशाला से गुजरने वाला देशांतर रेखा को प्रधान मध्याह्न माना गया। वैसे ग्रीनविच मध्याह्न का नाम दिया गया। इस समय ग्रीनविच मध्याह्न को शून्य मानकर बाकी देशांतरों की गणना की जाती है और समय का निर्धारण इसी के आधार पर किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में सुने होंगे।
180 देशांतर को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कह देते हैं, क्योंकि इस रेखा के दोनों ओर तिथियों में एक दिन का अंतर रहता है। ग्रीनविच देशांतर तथा 180 देशांतर के बीच 24 घंटे का अंतर होता है। जीरो से 180 डिग्री पूर्व की ओर जाने पर 12 घंटे की अवधि लगती है और यह ग्रीनविच समय से 12 घंटे आगे होता है। और इस प्रकार जीरो से 180 पश्चिम की ओर अगर आप जाएंगे तो ग्रीनविच समय से 12 घंटे पीछे का समय लगता है, मिलता है। और यही कारण है कि 180 पूर्व और पश्चिम देशांतर में कुल 24 घंटे यानी कि एक दिन रात का अंतर होता है। जैसे उदाहरण के लिए आप ले सकते हैं, यदि ग्रीनविच पर बृहस्पति है और 25 सितंबर 2003 को दोपहर के 12 बजे, तो 180 डिग्री पूर्वी देशांतर पर आप देखेंगे 25 सितंबर 2003 की मध्यरात्रि होगी। और जबकि 180 डिग्री पश्चिमी देशांतर पर आप देखेंगे 24 सितंबर 2003 की मध्यरात्रि होगी। इसका अर्थ यह है कि 180 देशांतर के दोनों ओर दो अलग अलग तिथियां पाई जाती हैं। और जब इस रेखा को पूर्व की ओर हम लोग लांघते हैं तो एक दिन दोहरा दिया जाता है, एक दिन दोहरा दिया जाता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसे पश्चिम की ओर लांघते हैं तो एक दिन कम कर दिया जाएगा। इस प्रकार याद किया जा सकता है, ट्रैवल टू ईट ईस्ट और on day one day more to feast है, ठीक है, ट्रैवल टू वेस्ट और वन डे लेस। वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पूर्णतः 180 देशांतर का अनुसरण नहीं करती है। यह 180 देशांतर के दाएं बाएं मुड़ जाती है ताकि स्थलीय भागों का विभाजन ना हो और लोगों को तिथि के बारे में भ्रम ना हो। जैसे साइबेरिया में को विभाजित होने से बचाने के लिए साइबेरिया साइबेरिया को अलास्का से अलग करने के लिए 75 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर यह पूर्व की ओर मुड़ गई और बेरिंग सागर में यह रेखा पश्चिम की ओर मुड़ जाती है और पश्चिम की ओर मुड़ जाती है। और फिजी द्वीप समूह और न्यूजीलैंड के विभिन्न भागों को एक साथ रखने के लिए यह रेखा दक्षिण प्रशांत महासागर से में पूर्व दिशा की ओर मुड़ जाती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा आर्कटिक सागर, चुकी सागर और बेरिंग स्ट्रेट प्रशांत महासागर से गुजरती है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ समझाया गया है, इन्हें भी आप लोग अगर चाहें तो देखते रहिएगा। अठारह सौ चौरासी में वॉशिंगटन में संपन्न इंटरनेशनल मेरिडियन कॉन्फ्रेंस में 180 बे या याम्योत्तर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा निर्धारित किया गया था। और ऐसा इसलिए किया गया था कि ताकि विभिन्न देशों के मध्य यात्रियों को कुछ स्थानों पर एक दिन का अंतर होने के कारण परेशानी ना हो। बेरिंग जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर है। कौन सी? बेरिंग जल संधि। और समय जोन या फिर मानक समय, विश्व को 24 समय जोनों में विभाजित किया गया है।
और इन समय जोनों को ग्रीनविच विच मे मीन टाइम या फिर मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया है। प्रत्येक जोन को आप देखेंगे पंद्रह डिग्री के बराबर होता है। और ग्रीनविच यामोत्तर जीरो डिग्री देशांतर पर जो ग्रीनलैंड, नॉर्वेजियन सागर और ब्रिटेन, स्पेन, अल्जीरिया, फ्रांस, माले माले, बुर्किना फासो, घाना, दक्षिण अटलांटिक समुद्र से गुजरता है। प्रत्येक देश का मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से आधा घंटे की गुणक के अंतर पर निर्धारित किया गया। मानक समय स्वेच्छा से चयनित यामोत्तर का स्थानीय समय होता है, जो कि एक विशिष्ट क्षेत्र या देश के लिए मानक समय निर्धारित करता है। जैसे भारत में साढ़े बयासी डिग्री देखते हैं ना पूर्वी देशांतर, जो इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरती है नैनी, के समय को मानक समय माना गया है। वही यह समय आप देखेंगे ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटे आगे है। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है। और यह ग्रीनविच में दोपहर के बारह बजे हो तो उस समय भारत में शाम के आप देखेंगे साढ़े पाँच बजेंगे, ठीक है। ग्रीनविच यूनाइटेड किंगडम यूके में है और मानक समय साढ़े सात डिग्री के गुणक में लिया जाता है। कुछ देशों में अत्यधिक देशांतरीय विस्तार के कारण एक से अधिक मानक समय की व्यवस्था की गई है। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका में नौ समय जोन है, रूस में ग्यारह समय जोन है, ऑस्ट्रेलिया में तीन समय जोन है। भारत में भी मांग उठती रहती है पूर्वी राज्यों में, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे विषुवत रेखा हो गई, पृथ्वी की मध्य सतह से होकर जाने वाली वह अक्षांश जो उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव से बराबर दूरी पर होती है, यह शून्य अक्ष अंश की अक्षांश रेखा होती है। विषुवत रेखा के उत्तरी भाग को उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि एक पृथ्वी एक गोल गेंद हो गई, उसे बीच से निकाल दीजिए एक लाइन, ठीक है। कटिबंध जोन, प्रत्येक गोलार्ध को ताप के आधार पर कई भागों में बांटा जाता है, इन भागों को कटिबंध कहते हैं, जोन कहते हैं। जैसे निम्न है, जैसे उष्ण कटिबंध, तो विषुवत रेखा से अगर आप लोग 30 डिग्री उत्तर जाए और 30 डिग्री दक्षिण का भाग, यहाँ वर्ष में दो बार सूर्य शीर्ष पर चमकता है, इस भाग को हम लोग मौसम सदैव गर्म रहता है, इस भाग का उष्ण कटिबंध कहते हैं। उपोष्ण कटिबंध 30 डिग्री से 45 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच स्थित क्षेत्र को, जहां कुछ महीने ताप अधिक हो और कुछ महीने ताप कम होता है। फिर आप देखेंगे शीतोष्ण कटिबंध, ये 45 से छियासठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच का क्षेत्र होता है। यह सूर्य सिर, सिर के ऊपर कभी नहीं चमकता है, बल्कि उसकी किरणें तिरछी होती हैं, यहाँ अतः यहाँ ताप हमेशा कम होता है। एक आप ध्रुवीय कटिबंध के बारे में सुनते हैं, छियासठ साढ़े माफ करिए छियासठ डिग्री से नब्बे डिग्री के मध्य स्थित होता है क्षेत्र, जहाँ ताप अत्यंत ही कम होता है, जिसके फलस्वरूप वहाँ हमेशा बर्फ जमी रहती है, ठीक है। ये भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा। जैसे अक्ष, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा होती है ना, उसे पृथ्वी, जिस पर पृथ्वी घूमा करती है, इसे अक्ष कहते हैं। ध्रुव, पृथ्वी पर वे दो बिंदु जिनके होकर, जिनसे होकर काल्पनिक अक्ष गुजरता है।
अक्षांश किसी स्थान की विषुवत वृत्त से उत्तर दक्षिण या दक्षिण की कोणीय दूरी। अक्षांश वृत्त विषुवत वृत्त के समानांतर खींची हुई काल्पनिक वृत्त। देशांतर, ये आप देखेंगे किसी स्थान की प्रधान मध्याह्न रेखा से पूर्व या पश्चिम की कोणीय दूरी। देशांतर रेखाएं एक ध्रुव को दूसरे ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखाएं। स्थानीय समय किसी स्थान के मध्याह्न सूर्य से निर्धारित किया गया समय, यानी किसी स्थान पर जब सूर्य आकाश में सबसे अधिक ऊंचाई पर होता है तो दिन के बारह बजते हैं, इस समय को हम लोग वहां स्थानीय समय कहते हैं। मानक समय किसी देश का मानक मध्याह्न रेखा पर भी पर स्थानीय समय है, ठीक है, तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। अब चलिए हम लोग बात करते हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में, यानी कि पृथ्वी के अंदर के बारे में। अंदर क्या है आखिर, समझ रहे हो? पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में वैज्ञानिकों में मतभेद है और भूगर्भ में पाई जाने वाली परतों की मोटाई, घनत्व, तापमान, भार और वहां पाए जाने वाले पदार्थों की प्रकृति पर अभी पूर्ण सहमति नहीं हो पाई है। कहने का मतलब है कि आप देखिए विभिन्न तरह के जो वैज्ञानिक हैं उनके अलग-अलग मतभेद हैं। आप सोचिए कि अलग-अलग विचार हैं, एक किसी मत को लेकर आप देखिए सभी में सहमति नहीं है। फिर भी तापमान, दबाव और घनत्व उल्काओं और भूकंपीय तरंगों पर आधारित प्रमाणों को एकत्रित करके पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में जानकारी प्राप्त करने के प्रयास किए गए हैं। और पृथ्वी के अंदर के हिस्से को तीन भागों में बांटा गया है, भूपर्पटी और आवरण और केंद्रीय भाग। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा, भूपर्पटी, फिर आवरण, फिर केंद्रीय भाग। अगर हम भूपर्पटी के बारे में बात करें तो पृथ्वी के ऊपरी पृथ्वी के ऊपरी भाग को आप लोग भूपर्पटी कहते हैं और यह अंदर की तरफ आप देखें तो 34 किलोमीटर क्षेत्र तक फैली हुई है। यह मुख्यतः बेसाल्ट चट्टानों से बना है। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि जो भूपर्पटी है ये काय से बना है? बेसाल्ट चट्टानों से। और अंदर गहराई में आप जाएंगे तो 34 किलोमीटर लगभग क्षेत्र आता है। और इसमें दो भाग होते हैं, एक तो सियाल और एक आप देखेंगे सीमा। सियाल क्षेत्र में सिलिकॉन और एलुमिना और सीमा क्षेत्र में आप देखेंगे सिलिकॉन और मैग्नीशियम की बहुलता पाई जाती है। जो आप सियाल का क्षेत्र देखते हैं ना, तो इसमें सिलिकॉन और एलुमिना रहेगा और सीमा के क्षेत्र में सिलिकॉन और मैग्नीशियम रहेगा। कास्ट कास्ट भाग का औसत घनत्व अगर बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर घन सेंटीमीटर रहेगा और यह पृथ्वी के कुल आयतन का 0.5% भाग घेरे हुए है। ये भी याद रख सकते हैं, रखना ही पड़ेगा, हर बार की भांति इस बार भी आपके पास ऑप्शन नहीं है।
भूपर पटल की रचना सामग्री की बात करते हैं, वजन के अनुसार सबसे अधिक ऑक्सीजन रहती है, ये छियालीस दशमलव साठ परसेंट। दूसरे स्थान पर सिलिकॉन रहेगा सत्ताईस दशमलव बहत्तर परसेंट, तीसरे स्थान पर एल्यूमिनियम आठ दशमलव तेरह परसेंट, चौथे स्थान पर लोहा रहेगा पाँच परसेंट, पांचवें स्थान पर कैल्शियम है three point six five six three percent, छठे स्थान पर सोडियम दो दशमलव तिरासी परसेंट, सातवें स्थान पर पोटेशियम दो दशमलव उनसठ परसेंट और आठवें स्थान पर मैग्नीशियम दो दशमलव जीरो नौ परसेंट। यानी पृथ्वी के संपूर्ण पर्वती पर लगभग अंठानवे परसेंट ऊपर दिए गए आठ तत्वों से मिलकर बना हुआ है। शेष भाग शेष भाग में आप देखेंगे टाइटेनियम हो गया, हाइड्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, मैग्नीज हो गया, सल्फर, कार्बन, निकल, इस तरह के अन्य पदार्थों से बना हुआ है। लेकिन याद रखिए सबसे ज्यादा ऑक्सीजन ही देखने को मिलेगा। अगर मेंटल की बात करें हम लोग तो ये देखेंगे कि उनतीस सौ किलोमीटर, कितना दो हज़ार नौ सौ किलोमीटर मोटा यह क्षेत्र मुख्यतः बेसाल्ट पत्थरों के समूह की चट्टानों से बना हुआ है। मेंटल के इस हिस्से में मैग्मा चैम्बर पाए जाते हैं। इसका औसत घनत्व अगर आप देखें तो तीन दशमलव पाँच ग्राम एक घन सेंटीमीटर आपसे लेकर पाँच दशमलव पाँच ग्राम घन सेंटीमीटर देखने को मिलेगा। यह पृथ्वी के कुल आयतन का तिरासी परसेंट भाग घेरे हुए। फिर आप कोनार्ड असंबद्धता असंबद्धता के बारे में पढ़ा होगा। ऊपरी क्रस्ट और निचले क्रस्ट के बीच जो सीमा क्षेत्र देखते हैं ना, इसे ही आप लोग कॉनराड कॉनराड असंबद्धता कहते हैं। उत्तरी क्रस्ट और निचले क्रस्ट के बीच के सीमा क्षेत्र को। मोहबिसिक डिसकंटिन्यूटी, ये आप देखेंगे क्रस्ट और मेंटल के बीच के सीमा क्षेत्र को आप लोग कहते हैं। रेप्टी असंबद्धता, ऊपरी मेंटल और निचले के बीच निचले के बीच की सीमा क्षेत्र को रेप्टी असंबद्धता कहते हैं। गुटेनबर्ग बेसाल्ट असंबद्धता, निचले मेंटल और ऊपरी कोर के सीमा क्षेत्र को गुटेनबर्ग बेसाल्ट असंबद्धता कहते हैं। फिर आप लोगों ने लेह लेहमैन असंबद्धता सुना होगा। बाह्य कोण और आंतरिक कोण के सीमा क्षेत्र को आप लोग लेहमैन असंबद्धता कहते हैं। केंद्रीय भाग कोर, पृथ्वी का केंद्रीय भाग निकेल व फेरस का बना होता है और इसका औसत घनत्व अगर आप देखें तो तेरह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर में, ठीक है। और पृथ्वी का केंद्रीय भाग संभवतः द्रव और प्लास्टिक अवस्था में है। यह पृथ्वी का कुल आयतन का सोलह परसेंट भाग घेरे हुए। और पृथ्वी का औसत घनत्व अगर आप देखें तो पाँच दशमलव पाँच ग्राम घन सेंटीमीटर में देखने को मिलेगा। एक औसत त्रिज्या लगभग आप देखेंगे छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर है। अगर पृथ्वी के नीचे अगर आप जाएं तो प्रति बत्तीस मीटर की गहराई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान बढ़ता है, ये भी आप लोग याद रखिए। पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र पर सबसे नीचा क्षेत्र जॉर्डन में मृत सागर के आसपास का क्षेत्र है। यह क्षेत्र समुद्र तल से अगर औसत देखें तो आप लोग चार सौ मीटर नीचा है, ठीक है।
सबसे पहले पाइथो, पाइथागोरस ने बताया था कि पृथ्वी गोल है और आकाश में स्वतंत्र रूप से लटकी हुई है। सर आइजैक न्यूटन ने साबित किया कि पृथ्वी नारंगी के समान है और जेम्स जीन ने इसे नारंगी के बजाय नाशपाती के समान देखा है। पृथ्वी के बाह्य सतह को मुख्यतः चार भागों में बांटते हैं, स्थल मंडल हो गया, जलमंडल हो गया, वायुमंडल और जैवमंडल। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग स्थल मंडल को देख लेते हैं। पृथ्वी की संपूर्ण बाह्य परत जिस पर महाद्वीप और महासागर आप लोग देखते हैं ना, ये स्थल मंडल कहलाते हैं। जो बाह्य जिसमें आप देखिए आप हम रह रहे हैं, महाद्वीप महासागर जिसमें पानी भरा हुआ है, ये सभी स्थल मंडल में आते हैं। पृथ्वी के टोटल भाग में आप देखें तो 29% भाग पे आपका स्थल और 71% भाग पर जल है। तो आप कहें कि पृथ्वी पर जल की कोई कमी नहीं है, बस देखिए पीने योग्य पानी, उपयोग करने योग्य पानी नहीं है, महासागरों में भरा हुआ है जो आप देखिए पीने योग्य पानी नहीं है, वरना टोटल आप देखिए पृथ्वी के 71% भाग पर पानी है, केवल 29% रहने योग्य है। समझ रहे हैं? पृथ्वी के भू क्षेत्रफल व जल क्षेत्रफल का अनुपात तीन अनुपात सात है। उत्तरी पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध का 61% और दक्षिणी गोलार्ध के 81% क्षेत्रफल में जल का साम्राज्य है, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में 61% है, कम है, और उत्तरी गोलार्ध की तुलना करें तो दक्षिण गोलार्ध में ज्यादा देखने को मिलेगा। और पृथ्वी पर अधिकतम ऊंचाई माउंट एवरेस्ट की है, कितनी है? 8850 मीटर। और अधिकतम गहराई की बात करें तो मैरियाना गर्त है, ग्यारह हजार, ग्यारह हजार बाईस मीटर है। ये आप दोनों याद रखिएगा। इस प्रकार पृथ्वी की अधिकतम ऊंचाई और अधिकतम गहराई में लगभग 20 किलोमीटर का अंतर है। और स्थलमंडल महाद्वीपीय क्षेत्रों में अधिक मोटी 40 किलोमीटर और महासागरीय क्षेत्रों में अपेक्षाकृत पतली 12 से 20 किलोमीटर आपको देखने को मिलेगा। कितना देखने को मिलेगा? 12 से 20 किलोमीटर। आगे चलते हैं। चट्टान। पृथ्वी की सतह के कठोर भाग को आप लोग चट्टान कहते हैं, जो पृथ्वी के बाहरी परत की संरचना की मूलभूत इकाइयां हैं। उत्पत्ति के आधार पर आप देखेंगे इसे तीन भागों में चट्टानों को बांटते हैं। कितने में? तीन भागों में। आग्नेय चट्टानें, और यह मैग्मा और लावा की जमने से बनती है, जैसे ग्रेनाइट, बेसाल्ट, पेगमाटाइट, डायोराइट, ग्रोवो, ये सभी आपकी आग्नेय चट्टानों में आती है। आग्नेय चट्टानें स्थूल परत रहित, कठोर संघनन और जीवाश्म रहित होती हैं। आर्थिक रूप से यह बहुत ही संपन्न चट्टानें हैं। इसमें चुंबकीय लोहा, निकल, तांबा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मैग्नीज और सोना, प्लेटिनियम पाया जाता है। बेसाल्ट में लोहे की मात्रा सर्वाधिक होती है। इन चट्टानों से काली मिट्टी का निर्माण होता है। पेगमाटाइट कोडरमा झारखंड में पाया जाने वाला अभ्यक इन्हीं सेलों में मिलता है, आपको देखने को मिलेगा।
आग्नेय चट्टानी पिंड मैग्मा के ठंडा हो ठंडा होकर ठंडा होकर ठोस रूप धारण करने से विभिन्न प्रकार के आग्नेय चट्टानी पिंड बनते हैं। इनका नामकरण इसके आकार, रूप, स्थिति और आसपास पाई जाने वाली मिट्टी चट्टानों के आधार पर किया जाता है। अधिकांश चट्टानी पिंड अंतर्भेदी आग्नेय चट्टानों से बनते हैं। ये आग्नेय चट्टानों का रूपांतरण, जैसे आग्नेय चट्टान हो गया कायांतरित रूप, जैसे ग्रेनाइट नीस में, साइनाइट साइनाइट नीस में, ग्रो सरपेंटाइन में, बेसाल्ट सिस्ट में, बिटुनी बिटुमिनस कोयला ग्रेफाइट में, ठीक है। फिर आप देखेंगे बेथोलिथ, ये आप देखेंगे बेथोलिथ, यह सबसे बड़ा अग्नेय चट्टान चट्टानी पिंड है जो अंतर्भेदी चट्टानों से बनता है और यह एक पातालीय पिंड है और यह ही बड़े गुंबद के आकार का होता है जिसके किनारे खंड होते हैं। इसका ऊपरी तल विषम होता है। यह मूलतः ग्रेनाइट से बनता है और संयुक्त राज्य अमेरिका का यह इदाहो बेथोलिथ चालीस हजार वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैला हुआ है। कनाडा का कोस्ट रेंज बेथोलिथ इदाहो से भी बड़ा है। स्टॉक भी आप लोगों ने सुना होगा, छोटे आकार के बेथोलिथ को स्टॉक कहते थे और इसका ऊपरी भाग गोलाकार गुंबदनुमा होता है। स्टॉक का विस्तार 100 वर्ग किलोमीटर से कम होता है। लिकोलिथ, लिकोलिथ जब मैग्मा ऊपर की परत को और को जोर से ऊपर उठता है, को उठाता है और गुंबदाकार रूप में जम जाता है तो उसे आप लोग लेकोलिथ कहते हैं। मैग्मा की तेजी से ऊपर उठने के कारण यह गुंबदाकार ठोस पिंड छतरीनुमा दिखाई देता है। उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में लेकोलिथ के कई उदाहरण मिलते हैं। लेकोलिथ वही बहिर्भेदी वेदी ज्वालामुखी पर्वत का ही एक अंतर्भेदी आप देखेंगे प्रतिरूप है। फिर आप लोगों ने लेपोलिथ सुना होगा, जब मैग्मा जमकर तस्तरीनुमा आकार ग्रहण कर लेता है तो उसे लेपोलिथ कहते हैं। लेपोलिथ दक्षिण अमेरिका में मिलते हैं। फिर आप देखेंगे फेकोलिथ, जब मैग्मा लहरदार आकृति में जमता है तो इसे फेकोलिथ कहते हैं। सिल, जब मैग्मा भूपृष्ठ के समानांतर परतों में फैलकर जमता है उसे सिल कहते हैं। इसकी मोटाई एक मीटर से सैकड़ों मीटर तक होती है और छत्तीसगढ़ झारखंड में सिल पाए जाते हैं। एक मीटर से कम मोटाई वाले सिल को सीट कहते हैं। डाइक भी सुना होगा आपने, जब मैग्मा किसी लंबवत दरार में जमता है तो डाइक कहते हैं। झारखंड के सिंहभूम जिले में अनेक डाइक आपको दिखाई देते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। याद रखोगे या नहीं रखोगे? अब बोल दोगे वो बार बार ये मत पूछो कि याद रखोगे या नहीं रखोगे। फिर आती है अवसादी चट्टानें। प्रकृति के कारकों द्वारा निर्मित छोटी छोटी चट्टानें किसी स्थान पर जमा हो जाती है और बाद के काल में दबाव या रासायनिक प्रतिक्रिया या अन्य कारणों के द्वारा परत जैसी ठो जैसी ठोस रूप में निर्मित हो जाती है। इन्हें आप लोग अवसादी चट्टानें कहते हैं, जैसे बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कंग्लोमरेट, नमक की चट्टानें, सेल खरी की, ठीक है। अवसादी चट्टानें परतदार होती हैं। इसमें वनस्पति जीव जंतुओं का जीवाश्म पाया जाता है। इन चट्टानों में लोहा अयस्क, फास्फेट, कोयला, सीमेंट बनाने की चट्टानें पाई जाती हैं। खनिज तेल अवसादी चट्टानों में ही पाए जाते हैं। आप अप्रवेश चट्टानों की दो परतों के बीच यदि प्रवेश सेल की परत आए तो खनिज तेल के लिए अनुकूल स्थिति पैदा हो जाती है। दामोदर महानदी तथा गोदावरी नदी बेसिनों की अवसादी चट्टानों में कोयला भी पाया जाता है। आगरा का किला, दिल्ली का लाल किला बलुआ पत्थर नामक अवसादी चट्टानों से ही बना हुआ है। अवसादी चट्टानों के रूपांतरण की बात करें तो ये अवसादी हो गया, कायांतरित रूप हो गया। सपिंड, ये सपिंड सिस्ट में, बलुआ पत्थर क्वार्टजाइट में और सेल स्लेट में, चूना पत्थर संगमरमर में, लिग्नाइट कोयला, एंथोसाइट कोयला में। फिर आपकी तीसरी आती है कायांतरित चट्टान। और ताप दाब और रासायनिक क्रियाओं के कारण अग्नेय और अवसादी चट्टानों से कायांतरित चट्टान का निर्माण होता है। इनका रूप अगर कायांतरित स्लेट फाइलाइट में और फाइलाइट सिस्ट में। फिर आपने ज्वालामुखी के बारे में भी पढ़ा होगा। तो ज्वालामुखी भूपटल पर वह प्राकृतिक छेद या दरार होता है जिसके होकर पृथ्वी का पिघला पदार्थ लावा, राख, भाप या अन्य गैसें बाहर निकलती हैं। ज्वालामुखी के कप के आकार के मुख को आप लोग क्रेटर कहते हैं और बाहर हवा में उड़ा हुआ लावा शीघ्र ही ठंडा होकर छोटे छोटे ठोस टुकड़ों में बदल जाता है, जिसे आप लोग सिंडर कहते हैं। सिंडर उद्गार में निकलने वाली गैस, गैसों में बाष्प का प्रतिशत सर्वाधिक होता है। फैले अस्त्रों की उत्पत्ति ज्वालामुखी के उद्गार के समय ही होता है। उद्गार अवधि के अनुसार ज्वालामुखी तीन तरह का होता है। एक तो आप देखेंगे सक्रिय ज्वालामुखी, एक्टिव, इसमें अक्सर उद्गार होता रहता है। वर्तमान समय में विश्व में सक्रिय ज्वालामुखी की संख्या 500 के करीब है। इसे इनमें प्रमुख है इटली का एटना और स्ट्राम्बोली। मैक्सिको उत्तरी अमेरिका में स्थित है कोलिमा ज्वालामुखी, बहुत ही सक्रिय ज्वालामुखी है। इसमें 40 बार से अधिक बार उद्गार हो चुका है अभी तक। स्ट्राम्बोली भूमध्य सागर में सिसिली के उत्तर में लिपारी द्वीप पर देखने को मिलेगा। इसमें सदा प्रज्वलित गैस निकलता है जिससे आसपास का भाग विकसित होता है। इस कारण आपने सुना होगा ज्वालामुखी को, इस ज्वालामुखी को स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। किसका? भूमध्य सागर का। विश्व का सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी किलायू है, हवाई द्वीप यूएसए में देखने को मिलेगा। ठीक है, फिर आपने सुना होगा पिसुप्त ज्वालामुखी, जिसके निकट अतीत में उद्गार नहीं हुआ है और लेकिन इसमें कभी भी उद्गार हो सकता है। उदाहरण के लिए विसुवियस हो गया भूमध्य सागर में, क्राकाटोआ सुंडा जलडमरू में, फ्यूजीयामा जापान में, यमन, मेयन ये फिलीपींस में। शांत ज्वालामुखी, ये वैसा ज्वालामुखी होता है जिसमें ऐतिहासिक काल में कोई उद्गार नहीं हुआ, जिसमें पुनः उद्गार होने की संभावना भी नहीं है। इसके उदाहरण हो गया कोह सुल्तान, देव देमवंद Iran, Popa Myanmar, Kilimanjaro Africa, Chimborazo दक्षिण अमेरिका। ये सभी आपके शांत ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। कुछ सक्रिय ज्वाला ज्वालामुखी का अधिकांश प्रशांत महासागर के तटीय भाग में पाए जाते हैं। सक्रिय ज्वालामुखी प्रशांत महासागर की परिमेखला को अग्नि वलय कहते हैं। क्या कहते हैं? अग्नि वलय। सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी अमेरिका और एशिया महाद्वीप में के तटों पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है इसमें एक भी ज्वालामुखी देखने को नहीं मिलेगा आपको।
ठीक है, और, और ग्रेसर, ग्रेसर या ग्रेसर बहुत से ज्वालामुखी क्षेत्रों में उद्गार के समय दरारों और सुराखों से होकर जल बाष्प कुछ अधिक ऊंचाई तक निकलने लगते हैं, इसे ही ग्रेसर कहा, कहा जाता है। जैसे ओल्ड फेयर फेथफुल ग्रेजर, यह यूएसए की येलो स्टोन पार्क में है, इसके में प्रत्येक मिनट उद्गार होता रहता है। धुआं, ये आप कहते हैं धुआंरे ज्वालामुखी क्रिया के अंतिम अवस्था के प्रतीक इस गैस में ज्वा गैस बाद जलवाष्प निकलता है। गंधक युक्त धुआं को सोल, सोल फतारा कहा जाता है, सोल फतारा। और सोल अलास्का के कटमई पर्वत की हजारों धुआओं की घाटी कहा जाता है। ईरान को कोह सुल्तान और धुआरा व न्यूजीलैंड की प्लेंटी की खाड़ी में स्थित हाइट द्वीप का धुआरा भी प्रसिद्ध काफी है। विश्व का सबसे ऊंचा अगर ज्वालामुखी पर्वत पूछे तो कोटापैक्सी है। इसकी ऊंचाई अगर आप देखें तो 19,613 मीटर आपको इक्वाडोर में है ये। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित सक्रिय ज्वालामुखी पूछे तो ओजस डेल सलाडो है। एंडीज पर्वतमाला में अर्जेंटीना चिली देश की सीमा पर देखने को मिलेगा। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित शांत ज्वालामुखी एकांकागुआ में एंडीज पर्वतमाला पर स्थित है, जिसकी ऊंचाई है 6,960 मीटर है। ठीक है, अब बात करते हैं भूमध्य की, भूकंप की, माफ करिए भूकंप की। भूगर्भशास्त्र की एक विशेष शाखा जिसमें भूकंप का अध्ययन किया जाता है, इसे आप लोग सिस्मोलॉजी भी कहते हैं। भूकंप तीन तरह के कंपन होते हैं। भूकंप में तीन तरह के कंपन होते हैं। एक तो आप देखेंगे प्राथमिक यानी कि पी तरंगें, प्राइमरी या पी वेव्स। यह तरंगें पृथ्वी के अंदर प्रत्येक माध्यम से होकर गुजरती हैं और इसकी औसत वेग अगर आप देखें तो 8 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। यह गति सभी तरंगों से अधिक होती है, जिसमें ये तरंगें किसी भी स्थान पर सबसे पहले पहुंचती हैं और पृथ्वी से गुजरने के लिए इन तरंगों द्वारा अपनाया गया मार्ग नत्तो दर होता है। फिर आप देख द्वितीय तरंगें और या एस तरंगें यानी कि सेकेंडरी वेव कहते हैं, इन्हें अनुप्रस्थ तरंगें भी कहते हैं। आप लोग क्या कहते हैं? अनुप्रस्थ तरंगें भी कहते हैं। और यह तरंगें केवल ठोस माध्यम से गुजरती हैं। औसत वेग रहता है इनका 4 किलोमीटर प्रति सेकंड। फिर आप लोगों ने सतही तरंगें सुना होगा, सरफेस तरंगें, एल तरंगें। इन्हें धरातलीय या लंबी तरंगों के नाम से आप जानते हैं। इन तरंगों की खोज एच डी लव ने की थी और इन्हें कई बार लव वेव्स भी कहते हैं। ठीक है, इनका अन्य नाम है रे वेव, रे लाइट वेव। ये तरंगें मुख्यतः धरातल तक ही सीमित रहती हैं। ये ठोस, तरल और गैस तीनों माध्यम से गुजर सकती हैं। इनकी चाल अगर देखें तो 1.5 से 3 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। सतही तरंगें अत्यधिक विनाशकारी होती हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। सरफेस जो तरंगें हैं ये सबसे खतरनाक होती हैं, विनाशकारी होती हैं। भूकंप तरंगों को सिस्मोग्राफ नामक यंत्र द्वारा रेखांकित किया जाता है और इनके व्यवहार के संबंध में निम्नलिखित तथ्य निकले हैं। सभी भूकंपीय तरंगों का वेग अधिक घनत्व वाले पदार्थों से होकर गुजरने पर बढ़ जाता है और कम घनत्व वाले पदार्थों में से गुजरेगा तो घट जाता है। केवल प्राथमिक तरंगें ही पृथ्वी के केंद्रीय भाग से गुजरती हैं और परंतु वहां उनका वेग कम हो जाता है। गौण तरंगें द्रव पदार्थ में से नहीं गुजरती हैं। एल तरंगें केवल धरातल के पास ही चलती हैं, धरातल के पास ही चलती हैं। विभिन्न माध्यम से गुजरते समय ये तरंगें परावर्तित अपवर्तित होती हैं। केंद्र, भूकंप के उद्भव स्थान को उसका केंद्र कहते हैं, भूकंप का केंद्र कहते हैं। भूकंप के केंद्र निकट पी एस एल तीनों प्रकार की तरंगें पहुंचती हैं और पृथ्वी के भीतर भागों में ये तरंगें अपना मार्ग बदलकर भीतर की ओर अवतल मार्ग पर यात्रा करती हैं और भूकंप केंद्र से धरातल के साथ 11,000 किलोमीटर की दूरी तक पी और एस तरंगें पहुंचती हैं। केंद्रीय भाग पर पहुंचने पर एस तरंगें लुप्त हो जाती है और पी तरंगें अपवर्तित हो जाती हैं। इस कारण भूकंप के केंद्र से 11,000 किलोमीटर के बाद लगभग 5,000 किलोमीटर तक कोई भी तरंग नहीं पहुंचती है और इस क्षेत्र को छाया क्षेत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? छाया क्षेत्र कहते हैं। फिर अधिकेंद्र, भूकंप के केंद्र के ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह पर, पर स्थित बिंदु को भूकंप का अधिकेंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र पर सबसे पहले पी तरंगें पहुंचती हैं और सागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न लहरों को जापान में क्या कहते हैं? सुनामी कहते थे। और जिन संवेदनशील संवेदनशील यंत्रों द्वारा भूकंप तरंगों की तीव्रता मापी जाती है उन्हें भूकंप लेखी या सिस्मोग्राफ कहते हैं। तीव्रता की बात हो रही है, ठीक है, ये भूकंप लेखी या फिर सिस्मोग्राफ के द्वारा मापी जाती है। इसमें तीन स्केल होते हैं, रोस, रोसी, फिर फेरल स्केल और मार्केली स्केल और रिएक्टर स्केल। रिएक्टर स्केल में भूकंप की तीव्रता या ऊर्जा मापने वाली रिएक्टर स्केल का विकास अमेरिकी वैज्ञानिक चार्ल्स रिएक्टर द्वारा 1935 में किया था। यह एक लघुगणितीय पैमाना है जिसका पाठ्यांक एक से नौ होता है और रिएक्टर स्केल पर प्रत्येक अगली इकाई पिछली इकाई की तुलना में दस गुना अधिक तीव्रता रखती है और इसके इसके स्केल पर दो टू पॉइंट जीरो या थ्री पॉइंट जीरो की तीव्रता का अर्थ हल्का भूकंप होता है, जबकि छह दशमलव दो की तीव्रता का अर्थ शक्तिशाली भूकंप से लिया जाता है। विभिन्न स्थलाकृतियां भी बनती हैं इनसे, विभिन्न स्थलाकृतियां भी देख लीजिए। निर्माण के आधार पर आप देखें तो स्थलाकृतियां तीन तरह की होते हैं, पर्वत, पठार, मैदान। पर्वत उत्पत्ति के अनुसार पर्वत चार तरह के होते हैं। पर्वत आपके आसपास आप देखते होंगे पहाड़ पर्वत रहते हैं। ब्लॉक पर्वत सबसे पहले, जब चट्टानों में स्थित भ्रंश के कारण मध्य भाग नीचे धंस जाता है और अलग-अलग भाग, अगल बगल के भाग ऊंचे उठ जाते हैं, उसे प्रतीत होते हैं, इन्हें आप लोग ब्लॉक पर्वत कहते हैं, ठीक है। और बीच में धंसे भाग को आप लोग रिफ्ट घाटी कह देते हैं। और इन पर्वतों के शीर्ष समतल किनार तथा किनारे तीव्र भ्रंश कगारों से सीमित होते हैं। और इस प्रकार पर्वत उदाहरण बॉस जे जेस जे जेस फ्रांस का हो गया, ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी का हो गया, साल्ट रेंज पाकिस्तान का हो गया। देखिए सीधा सा मतलब है कि इसके मान लीजिए कि ये सीधा सिंपल है, अलग अगल बगल के भाग ऊंचे उठ जाए ए, और नीचे का भाग ये नीचे को हो जाए, समझ रहे हैं, तो इसे ही ब्लॉक पर्वत कहते हैं। नीचे रिफ्ट घाटी हो जाती है। पर्वत निर्माण के विभिन्न सिद्धांत भी दिए गए हैं। सिद्धांत हो गए, भूगोल वेता हो गए, भूसन्नति कोबर ने दिया था, तापीय संकुचन जेफ्रीज ने दिया था, महाद्वीपीय फिसलन डेली ने दिया था, महाद्वीपीय विस्थापन वेगनर ने दिया था, संवहन तरंग होम्स ने दी थी, रेडियो एक्टिविटी जोली ने, प्लेट विवर्तनिक हैरी हेस ने। प्लेट विवर्तनिकी शब्दावली का सर्वप्रथम प्रयोग टोरंटो विश्वविद्यालय के टूजो विल्सन ने 1965 में किया था। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत की वैज्ञानिक व्याख्या का श्रेय डब्ल्यू जी मॉर्गन को दिया जाता है। और इसकी सबसे लंबी रिफ्ट घाटी जॉर्डन नदी की घाटी थी, जो लाल सागर की बेसिन से होती हुई जिम्बेजी नदी तक ये 4800 किलोमीटर लंबी थी। ठीक है। अवशिष्ट पर्वत, ये पर्वत चट्टानों के अपरदन के फलस्वरूप निर्मित होते हैं, जैसे विंध्याचल हो गया, सतपुड़ा हो गया, नीलगिरी हो गया, पारसनाथ राजमहल की पहाड़ियाँ भारत में, सेरा स्पेन में, गेसा और बूटे ये अमेरिका में, तो अवशिष्ट पर्वत हो गए। फिर संचित पर्वत, ये भूपटल पर मिट्टी, बालू, कंकर और पत्थर लावा की एक स्थान पर जमा होते रहने के कारण बनने वाले पर्वत। रेगिस्तान में बनने वाले बालू के स्तूप इसी के में श्रेणी में आते हैं। बलित पर्वत, ये पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों से धरातल की चट्टानों के मुड़ जाने से बनते हैं और ये लहरदार पर्वत जिन पर असंख्य अपनतियां और अभिनतियां होती हैं, हिमालय हो गया, अल्पस हो गया, यूराल हो गया, रॉकीज हो गया, एंडीज हो गया, ये सभी आपके वलित पर्वत के उदाहरण हैं। विश्व के विशाल बलित पर्वतों की रचना आज से लगभग 30 मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी की बात करें तो एंडीज पर्वत श्रेणी है, जो दक्षिण अमेरिका में आपको पश्चिमी तट पर देखने को मिलेगा। और विश्व की सबसे ऊंची चोटी की पूछे तो माउंट एवरेस्ट हो गई, 8848 मीटर या 8850 मीटर। अफ्रीका का सर्वोच्च शिखर अगर पूछे तो माउंट किलिमंजारो हो गया, ये आठ पाँच हजार आठ सौ पंचानवे मीटर है तंजानिया में। बलित पर्वतों बलित पर्वतों के निर्माण का आधुनिक सिद्धांत प्लेट टेक्टोनिक की संकल्प संकल्पना पर आधारित है। और जहां आज हिमालय पर्वत खड़ा है ना, वहां किसी समय में टेथिस सागर नामक विशाल भू अभिनति अथवा भूद्रोणी थी। दक्षिण पठार के उत्तर की ओर विस्थापन के कारण टेथिस सागर में बल पड़ गए और वह ऊपर उठ गया, जिससे संसार का सबसे ऊंचा पर्वत हिमालय का निर्माण होता है। भारत का अरावली पर्वत विश्व के सबसे पुराने फलित पर्वतों में से एक है और इसमें सबसे ऊंची चोटी माउंट आबू के निकट है, गुरु शिखर। इसकी समुद्र स्थल से अगर समुद्र तल से ऊंचाई देखें तो 1722 मीटर है। कुछ विद्वान अरावली पर्वतों को अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण मानते हैं। ये हिमालय तो अभी नए हैं, बच्चे हैं एक तरह से आप कहिए, समझ रहे हैं आप। अरावली को देखिए, अगर पुराने देखना ही है आपको तो।
फिर आप देखेंगे क्या पठार भी आप लोगों ने सुना होगा। तो धरातल का विशिष्ट स्थल रूप जो अपने आसपास के स्थल से पर्याप्त ऊंचा होता है और शीर्ष भाग चौड़ा होता है, सपाट होता है। इससे सामान्य पठार की ऊंचाई आप देखेंगे 300 से 500 फीट होगा और कुछ अधिक ऊंचाई वाला पठार होता है जैसे तिब्बत का पठार, ये 1600 फीट, 16,000 फीट ऊंचे है। बोलिविया का पठार, इसकी ऊंचाई 12,000 फीट है। कोलंबिया का पठार 7,800 फीट है। पठार निम्न प्रकार के होते हैं। एक अंतर पर्वतीय पठार, पर्वतमालाओं के बीच बने पठार होते हैं। पर्वतीय पठार ये पर्वतमाला व मैदान के बीच उठे समतल भाग होते हैं। महाद्वीपीय पठार ये जब पृथ्वी के भीतर जमा लेकोलिथ भूपृष्ठ के अपरदन के कारण सतह पर उभर आते हैं तब ऐसे पठार बनते हैं, जैसे दक्षिण का पठार या तटीय पठार, समुद्र के तटीय भाग में स्थित पठार होते हैं। गुम्बदाकार पठार ये चलन क्रिया के फलस्वरूप निर्मित पठार, जैसे आप देखेंगे रामगढ़ गुम्बद भारत में आपको देखने को मिलेगा। फिर आपके आते हैं मैदान। 500 फीट से कम ऊंचाई वाले भूपृष्ठ के समतल भाग को मैदान कहते हैं। मैदान अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे आप देखेंगे अपरदान, अपरदनात्मक मैदान, नदी हिमाल, हिमानी पवन जैसी शक्तियों के अपरदन से इस प्रकार के मैदान बनते हैं जो निम्न है। लोएस का मैदान हवा द्वारा उड़ाकर लाई गई मिट्टी और बालू के कणों से निर्मित है। ये काष्ठ मैदान चूने पत्थर की चट्टानों के घुलने से निर्मित हुआ है। संप्रदाय मैदान ये समुद्र तल के निकट स्थित मैदान जिनका निर्माण नदियों के अपरदन के फलस्वरूप हुआ है। ग्लेशियल मैदान हिम के जमाव के कारण निर्मित दलदली मैदान जहां केवल वन ही पाए जाते हैं। या फिर रेगिस्तानी मैदान वर्षा के कारण बनी नदियों के बहने के फलस्वरूप इनका निर्माण होता है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अब हम लोग आगे चलते हैं। एक आप देखते हैं निक्षेपात्मक मैदान, नदी निक्षेप द्वारा बड़े बड़े मैदानों का निर्माण किया जाता है। इसमें गंगा हो गया, सतलज, मिसिसिपी, होंगो के मैदान प्रमुख है। इस प्रकार मैदानों में जलोढ़ का मैदान, डेल्टा का मैदान प्रमुख है। भिन्न भिन्न कारकों द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां होती हैं, जैसे भूमिगत जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति, उत्सुत कुआ और गीजर, धोल घोल रंध, डोलाइन, काष्ठ झील, युवाला, पोलीय कंदरा, स्टेलेक्टाइट, स्टेलेगमाइट, लेपीज। सर्वाधिक उत्सुत कुआ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। सागरीय जल द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां सरफ हो गया, वेला हो गया, चली हो गया, तंगरिका हो गया, पुलिन हो गया, हुक हो गया, लूप हो गया, टोम्बोलो हो गया। हिमनद द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां सरक, टार्न, अरेट, हार्न, नुनाटक, फ्योर्ड, ड्रमलिन, कैम एस्कर, ये सभी ड्रमलिन मुख्य रूप से समूह से मिलते हैं, इसी कारण इसे स्थलाकृति की अंडे की टोकरी की स्थलाकृति कहते हैं।
फिर आप देखेंगे पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां हैं, जियोगेन, यारडंग, इंसेलबर्ग, छत्रप्लेया, लेगून, बरखान, लुएस, पेडी प्लेन, ठीक है। फिर आप देखेंगे समुद्री तरंग द्वारा निर्मित स्थलाकृति, समुद्री भृगु, भुजिया और लेगून झील, रिया तट भारत का पश्चिमी तट, स्टैक, डालमेशियन युगोस्लाविया का तट है। भी आकार की घाटी नदी से बनती है। ये कई बार पूछ लेता है कि ये घाटी किससे बनती है, ठीक है। गार्ज का निर्माण नदी की युवा अवस्था में होता है। फिर आप देखेंगे लटकती घाटियां, यू आकार की घाटी मोरेन हिमानी क्षेत्र में बन-, बनते हैं। यू आकार की घाटी के तल चौड़े व किनारे चिकने और ढाल तीव्र होती है। जल निर्गम छिद्र और काष्ठ मैदान चूना छिद्र की स्थलाकृति में पाए जाते हैं। मरु टिब्बा ए हवा के तेज वेग से बने रेतीली टीलों को कहते हैं। इसके निर्माण के लिए अवरोध का होना आवश्यक होता है। नौ चंद्राकार डिब्बे टिब्बे जिनकी भुजाएं पवनों की दिशा में निकली होती हैं, इन्हें बरखान कहते हैं। बहुत गहरी हिमनद गर्तें जिनमें समुद्री जल भर जाता है और जो समुद्री तटरेखा पर होती हैं, इन्हें फ्योर्ड कहते हैं। सड़क गहरे और लंबे व चौड़े गर्त जिनकी दीवार तीव्र ढाल वाली सीधी या अवतल होती है। अधिकतर सड़क हिमनद घाटियों के शीर्ष पर पाए जाते हैं। हिमनद के पिघलने पर जल से भरी सड़क को आप लोग सड़क झील या टार्न झील भी कह देते हैं। सड़क के शीर्ष पर अपरदन होने से हार्न निर्मित होते हैं। आल्प्स पर्वत की चोटी मैटरहार्न और हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट वास्तव में हार्न है जो सड़क के शीर्ष अपरदन से निर्मित है। लगातार अवर्दन से सड़क के दोनों तरफ की दीवारें तंग हो जाती हैं और इनका आकार कंघी या आरी के समान कटकों के रूप में हो जाता है, जिन्हें अरेत तीक्ष्ण कटक कहते हैं। इन पर चढ़ना असंभव होता है। सागरीय जल तरंग द्वारा निर्मित तटरेखा के प्रकार जैसे फियर्ड तट हो गया। किसी हिमानीकृत उच्च भूमि के सागरीय जल के नीचे धंस जाने से फियर्ड तट का निर्माण होता है। इसके किनारे खड़ी दीवारों दीवार के समान होते हैं और उदाहरण के लिए जैसे नॉर्वे का तट फियर्ड तट का उदाहरण है। रिया तट नदियों द्वारा अपरदित उच्च भूमि के धंस जाने से रिया तट का निर्माण होता है। इसकी गहराई समुद्र की ओर क्रमशः बढ़ती जाती है और प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमी तट का उत्तरी भाग रिया तट का ही उदाहरण है एक तरह से, तो ये याद रखिएगा। हैफा तट, हैफा तट सागरीय तटीय भाग में किसी निम्न भूमि के डूब जाने से निर्मित तट को हैफा तट कहते हैं और इस पर रोधिकाओं की समानांतर श्रृंखला मिलती है जिसके जिससे सागरीय जल घिर कर लेगून झीलों का निर्माण करता है। यूरोप का बाल्टिक तट हैफा तट का ही अच्छा उदाहरण है। फिर आप देखेंगे डोलमेशियन तट समानांतर पर्वतीय कटकों वाले तटों के धसाव से एक तरह से डोलमेशियन तट का निर्माण होता है। युगोस्लाविया का डोलमेशियन तट इसका ही उदाहरण है। फिर आप देखेंगे निर्गत समुद्र तट स्थलखंड के ऊपर उठने या समुद्री जल स्तर के नीचे गिरने से निर्गत समुद्र तट का निर्माण होता है और इस प्रकार के तट पर स्पिट, लेगून, पुलिन, क्लब, मेहराब मिलते हैं। भारत में गुजरात का काठियावाड़ तट देखते हैं, निर्गत समुद्र तट का उदाहरण है।
फिर आते हैं आपके वन, वन जंगल देखते हैं ना, उन्हीं की बात कर रहे हैं। वन निम्न प्रकार के होते हैं, जैसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन हो गए। इस प्रकार का वन विषुवत रेखीय प्रदेश और उष्णकटिबंधीय प्रदेश में पाए जाते हैं, जहाँ 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। यहाँ की अगर पेड़ देखें अगर तो यहाँ के पेड़ों की पत्तियां चौड़ी होती हैं। एनाकोंडा विश्व का सबसे बड़ा सौ सौ उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में ही पाया जाता है, ठीक है। फिर आपका उष्णकटिबंधीय अर्ध पतझड़ वन 150 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले प्राप्त करने वाला वन है। साल, सागवान, बांस आदि इसी वन में पाए जाते हैं। फिर आप देखेंगे विषुवत रेखीय वन, इन वनों में वृक्ष और झाड़ियों का मिश्रण होता है। जैतून, कॉर्क, ओक यहाँ के मुख्य वृक्ष होते हैं। टैगा वन, ये सदाबहार वन है। इन वन के वृक्ष की पत्तियां नुकीली होती हैं। टुंड्रा वन, यह बर्फ से ढका होता है, गर्मी में यह मॉस और लाइकेन उगते हैं यहाँ। पर्वतीय वन, यहाँ चौड़ी पत्ती वाले शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। घास के मैदान, और मुझे लगता है कि आप लोग यूपीपीसीएस के पुराने क्वेश्चंस पेपर प्रीलिम्स के उठा के देखिएगा, आप देखेंगे कि आपके घासों से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहते हैं। ऐसी कोई साल नहीं जाती मुझे लगता है कि जिस साल ना आते हो। अगर घास भूमि है दो विभाजों में विभाजित है, एक तो आप देखेंगे उष्णकटिबंधीय घास भूमियां, इसे अलग अलग देशों में अलग अलग नाम से जानते हैं, जैसे सवाना अफ्रीका में सवाना के नाम से जानते हैं, ब्राजील में कंपोज के नाम से जानते हैं, लानोस में वेनेजुएला और कोलंबिया में आप लोग इसे लानोस के नाम से जानते हैं। और शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमियों की बात करें तो इसे भी अलग अलग नामों से जानते हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में पेरी के नाम से, अर्जेंटीना में पंपास के नाम से, दक्षिण अफ्रीका में आप बेल्ट बेल्ट के नाम से, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स, और एशिया और यूक्रेन, रूस, चीन के मंचूरिया प्रदेश में स्टेपी के नाम से। एक बार और इन्हें याद दिए, उष्णकटिबंधीय घास भूमियों की बात करें तो अफ्रीका में इन्हें सबाना के नाम से जानते हैं, ब्राजील में आप लोग इसे कंपोज के नाम से जानते हैं, वेनेजुएला वेनेजुएला और कोलंबिया में इसे लानोस के नाम से जानते हैं। और शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमियों की बात करें तो इसे निम्न नाम से जानते हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका में और कनाडा में इसे पेरी के नाम से जानते हैं, अर्जेंटीना में पंपास के नाम से जानते हैं, और दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड के नाम से जानते हैं, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स के नाम से जानते हैं, एशिया, यूक्रेन, रूस, चीन के मंचूरिया प्रदेश में आप लोग इसे स्टेपी के नाम से जानते हैं। ठीक है, एक नंबर एक क्वेश्चन आपका पक्का लगभग मुझे लगता है, और दो आ जाए तो कह नहीं सकते हैं। अब चलते हैं महाद्वीपों की तरफ। पृथ्वी पर भूभाग की सबसे बड़ी इकाई को महाद्वीप कहते हैं, और पृथ्वी के उनतीस से तीस भाग पर महाद्वीपों का विस्तार देखने को मिलेगी। महाद्वीप विवर्तनिकी क्रिया से अलग हुए हैं और संपूर्ण पृथ्वी का पृथ्वी का स्थल क्षेत्र सात महाद्वीपों में बटा हुआ है। एशिया हो गया, अफ्रीका हो गया, उत्तरी अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, अंटार्कटिका हो गया, दक्षिण अमेरिका हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया। ठीक है, सबसे पहले एशिया पर चलते हैं जहां हम लोग निवास करते हैं। फिर से कह रहा हूं, उन क्लासों को आप लोग जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, पृथ्वी अगर एशिया की बात करें तो एशिया शब्द की उत्पत्ति हिब्रू भाषा के आसू असु शब्द से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है उर्दित सूर्य, और यह संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह विश्व के लगभग 30% क्षेत्रफल पर फैला हुआ है और इससे होकर तीन प्रमुख अक्षांशीय वृत्त विषुवत, कर्क, आर्कटिक गुजरते हैं। और एशिया के उत्तर में आर्कटिक महासागर है और दक्षिण में हिंद महासागर और पूर्व में आप प्रशांत महासागर देखने को मिलेगा। पश्चिम में यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, काला सागर, भूमध्य सागर एशिया और यूरोप की सीमा बनाता है। ठीक है, तो ये भी याद रखना होगा। फिर आप देखेंगे तो लाल सागर और सुएज नहर एशिया की को अफ्रीका से अलग करते हैं। लाल सागर और सुएज नहर एशिया को अफ्रीका से अलग करते हैं, एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के बीच। बेरिंग जल डमरू जल संधि एशिया को उत्तरी अमेरिका से अलग करता है। यह विश्व की लगभग 60% जनसंख्या, सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप निवास निवास करती है यहाँ विश्व में, एशिया में। एशिया महाद्वीप में अति प्राचीन युग की स्थलखंड अंगारालैंड, अंगरालैंड, अंगारालैंड और चीन, आप देखेंगे रूस, चीन और गोंडवाना लैंड प्रायद्वीपीय भारत स्थित है। एशिया महाद्वीप में तीन प्रमुख प्रायद्वीप हैं, अरब का प्रायद्वीप, दक्कन का प्रायद्वीप, इंडो चीन का प्रायद्वीप। अरब प्रायद्वीप विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। ठीक है, एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर शिखर हिमालय पर्वत श्रेणी पर माउंट एवरेस्ट है, जिसकी ऊंचाई आप देखते हैं कि आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर है, जो नेपाल में स्थित है, जहां नेपाल में इसे सागर माता के नाम से जानते हैं आप लोग। ठीक है, विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार तिब्बत का पठार है, जो मध्य एशिया में है। ये आप देखेंगे दो लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार भी है पामीर, जिसकी ऊंचाई 4875 मीटर। इसी कारण पामीर को विश्व का छत भी कहते हैं, रूफ ऑफ द वर्ल्ड. ठीक है, एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चाइना है। दूसरे स्थान पर हम लोग आते हैं और कुछ सालों में आप ऐसा माना जा रहा है कि हम लोग चाइना को भी पीछे छोड़ देंगे। किसी क्षेत्र में हम लोग विकास कर रहे हो या नहीं, जनसंख्या बढ़ाने में अपना अपना योगदान भली भांति सभी लोग दे रहे हैं। एशिया में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश चीन और सबसे छोटा देश मालदीव है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश सिंगापुर है। एशिया के स्थल रुद्ध देशों की बात करें जिसकी सीमा समुद्र से नहीं छूती है, इन देश में कजाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, Mongolia, Nepal, Bhutan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Laos। और स्थल रुद्ध देशों में कजाकिस्तान सबसे बड़ा देश है और जबकि मंगोलिया दूसरा सबसे बड़ा स्थल रुद्ध देश है। लाओस दक्षिण पूर्व एशिया का एकमात्र स्थल है, देश है। यह पूर्व में फ्रांसीसियों का उपनिवेश भी रहा है। एशिया में सबसे लंबी लंबी नदी अगर आए तो यांगसी है और अधिकतम गहराई मृत सागर तीन सौ तीन सौ संतानवे मीटर है। एशिया में फिलीपींस द्वीप समूह के पास विश्व का सबसे गहरा सागरीय गर्त प्रशांत महासागर में मैरियाना गर्त है, ग्यारह हजार बाईस मीटर है इसकी गहराई। और याद रखिए मैरीना मैरियाना गर्त प्रशांत महासागर में है, ठीक है, विश्व का सबसे गहरा क्षेत्र है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील है, धरातल से आप देखेंगे 1940 मीटर है गहरा है, और समुद्र तल से आप देखेंगे चौदह सौ चौदह सौ पचासी मीटर गहरा है, एशिया में स्थित है। विश्व की सबसे बड़ी झील आंतरिक सागर कैस्पियन सागर, ये आप देखेंगे तीन लाख इकहत्तर हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है, एशिया महाद्वीप में ही देखने को मिलेगा। रूस के एशियाई भाग को साइबेरिया कहते हैं और बैकाल झील और कैस्पियन सागर साइबेरिया में ही स्थित है। रूस देखिए यूरोप में भी पड़ता है रूस का कुछ हिस्सा। एशिया में विश्व का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित खारे पानी के झील पेकांग पेगांग झील है, चार हजार दो सौ सड़सठ मीटर ऊंचा है लद्दाख व तिब्बत में। और एशिया महाद्वीप में विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र मा, मासिनराम है, ग्यारह हजार ये आप देखेंगे चार सौ पाँच मिलीमीटर मेघालय भारत में। इससे पहले चेरापूंजी सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान था, ठीक है। विश्व की सबसे ऊंची रेलवे लाइन का निर्माण चीन में किया गया और चीन के छिंगहाई छिंगहाई प्रांत से शुरू होकर तिब्बत के ल्हासा तक फैली है। इस रेलवे लाइन की ऊंचाई पाँच हजार बहत्तर मीटर है। महाबेली गंगा श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। एशिया में विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर उत्तर प्रदेश में भारत में स्थित है। इसकी ऊंचाई लंबाई एक दशमलव तीन किलोमीटर है। इसकी इससे पूर्व खड़गपुर सबसे लंबा प्लेटफॉर्म था। चीन विश्व का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश है, दूसरा है जापान। विश्व का सर्वाधिक समाचार पत्र पढ़ने वाला देश हांगकांग है। विश्व का सर्वाधिक डाकघर भारत में देखने को मिलेगा। हम लोग नाक मामले में और आगे हैं। प्रशांत महासागर में गिरने वाली एशिया की प्रमुख नदियां होंग हो गया, आमूर हो गया, सिक्कांग हो गया, यांग टी सी यांग हो, सिक्यांग हो गया। आर्कटिक महासागर में गिरने वाली एशिया की प्रमुख नदियां जिनमें मुहाना शीत ऋतु में जम जाता है, लीना हो गया, ओबे हो गया, एनएसी हो गया। भूमध्य सागरीय जलवायु में के एशियाई देश जैसे Cyprus, Jordan, Turkey, Israel, Lebanon. Mount Everest से जुड़े हुए कुछ तथ्य हैं। माउंट एवरेस्ट का नाम तत्कालीन भारत के महासर्वेक्षक सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर पड़ा, जिन्होंने एवरेस्ट का की अवस्थिति का पता लगाया था और वे 1830 से 1843 तक भारत के महासर्वेक्षक रहे थे। विगत में माउंट एवरेस्ट की चोटी 15 कहा जाता था। एवरेस्ट की स्थिति की बात करें तो देशांतर छियासठ छियासठ डिग्री छियासी डिग्री पचपन मिनट चालीस आप देखेंगे पूर्व अक्षांश इसकी देखेंगे उनसठ सत्ताईस डिग्री उनसठ मिनट आपको देखने को मिलेगा। पर्वतमाला के आसपास विभिन्न स्थलों के औसत मापन द्वारा उन्नीस सौ चौवन में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8848 आंकी गई थी। नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने जीपीएस उपग्रह के उपयोग द्वारा 5 मई 1999 को एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 मीटर होने की दावा किया है। माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में कोमोलंगमा बर्फ की देवी और नेपाल में सागर माता यानी कि ब्रह्मांड की माता कहते हैं और इसमें पृथ्वी का तीसरा ध्रुव भी कहा जाता है। सबसे पहले एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे ने उन्नीस सौ तिरपन में माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचे थे। ठीक है, नोवांग गोम्बू प्रथम व्यक्ति थे जो माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़े। पहली बार 1 मई उन्नीस सौ तिरसठ में अमेरिकी अभियान के दल के साथ और दूसरी बार 20 मई 1965 में भारतीय अभियान दल के साथ। नोवांग गोम्बू तेनजिंग नोर्गे के भतीजे थे। जिम हीटर प्रथम अमेरिकी थे जिन्होंने 1 मई उन्नीस सौ तिरसठ में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता हासिल की थी। जुंको तबई जापान की पहली महिला थी जो एवरेस्ट पर चढ़ने चढ़ी थी 1975 में। बछेंद्री पाल पहली भारतीय महिला थी जो उन्नीस सौ चौरासी में एवरेस्ट पर शिखर पर चढ़ी थी। फू दोरजी प्रथम व्यक्ति थे जो 9 मई उन्नीस सौ चौरासी को बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता हासिल की थी। कामी रीता शेरपा नेपाल में सर्वाधिक 23 बार मई उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस में एवरेस्ट पर पहुंचने में सफल हुई। कामी पहली बार 24 वर्ष की उम्र में उन्नीस सौ चौरानवे में इस चोटी पर गई थी। विश्व में सबसे कम उम्र यानी कि 13 साल की एज में एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाले पुरुष थे जॉर्डन रोमे रोमेरो और अमेरिका के थे जिनने जिनने दो मई बाईस मई 2010 को शिखर पर चढ़ने में सफलता हासिल की थी। विश्व के सबसे कम उम्र 13 साल में एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली माल, महिला मालवेत पूर्णा भारत आंध्र प्रदेश की थी, जिन्होंने 25 मई 2014 को आप देखेंगे शिखर पर चढ़ने में सफलता हासिल की थी। सबसे कम उम्र यानी कि 15 वर्ष में एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल होने वाला भारतीय पुरुष था राघव जुनेजा, मुरादाबाद उत्तर प्रदेश के देश ने 21 मई 2013 को एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफलता हासिल की थी। इसके साथ ही स्कूल लॉरेंस के 5 बच्चे भी थे। यह विश्व की प्रथम स्कूल टीम थी जिसे एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त हुई थी। अर्जुन वाजपेयी नोएडा उत्तर प्रदेश के 16 वर्ष की अवस्था में एवरेस्ट शिखर पर 13 मई 2010 को चढ़ने में सफल हुए थे। एवरेस्ट पर तिब्बत की ओर से चढ़ने पर उम्र सीमा की बाध्यता नहीं है। अमेरिका के टॉम ब्राइटेकर पहले विकलांग व्यक्ति थे कृत्रिम टांग जो उन्नीस सौ अंठानवे में एवरेस्ट शिखर पर पहुंचे थे। हमारी तो दोनों हैं, हम लोग भी कोशिश कर सकते हैं कभी जाए के। हीमोफीलिया रोग से ग्रसित पीड़ित प्रथम व्यक्ति क्रिस बॉम्बार्डियर डेने डेनवर अमेरिका ने 22 मई 2017 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता हासिल की थी। इसने माउंट विल्सन को छोड़कर विश्व के सभी महाद्वीपों की ऊंची चोटी पर चढ़ने में भी सफलता प्राप्त की थी। तो जब भी किसी देश की यात्रा को करो तो वहाँ की जो भी ऊंची चोटी रहेगी, जो भी पर्वत की, उस पर आप लोग जरूर कोशिश करिएगा, चढ़ के तो देखना चाहिए क्या हाल बता रहा है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग। एशिया का सबसे घना बसा द्वीप है जावा। और एशिया में सर्वाधिक जूट और गन्ना उत्पादक देश क्रमशः बांग्लादेश और भारत है। जूट में आपका बांग्लादेश हो गया और गन्ने में भारत हो गया। एशिया में सर्वाधिक जल विद्युत का विकास जापान में हुआ है। एशिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है। लंबाई है नौ हजार चार सौ अड़तीस किलोमीटर। यह लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टोक तक जाता है। एशिया की सबसे लंबी रेलवे सुरंग सिकन है जो जापान में है, तिरपन दशमलव पचासी किलोमीटर लंबी। समुद्र तल से इसकी गहराई है 240 मीटर। एशिया का सबसे बड़ा रबर उत्पादक व निर्यातक देश थाईलैंड है, मलेशिया और इंडोनेशिया है। ठीक है। एशिया में, एशिया के देश चीन तंबाकू गेहूं, एशिया के देश, देश चीन तंबाकू गेहूं चावल आदि के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर है। एशिया के देश जापान को शहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेशम पैदा करने में विश्व में प्रथम स्थान मिलता है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक प्राकृतिक रबर उत्पादित करने वाला देश थाईलैंड है। एशिया का सबसे अधिक टिन उत्पादक देश मलेशिया है आपका। टिन के निर्यात में यह विश्व में प्रथम स्थान पर है और मलेशिया की इफो किंता केलांग घाटी टिन खनन का प्रमुख केंद्र भी है। एशिया का सबसे गर्म स्थान मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है और सबसे ठंडा स्थान बर बरखोयांस्क साइबेरिया में, जहां तापमान क्रमशः तिरपन दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड छब्बीस मई 2010 को और माइनस उनहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड मिलता है। वर्खोयांस्क को पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं। लाल सागर भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर को आप लोग स्वेज नहर कहते हैं। विश्व का सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक देश इंडोनेशिया है और बांडुंग इसका सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक केंद्र है। सिनकोना ने कुन से कुनैन बनाई जाती है जो मलेरिया की दवा होती है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश जापान है। आर्कटिक और प्रशांत महासागर को जोड़ने वाली जलडमरू को आप लोग बेरिंग जलडमरू कहते हैं। अलास्का और कमचटका प्रायद्वीप के बीच है। जापान का नागासाकी शहर क्यूशू द्वीप पर स्थित है। जापानी लोगों को चाय अत्यधिक प्रिय है और ये लोग चाय का एक विशेष उत्सव चा नो यू मनाते हैं। बेरिंग जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर है और इसमें सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल पाकिस्तान में है। म्यांमार अपने सुंदर बौद्ध मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत लाओस, थाईलैंड, म्यांमार आते हैं। स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत लाओस, थाईलैंड और म्यांमार आते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं अफ्रीका महाद्वीप के बारे में। और अफ्रीका महाद्वीप के बारे में अगर हम बात करें तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। क्या? अफ्रीका महाद्वीप विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। पहले नंबर पर आपका कौन आता है? एशिया आता है, जो जिब्राल्टर जलसंधि द्वारा यूरोप से अलग होता है। अगर आपसे पूछे कि जिब्राल्टर संधि किन दो महाद्वीपों को अलग करता है, तो एक तो अफ्रीका, एक यूरोप, इनके बीच, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि यूरोप और अफ्रीका के बीच कौन सी संधि है? जल संधि, तो जिब्राल्टर जल संधि है। इसके पूर्व में हिंद महासागर और पश्चिम में आप देखेंगे तो अटलांटिक महासागर देखने को मिलेगा। इसे कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट भी कहते हैं, ठीक है। और अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिस जिससे होकर विषुवत व्यर्थ हो, अकरक व्यर्थ हो या मकर व्यर्थ हो, ये सभी गुजरती हैं तीनों, ठीक है। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया से होकर विषुवत रेखा गुजरती है। इससे इससे विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी भी निकलती है विक्टोरिया झील से ही, जो सहारा रेगिस्तान से होते हुए भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। अफ्रीका में बुशमैन, कालाहारी और पिग्मे कांगो बेसिन, बद्दू ये सहारा मरुस्थल में मिलने वाली प्रमुख आदिम जातियां हैं। पुराने जमाने में आप लोग जनजातियों के बारे में सुनते थे ना, उन्हीं में से। सहारा में पाए जाने वाली तुआरेग जनजाति विदेशी पर्यटकों के लिए मार्गदर्शक का काम करते हैं। एक बात और आपको बता दूं, अगर आपको अपनी संस्कृति देखनी है कि अगर अभी तक किसी ने अपनी संस्कृति बचा के रखी हुई है तो वो जनजाति है। आ, जो आप देखते हैं कि उनके क्षेत्र में आप लोग जाया करिएगा तो वहाँ के बारे में इकट्ठी जानकारी कर लिया करिएगा, क्योंकि कई जगह आप देखते हैं कि वो आक्रमण भी कर देते हैं और वो अपनी संस्कृति से छेड़छाड़ नहीं करने देते हैं, ठीक है। तेरह सितंबर 2012 को विश्व मौसम विज्ञान विभाग ने संगठन ने करीब 90 वर्षों चले आ रहे अल अजीजिया लीबिया के अधिकतम तापमान अंठावन डिग्री सेल्सियस के रिकॉर्ड को निरस्त कर दिया था, और जिसके कारण अब विश्व का सबसे गर्म स्थान ग्रीनलैंड रेंच मृत्यु घाटी कैलिफोर्निया यूएसए हो गया है, जिसका तापमान आप देखें तो छप्पन दशमलव सात डिग्री सेंटीग्रेड है, जिसका मापन 10 जुलाई दो उन्नीस सौ तेरह में किया को किया गया था, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और अफ्रीका को कांगो, अफ्रीका को कि कांगो नदी विषुवत रेखा को और लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। जो कांगो नदी है विषुवत रेखा को दो बार काटती है और लिम्पोपो ये नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। अफ्रीका का ट्रांसवाल क्षेत्र जेब्रा और जिराफ जानवरों के लिए काफी विश्वविख्यात भी है। अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान सवाना और शीतोष्ण घास के मैदान को वेल्ड कहते हैं। इनसे क्वेश्चन पहले भी बात कर चुका हूं। अफ्रीका का सबसे लंबा रेल मार्ग के केप काहिरा रेल मार्ग है, जो दक्षिण अफ्रीका गणराज्य के केपटाउन नगर से मिस्र के काहिरा नगर तक जाता है। मिस्र में सुएज नहर है जो लाल सागर को भूमध्य सागर से मिलाती है और इस निर्माण, इस नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर में किया गया था, जिसके कारण यूरोप ने यूरोप से भारत आने में सात हजार किलोमीटर दूरी की बचत हुई थी और इसकी लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर है और मिस्र द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में इस नहर का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। सुएज नहर के दक्षिणी दक्षिणी छोर पर पोर्ट सुएज और उत्तरी छोर पर आप देखेंगे पोर्ट सईद देखने पतन देखने को मिलेंगे। तो इस लाइन में से आप देखिए कई क्वेश्चंस बन सकते हैं अगर आप लोग इस लाइन को अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में शुतुरमुर्ग चिड़िया मिलती हैं।
और उत्पादन की दृष्टि से अफ्रीका में किम्बर्ली खान दक्षिण अफ्रीका और क्षेत्रफल की दृष्टि से ओरापा बोत्सवाना विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खानें हैं। और विश्व का सबसे विशाल हीरा ये आप देखेंगे 3106 कैरेट को दक्षिण अफ्रीका में की प्रीमियर खान से जनवरी 1905 को सर थॉमस कुलिनान ने खोजा था और इसलिए इसका नाम कुलिनान हीरा रख दिया गया। और उत्तरी अफ्रीका में विश्व के सबसे विशाल मरुस्थल सहारा मरुस्थल आपको देखने को मिलेगा, चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। चाड झील इस मरुस्थल में ही स्थित है। दक्षिण अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल भी है। और आप देखिए कि हीरा इस देश में उत्पादन होता है, हीरा मिलता है उत्खनन से। और आप सोचिए कि गरीब महाद्वीप है, कई देश इसमें गरीबी में जी रहे हैं। टेलीफा माफ करिए टेफिलालेट मरुद्यान, ये क्षेत्रफल लगभग इसका आप देखेंगे तेरह हजार वर्ग किलोमीटर मोरक्को में देखने को मिलेगा। एटलस पर्वत उत्तरी पश्चिमी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है और यह है अल्जीरिया, ट्यूनीसिया व मोरक्को को में 2500 किलोमीटर लंबाई में विस्तारित है। यह एक नवीन बलित पर्वत का उदाहरण है। इसकी सर्वोच्च चोटी है माउंट टाउ टाउबकल, ठीक है, और जो दक्षिण पश्चिमी मोरक्को में स्थित है। एबिसिनी पठार अफ्रीका उत्तरी पूर्वी भाग हॉर्न ऑफ अफ्रीका में स्थित आर्कियन युग की संरचना है। यह पठार मुख्य रूप से इथोपिया में स्थित है और एबिसिनिया इथोपिया का पूर्व नाम इसी पठार के नाम पर पड़ा है। और दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में को स्वर्ण नगर और किम्बर्ली को आप देखेंगे हीरो का नगर कहते हैं। जो, जो जोहान्सबर्ग है ना, इसे स्वर्ण नगर कहते हैं और किम्बर्ली को हीरो का नगर कहते हैं। दक्षिण अफ्रीका विश्व के 90% क्रोमियम का उत्पादन करता है। और दक्षिण अफ्रीका की न्यायिक राजधानी क्या है? विलो ब्लोमफोंटेन, ठीक है। और अफ्रीका में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला देश कीनिया है। अफ्रीका में सर्वाधिक जैतून उत्पादित करने वाला देश ट्यूनीसिया है। स्टैनली जलप्रपात कांगो नदी पर और विक्टोरिया जलप्रपात विक्टोरिया प्रपात जम्बेजी नदी पर है। नील नदी का उद्गम स्थल विक्टोरिया झील है। आसमान बांध नील नदी पर ही बना हुआ है। मध्य अफ्रीका में बहने वाले जायरी नदी भारी मात्रा में जल अफ्रीका की नदियों में सबसे अधिक जल बहाकर अटलांटिक महासागर में ले जाती है। इसके इसे इसके अंतिम भाग में कांगो नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर है आपका आगे अफ्रीका के बारे में और क्या है। जाम्बिया में जम्बेजी नदी पर निर्मित करीबा बांध से अफ्रीका के सबसे अधिक जल विद्युत उत्पादन की जाती है अफ्रीका महाद्वीप में। नील नदी पर बसा सबसे बड़ा शहर है काहिरा। और दक्षिण अफ्रीका के छह देशों Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania, Zambia, Zimbabwe को फ्रंट लाइन स्टेट सीमावर्ती राज्य कहते हैं इन छह देशों को।
हॉर्न और Africa, horn of Africa, Africa के पूर्वी भाग को कहा जाता है और इसके, इसमें मुख्य रूप से इथोपिया, सोमालिया, जिबूती ये सभी देश आते हैं। भूमध्य रेखा पर अगर आप देखें तो अफ्रीका महाद्वीप के देश तो गैबोन हो गया, कांगो हो गया, गणतंत्र हो गया, युगांडा हो गया, कीनिया हो गया, सोमालिया हो गया, ये सभी भूमध्य रेखा पर हैं। अफ्रीका का प्रमुख खजूर उत्पादक देश मिस्र है। मिस्र के किसान फिल्लार कहलाते हैं, फिल्लाहर, ठीक है। और गोल्ड कोस्ट के नाम से जाने जाने वाला देश घाना है। और अफ्रीका में सीसल नामक पौधे से जूट पैदा होता है। अफ्रीका को अंध महाद्वीप भी कहते हैं क्योंकि यह आर्थिक, सामाजिक और औद्योगिक, सांस्कृतिक और शिक्षा के क्षेत्र से काफी पिछड़ा हुआ है। अफ्रीका में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया है। अफ्रीका का सर्वाधिक नगरीकृत देश लीबिया है। और इस महाद्वीप में नाइजर नदी को पॉम तेल की नदी भी कहा जाता है। किसे? नाइजर नदी को। और मिस्र की मिस्र को एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन कहा जाता है। एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन किसे कहते हैं? मिस्र देश को। अफ्रीका ही एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिसमें से करक मकर दोनों रेखाएं गुजरती हैं। कांगो देश को वनों का देश कहते हैं हम लोग। विश्व में जल विद्युत शक्ति की संभावित क्षमता सबसे अधिक इसी देश में है। और किलिमंजारो की पूर्वी ढलानों पर कहबा की किसी छग्गा छग्गा जनजाति द्वारा की जाती है। दक्षिणी सूडान अफ्रीका का नवीनतम राष्ट्र है जो यूएनओ द्वारा एक सौ तिरानवे बार सदस्य बना था। ये 9 जुलाई 2011 को स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में आया और इसे ईसाई बहुल देश रा, राजधानी जुबा है इसकी, ठीक है। फिर आपका आता है उत्तरी महाद्वीप। क्या? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप। तो उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा बड़ा महाद्वीप है और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखेंगे तो दो कितना, ये आप देखेंगे कि दो करोड़ बयालीस लाख पचपन हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और उत्तरी अमेरिका, मध्य अमेरिका, कैरिबियन सागरीय क्षेत्र में कुल उनतीस देश हैं। और इसकी खोज आप अगर देखें तो चौदह सौ बानवे में हुई थी, कोलंबस द्वारा की गई थी। और इसे ही आप लोग नई दुनिया के नाम से जानते हैं। सौ डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा इस महादेश के मध्य से गुजरती है। और उत्तरी अमेरिका का नाम अमेरिगो वेस्पुसी नामक साहसी यात्री के नाम पर अमेरिका पड़ा। पनामा नहर उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका को जोड़ती है। कौन सी? पनामा नहर। और जिससे अंध तथा प्रशांत महासागरों के बीच जहाजों का यातायात सुगम हो पाया। उत्तरी अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियन, एस्किमो और इनयूट का आते हैं। और एस्किमो का घर बर्फ बना का बना होता है जिसे इग्लू कहते हैं। ये भी आप लोग याद रखिएगा। वे रेंडियर कुत्ते का उपयोग स्लेज गाड़ी की को खींचने के लिए करते हैं। सील मछली की खाल और हड्डी से नाव बनाते हैं जिसे कायाक कहते हैं। उनका हथियार हारपून कहलाता है। तो आप सोचिए कि वो पुरानी पद्धति से जी रहे हैं और वो उन्हीं का उपयोग कर रहे हैं, उन्हीं से अपना संसार जो भी साधन है बना रहे हैं।
उत्तरी अमेरिका का उच्चतम पर्वत शिखर की बात करें तो माउंट मिकेले है, मैकिनले है। इसकी ऊंचाई छह हज़ार एक सौ चौरानवे मीटर अलास्का में स्थित है। यह सक्रिय ज्वालामुखी है। उत्तरी अमेरिका के पूर्वी पूर्वी तट पर न्यू फाउंडलैंड के दक्षिण पश्चिमी तटीय भाग को ग्रैंड Bank कहते हैं और यह मत्स्य पालन का प्रमुख केंद्र भी है। और कनाडा की तटीय रेखा की लंबाई विश्व की सबसे अधिक है और इसकी लंबाई दो लाख कितना? दो लाख दो हजार अस्सी किलोमीटर है। पूर्व में अटलांटिक महासागर के साथ, पश्चिम में प्रशांत महासागर के साथ और उत्तर में आर्कटिक महासागर सागर के साथ इसकी तटरेखा है। और तटरेखा की लंबाई के मामले में दूसरा स्थान नॉर्वे का आता है, अंठावन हजार एक सौ तैंतीस किलोमीटर। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्वी तट मैक्सिको की खाड़ी पर चलने वाले चक्रवात हरिकेन और टोर्नेडो के नाम से कह जानते हैं इसे आप लोग। उत्तरी अमेरिका में शीतोष्ण घास को मैदान को पेरी कहते हैं और यूएसए का डेट्राइट कार उद्योग का प्रमुख केंद्र है। और एक्रोन विश्व का सबसे बड़ा सिंथेटिक रबड़ और टायर बनाने का केंद्र है। कनाडा का मॉन्ट्रियल कागज उद्योग के लिए विश्व प्रसिद्ध है। कनाडा विश्व में सर्वाधिक कागज उत्पादन करने वाला देश भी है। उत्तरी अमेरिका में कनाडा यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान आता है। विश्व में प्रथम है कजाकिस्तान का, ठीक है। और संसार में सीसे जस्ते का सबसे बड़ा भंडार ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में है। यहाँ का सुली सुलीवान खान विश्व की सबसे बड़ी सीसा जस्ता खान है और निर्माण प्रक्रिया में जस्ता और सीसा समृद्ध रूप से मिलते हैं, इसलिए इसे जुड़वा खनिज भी कहते हैं आप लोग। यूएसए में विश्व का सर्वाधिक मक्का उत्पादक करने वाला देश है यूएसए। विश्व में सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादन करने वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका ही है। क्यूबा द्वीप सुने आप लोग, ये गन्ने का प्रमुख उत्पादक होने के कारण चीनी का कटोरा भी कहते हैं इसे। आप लोग बताइए आपके किस राज्यों को चीनी के कटोरा कहते हैं, ठीक है। फिर जमैका केला उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। मैक्सिको का तट कहवा की खेती के लिए उपयुक्त स्थल माना जाता है। उत्तरी अमेरिका का मैक्सिको विश्व में सर्वाधिक चांदी उत्खनित करने वाला देश है। और संयुक्त राज्य अमेरिका के मोंटाना राज्य को के बूटे खान विश्व की सबसे बड़ी तांबे की खान है। कनाडा का बुल बुफेलो नेशनल पार्क विश्व का सर्वाधिक बड़ा पार्क है जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में देखने को मिलेगा। यह अल्बर्टा प्रांत में देखने को मिलेगा। उत्तरी अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में ग्रांड सेंट्रल टर्मिनल विश्व का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है और सबसे बड़ा स्टेशन है। और विश्व की विख्यात मक्का मंडी संयुक्त राज्य अमेरिका के सेंट लुइस नगर में आपको देखने को मिलेगी। और इसमें देखेंगे न्यूयॉर्क में American museum of natural history विश्व का सबसे बड़ा अजायब अजायब घर है। और अमेरिका उत्तरी उत्तरी अमेरिका में सुपीरियर झील विश्व की सबसे बड़ी ताजे जल की झील है ये सुपीरियर झील। यूएसए के पश्चिमी भाग में नमकीन पानी की झील ग्रेट साल्ट लेक आपको देखने को मिलेगी। यह यूएसए के यूटा है राज्य में स्थित है। सेंट लॉरेंस नदी झीलों से मिलकर विश्व का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग बनाती है। नियाग्रा जलप्रपात के बारे में सुने, ये इरी और ओंटेरियो झील के मध्य स्थित है, कनाडा और यूएसए की सीमा पर, ठीक है। उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर लेब्राडोर ठंडी जलधारा और गल्फ स्ट्रीम जल गर्म जलधारा बहती है। और इसमें गेहूं की मंडी के नाम से विख्यात नगर विनिपेग कनाडा में है। उत्तरी अमेरिका के दो अंतर पर्वतीय पठार कोलोर कोलोरेडो पठार और मैक्सिको का पठार आपको देखने को मिलेगा। रॉकीज पर्वत अगर की प्रमुख श्रेणियों की बात करें तो कास्केड हो गया, सेरा निवेदा हो गया, कोस्ट रेंज हो गया, सेरा माद्रे हो गया। फिल्म उद्योग के लिए कैलिफोर्निया का लॉस एंजल्स नगर विश्व प्रसिद्ध है, हॉलीवुड यहीं पर है, ठीक है। आपका जिस तरह से मुंबई है ना, उसी तरह से आप कह सकते हैं। उत्तरी अमेरिका में और क्या देखोगे आप? सैन फ्रांसिस्को में सुने हो, ये सिलिकॉन वैली है जो कि सॉफ्टवेयर व कंप्यूटर उद्योग के लिए काफी विख्यात है। केप कैनावेरल जिस स्थल से अंतरिक्ष यान छोड़े जाते हैं, यूएसए के फ्लोरिडा राज्य में अटलांटिक तट पर आपको देखने को मिलेगा। शिकागो विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है। उत्तरी अमेरिका की प्रमुख प्रजातियों की रेड इंडियन हो गया मैक्सिको में, नेग्रो ये पश्चिमी द्वीप समूह में देखने को मिलेगा। संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह अगर आपसे पूछे तो न्यूयॉर्क है। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क में ही देखने को मिलेगा, जिसका डिजाइन फ्रेडरिक ऑगस्टस बार्थोल्डी ने किया था। संयुक्त राज्य अमेरिका का अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान येलोस्टोन पार्क विश्व का प्रथम उद्यान है। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित एरिजोना तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। संयुक्त राज्य अमेरिका की लोहे की प्रसिद्ध खान है मेसावी खान। और संयुक्त राज्य अमेरिका में सोने की खान की बात करें तो होमस्टेक खान दो दक्षिणी डकोटा राज्य में देखने को मिलेगा। संसार में सोने की सबसे बड़ी खान ओंटेरियो कनाडा में देखने को मिलेगा। और कनाडा में वायुयानों को झीलों पर और सागरों में जमी बर्फ पर भी उतारा जा, जाता है, क्योंकि यहाँ वायुयान को उतारना आसान नहीं होता है और इसे स्की वायुयान कहते हैं। और ब्लैक हिल, ब्लू हिल और ग्रीन हिल नामक पहाड़ियां संयुक्त राज्य अमेरिका में ही देखने को मिलेगा। हवाई द्वीप समूह संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी होनोलुलु ओ आहू द्वीप पर स्थित है। और पनामा नहर के दो बंदरगाह कोलन और पनामा है।
कनाडा का फिर क्यू क्यूबेक प्रांत फ्रेंच भाषी क्षेत्र है और इसे देश के अंदर देश का दर्जा प्राप्त भी है। जनसंख्या की दृष्टि से अगर सबसे उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा नगर अगर आपसे पूछे तो मैक्सिको सिटी है। ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिणी दक्षिणी कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी, डेथ वैली, अभिनति घाटी के उदाहरण है। मृतक घाटी में ग्रीष्मकालीन तापमान 55 डिग्री से आप देखेंगे छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड की पहुँच जाता है। फिर आपका आता है यूरोप। तो यूराल और काकेशस पर्वत एशिया महाद्वीप को यूरोप से पृथक करते हैं और इस महाद्वीप में छियालीस देश हैं और विश्व यह विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है। यूरोप को प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप भी कहते हैं आप लोग, यूरोप को प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहते हैं, समझ रहे हैं। यूरोप महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से ऑस्ट्रेलिया को छोड़कर अन्य सभी महाद्वीपों से छोटा है और यूरोप महाद्वीप उत्तर में उत्तरी ध्रुव सागर, दक्षिण में भूमध्य सागर और काला सागर और पश्चिम में अब मैं आप देखेंगे अंध महासागर से घिरा हुआ है। क्या? यूरोप। और यूरोप में सर्वोच्च शिखर है एलबुर्ज, इसकी ऊंचाई अगर आप देखें तो 5642 मीटर है। ये रूस में स्थित है। आपको पहले भी बताया हुआ है कि रूस देखिए यूरोप में भी पड़ता है और आपका एशिया में भी पड़ता है, लेकिन आप देखें जहां जनसंख्या सबसे ज्यादा निवास करती है वो यूरोप का ही क्षेत्रफल है, क्षेत्र में है। आल्प्स की सबसे ऊंची चोटी, ऊंची चोटी माउंट ब्लैक है, ये 4810 मीटर है, फ्रांस में देखने को मिलेगा। आल्प्स की मैटरहार्न ये 4478 मीटर है, चोटी स्विट्जरलैंड और इटली सीमा पर देखने को मिलेगा। ठीक है, यूरोप महाद्वीप की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है डेन्यूब, ये 2842 किलोमीटर लंबी है। ऑस्ट्रिया, बुल्गारिया, चेक, स्लोवाकिया, यूगोस्लाविया और रोमानिया से होकर होते हुए यूक्रेन की सीमा के निकट काला सागर में मिल जाती है। और डेन्यूब नदी के तट पर Budapest, Bucharest, Vienna, Belgrade, Belgrade ये बंदरगाह आपको देखने को मिल जाएंगे। यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है, तीन हजार छह सौ सतासी किलोमीटर। इसे डॉन नदी में मिला दिया जाता है और इसे काला सागर से होकर समुद्री जहाज महाद्वीप के भीतरी भागों में जाने लगे हैं। यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर लंदन है, जो टेम्स नदी के तट पर बसा हुआ है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है, जो सीन नदी के तट पर बसी हुई है और यह विश्व का सुंदर नगर माना जाता है। इसे फैशन की नगरी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। कौन फ्रांस का एक समुद्री एक प्रमुख शहर है जो कौन फिल्म फेस्टिवल के लिए जाना जाता है। यूरोप के यूक्रेन गणराज्य विश्व का प्रमुख गेहूं उत्पादक देश क्षेत्र है, जो विश्व का अन्न भंडार या फिर रोटी की डलिया कहलाता है। और इटली विश्व का सर्वाधिक अंगूर और जैतून उत्पादक देश है। राइन नदी का जलमार्ग यूरोप का सर्वाधिक व्यस्त मछली अंतःस्थलीय जलमार्ग है। जर्मनी में अव्यवस्थित ब्लैक फॉरेस्ट राइन नदी के किनारे स्थित है।
यूरोप का सबसे महत्वपूर्ण रेल मार्ग ओरिएंटल ओरिएंट रेल मार्ग जो फ्रांस के पेरिस नगर से टर्की के कुस्तोनिया कुस्तुतुनिया नगर के मध्य जाती है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सर्वाधिक बड़ा देश रूस यूरोप महाद्वीप में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, शैंपेन शराब विश्व में सबसे अधिक फ्रांस में ही बनती है और फ्रांस सुरा सुंदरियों का देश भी कहा जाता है। और आप देखिए महंगी शराब होती है, आप सभी जानते होंगे, कई लोग शौकीन भी होंगे। यूरोप के अधिकांश देश को तीन ओर से सागरों द्वारा घिरा होने के कारण प्राय इसे प्रायद्वीपों का महाद्वीप भी कहा जाता है। यूरोप के फिनलैंड को झीलों का देश कहते हैं। यूरोप का ब्लैक फॉरेस्ट और हॉर्ज पर्वत ये भ्रंशोत पर्वत के उदाहरण हैं। इटली को यूरोप का भारत भी कहते हैं, इटली को यूरोप का भारत कहते हैं क्योंकि यह भी भारत की तरह कृषि प्रधान देश है और यह हिमालय की तरह आल्प्स पर्वत भी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और यूरोप में जल विद्युत का सर्वाधिक विकास इटली और स्वीडन में स्थित है और फ्रांस को हेराइन यार्ड और नॉर्वे को फ्योर्ड ये तटों का देश कहते हैं। इंग्लिश चैनल फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से अलग करता है। इंग्लिश चैनल फ्रांस को और यूनाइटेड को किंगडम से अलग करता है। डोवर जल संधि के बारे में सुना होगा। डोवर जल संधि से जाने वाली वाली चैनल तो सुरंग यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को जोड़ती है। और इस रेलवे सुरंग की कुल लंबाई अगर आप देखें तो पचास दशमलव पैंतालीस किलोमीटर है और इसकी गहराई पचहत्तर मीटर है और इसकी शुरुआत छह मई उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ था और चौदह नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे से यात्री सेवा की शुरुआत हुई थी। यहाँ गल्फ स्ट्रीम के बारे में सुने होंगे, जलधारा, ये यूरोप का गर्म कंबल के उपनाम से जाना जाता है। स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल का मैदान कहते हैं, प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप का। ठीक है, यूरोप को आप सभी जानते हैं, यूरोप का मरीज तुर्की को कहते हैं और यह काला सागर और भूमध्य सागर के मध्य अवस्थित है। मरमरा सागर तुर्की के एशियाई भाग और यूरोपीय भाग को अलग करती है। तुर्की की राजधानी अंकारा यूरोपीय भूभाग पर अवस्थित है। ठीक है, तुर्की भी क्योंकि आप देखिए यूरोप में और एशिया में पड़ता है। फिर आपका नीदरलैंड, नीदरलैंड ने उत्तरी सागर के तट के साथ बड़े बड़े तटबंध बनाकर समुद्र में से भूमि प्राप्त की है और इन तटबंधों को डाइक कहते हैं और इस प्रकार प्राप्त भूमि को पोल्डर कहते हैं हम लोग। आल्प्स पर्वत का सर्वाधिक विस्तार आपको स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। कहाँ? स्विट्जरलैंड में। और स्विट्जरलैंड और इटली के बीच ग्रैंड ग्रेट सेंट बर्नार्ड दर्रा मार्ग प्रदान करता है और ऑस्ट्रिया और इटली के बीच ब्रेनर दर्रा मार्ग प्रदान करता है। पेरिनीज पर्वत फ्रांस और स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला पर्वत है और विश्व का सबसे लंबा भूमिगत रेल मार्ग लंदन एवं पेरिस को जोड़ता है, लंदन और पेरिस को। फिर आप देखेंगे, देखोगे क्या, देख ही लीजिए।
पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। किसकी? इटली की गंगा। फ्रांस की सीन नदी इंग्लिश चैनल में गिरती है और फ्रांस को भूमि और जलवायु की दृष्टि से लघु यूरोप कहा जाता है। फ्रांस यूरोप का एकमात्र देश है जो खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर है और इसे किसानों का देश या समुद्र की, समुद्रों की रानी भी कहते हैं। किसानों को देश भी फ्रांस को कहते हैं और समुद्रों की रानी भी कहते हैं। और आप देखिए फ्रांस तकनीक की दृष्टि से भी काफी अच्छा है, हम लोग कई हथियार वहां से खरीदते हैं। नॉर्वे के सिलो, माफ करिए, नॉर्वे के स्वेलबार्ड द्वीप में अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार बनाया गया है। ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड सम्मिलित हैं, जो क्रमशः पूर्वी, पश्चिमी और उत्तरी भाग पर हैं। उत्तरी आयरलैंड सहित ग्रेट ब्रिटेन को यूनाइटेड किंगडम कहते हैं और इंग्लिश चैनल व डोवर जलसंधि द्वारा यूरोप की मुख्य भूमि से अलग होता है। जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान को संयुक्त रूप से काकेशस राज्य कहा जाता है। मास्को को पांच सागरों का पतन भी कहा जाता है। ये कैस्पियन सागर हो गया, काला सागर, बाल्टिक सागर, खेत सागर, लडोगा सागर झील। एंटवर्प बेल्जियम विश्व का हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है। तो यूरोप की कहानी खत्म हो जाती है। फिर आपका अटलांटिक महाद्वीप आ गया, माफ करिए अंटार्कटिक महाद्वीप, अटलांटिक नहीं, अंटार्कटिक महाद्वीप की खोज कैप्टन जेम्स क्लार्क रॉस ने 1911 में की थी। और अंटार्कटिक महाद्वीप विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप है। यह आपको दक्षिणी गोलार्ध में देखने को मिलेगा। आप लोग मैप की क्लासों को फिर से बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, उन्हें कवर जरूर कर लीजिएगा। उनमें मैप में दिखाया गया है कि देखिए ये कौन सा महाद्वीप है, ये कौन सा महाद्वीप है। और यह वैज्ञानिकों को पृथ्वी के बारे में अधिक जानकारी देने के अनोखे अवसर प्रदान करता है, इसलिए इस विज्ञान विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहते हैं। और दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के लगभग केंद्र में स्थित है। अंटार्कटिक की भूमि तीन महासागरों, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर से घिरी हुई है। और ये इन महासागरों के दक्षिणी छोर पर दक्षिणी महासागर या अटलांटिक महासागर अंटार्कटिक महासागर कहते हैं। वेडेल सागर और रॉस सागर अंटार्कटिक महासागर के ही भाग हैं। इसका तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड से कम रहता है। इस महाद्वीप की खोज सर्वप्रथम प्रयास अंग्रेज नाविक अंग्रेज नाविक अंग्रेज नाविक था ये कौन, इसका क्या नाम था, अंग्रेज जेम्स कुक के द्वारा किया गया था, लेकिन यह इसके मुख्य भूमि तक नहीं पहुंच पाया था। और इस महाद्वीप की मुख्य भूमि की खोज करने का श्रेय फेबियन वेलिंगसोन सोसेन को जाता है। इसने जिसने 1820 में वोस्टॉक नामक जहाज पर सवार होकर इसकी मुख्य भूमि तक पहुंचा था। अंटार्कटिक का अंठानवे परसेंट भाग सदा बर्फ से ढका रहता है और पूर्णतः हिमछा हिमाच्छादित रहने के कारण इसे श्वेत महाद्वीप भी कहते हैं, सफेद महाद्वीप, ठीक है, अंटार्कटिक महाद्वीप को। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति था नॉर्वे का निवासी था एमंडसन, और ये 1911 में पहुंचा था। शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु में महाद्वीप का अलग अलग आकार होने के कारण इसे गतिशील महाद्वीप भी कहते हैं। क्वीन मोड़ पर्वत श्रेणी इस महाद्वीप को दो बराबर भागों में बांटती है और यहाँ की सर्वोच्च चोटी है विंसन मासिफ। ये इसकी ऊंचाई देखेंगे तो 5140 मीटर आपको देखने को मिलेगा। माउंट एरेबस अंटार्कटिक का अकोला अकेला सक्रिय ज्वालामुखी है और विश्व का सबसे कम तापमान अंटार्कटिक के वोस्टोक में रिकॉर्ड किया गया है, जो माइनस नवासी दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। अंटार्कटिक में पोल ऑफ कोल्ड में विश्व का न्यूनतम वार्षिक तापमान मिलता है। सूर्य के उत्तरायण के बाद अंटार्कटिक में छह महीने तक रात होती है, जबकि सूर्य के दक्षिणायन के बाद यहाँ छह महीने तक दिन होता है। लाइकेन व मॉस अंटार्कटिक की मुख्य वनस्पति है। यहाँ पर किल मछली झुंडों में रहती है, क्रिल, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अंटार्कटिक भारत के संदर्भ अगर देखें इसके परिप्रेक्ष्य में तो डॉक्टर गिरिराज सिरोही बुलंदशहर उत्तर प्रदेश के थे। ये दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय थे, तो ये भी याद, नाम याद रखिएगा। और भार, भारत में भारत ने अपना अंटार्कटिक अभियान उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में प्रारंभ किया था और भारत का पहला अंटार्कटिक अंटार्कटिक अभियान दल डॉक्टर सईद जहूर कासिम के नेतृत्व में 9 जनवरी उन्नीस सौ बयासी को शुरू हुआ था। और भारत ने अंटार्कटिक में अपना पहला शोध केंद्र दक्षिणी गंगोत्री उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित किया था, जो अब नष्ट हो चुका है। उन्नीस सौ नवासी में दूसरा भारतीय शोध केंद्र मैत्री की स्थापना की गई थी। और लारसम समन हिल्स में भारत ने अपना तीसरा अनुसंधान केंद्र भारती स्थापित किया हुआ है। तो इन सबको याद रखिए, दक्षिणी गंगोत्री, मैत्री, भारती। फिर आपका आता है दक्षिणी गंग दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। और दक्षिणी अमेरिका का अधिकांश विस्तार दक्षिणी गोलार्ध में है और यह विश्व का चौथा बड़ा महाद्वीप माना जाता है। और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो एक करोड़ सतहत्तर लाख अंठानवे हजार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और वह संस, यह संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है। प्रशांत और अटलांटिक महासागर के बीच अवस्थित यह महाद्वीप पनामा जल संधि द्वारा उत्तरी अमेरिका से मिला हुआ है। किस द्वारा? पनामा जल संधि द्वारा। और इस महाद्वीप के दक्षिणी भाग में टेराटेल फ्यूगो नामक द्वीप है, जो इस मुख्य भूमि से मैगलन जल संधि के द्वारा अलग होता है। और इसका दक्षिणतम सिरा आप देखें तो हॉर्न अंतरीप है। दक्षिणी अमेरिका देश ब्राजील की सीमा चिली और इक्वाडोर को छोड़कर शेष सभी दक्षिणी अमेरिकी देशों की सीमा से मिलती है। भूमध्य रेखा पर स्थित दक्षिणी अमेरिका के देश हैं कौन? इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राजील। ये भूमध्य रेखा पर है। कौन कौन से? इक्वाडोर, कोलंबिया और ब्राजील। तो ये आप लोग याद रखिएगा। दक्षिणी अमेरिका में पेरू, बोलीविया सीमा पर विश्व का सबसे अधिक ऊंची नौकायन झील टीटीकाका ये 3811 मीटर ऊंचाई पर है। यह बोलीविया पठार पर स्थित है, ये भी याद रखिएगा।
दक्षिण अमेरिका के ब्राजील में बहने वाली अमेजन नदी, कौन सी? अमेजन नदी विश्व में विश्व में अपवाह की दृष्टि से प्रथम नदी है और इस महाद्वीप की सबसे लंबी नदी माना जाता है। और यह नदी बेसिन ब्राजील के कुछ भागों, पेरू के कुछ भागों, बोलीविया, इक्वाडोर, कोलंबिया, वेनेजुएला के कुछ छोटे भागों से बहती है। अमेजन बेसिन के लोगों का मुख्य आहार मैनियोक है, जिसे कसावा भी कहते हैं। यह आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है। यहाँ कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले बड़े अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं, जिनकी छत तीव्र ढलान वाली होती है। फिर आप देखेंगे अमेजन बेसिन का पर परजीवी पौधा ब्रोमेलाइड, ब्रोमेलाइड यह विशेष प्रकार का पौधा है जो अपनी पत्तियों में जल को संचित रखता है। मेढक जैसे प्राणी इस जल के पॉकेट का उपयोग कर अंडा देने के लिए करते हैं। टूकन अमेजन बेसिन में पाए जाने वाला पक्षी है। वेनेजुएला में कैरी नदी, अब ओरिनोको नदी की सहायक पर स्थित एंजेलो नामक झरना विश्व का सबसे ऊंचा झरना है, नौ सौ उन्यासी मीटर। यह गुआना पठार में स्थित है। ठीक है, फिर आप देखेंगे दक्षिणी अमेरिका में चिली अर्जेंटीना सीमा पर विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ओजेस डेल सलाडो है। ये एंडीज पर्वतमाला में स्थित है। दक्षिणी अमेरिका के वर्षा वन का स्थानीय नाम सेलवास है और दक्षिणी अमेरिका के अमेजन द्रोणी के वनों में वालसा नामक संसार की सबसे हल्की लकड़ी मिलती है। यहाँ एंडीज पर्वतों के पूर्वी ढलानों के वनों को मोंटाना कहते हैं। और दक्षिणी अमेरिका में पाया जाने वाला कैंडोर पक्षी संसार का सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है। रिया रिया ना उड़ सकने वाला पक्षी है, अफ्रीका के शुतुरमुर्ग और ऑस्ट्रेलिया की एमू की तरह। शुतुरमुर्ग तो आप लोग देखने गए होंगे, अपने यहाँ चिड़ियाघरों में देखते हैं ना। प्यूमा, प्यूमा और जगुआर दक्षिण अमेरिका का शिकारी जानवर है और ये बंदरों, पेड़ों पर रहने वाले दूसरे जीवों का शिकार करते हैं। और एंडीज पर्वतमाला के ऊंचे भागों में ला, लामा पाया जाता है जो बोझ ढोने के काम आता है। ग्यानको एक प्रकार का जंगली लामा है जो पेंटागोनिया के मरुस्थल में पाया जाता है। गुआनको इस महाद्वीप के बोलीविया राज्य की राजधानी लापाज विश्व की सबसे ऊंचाई पर है और समुद्र तल से अगर आप देखेंगे तीन हजार छह सौ अंठावन मीटर पर स्थित है राजधानी नगर है। ठीक है, लापाज बोलीविया राज्य की राजधानी लापोज या लापाज भी कहते हैं। इस महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर री डी जेनेरो है ब्राजील में। दक्षिणी अमेरिका में गुआना, ब्राजील और पेटागोनिया के पठार भी देखने को मिलेंगे। दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना में विस्तृत घास के मैदान को पंपास कहते हैं और पंपास को अर्जेंटीना का हृदय भी कहते हैं। पंपास को अर्जेंटीना का हृदय भी कहते हैं। पंपास क्षेत्र में पोषक तत्वों से भरपूर अल्फा अल्फा नामक घास भी पाई उगाई जाती है। और दक्षिणी अमेरिका के वनों से रबड़, ट्रेंकोना, चंदन, कार्नोवा इस तरह की कई वस्तुएं प्राप्त होती हैं।
ब्राजील रबड़ के पेड़ का मूल स्थान है। रबड़ के बागानों को ब्राजील में फेजेंडा कहते हैं, फेंजेडा कहते हैं। और दक्षिणी अमेरिका में अर्जेंटीना सर्वाधिक सूरजमुखी के बीज उत्पादित करता है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। गेहूं का चंदाकार पेटी भी अर्जेंटीना में ही आपको देखने को मिलेगी। दक्षिणी अमेरिका में दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक कोको उत्पादक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान आता है। और दक्षिणी अमेरिका का ब्राजील विश्व में सर्वाधिक कॉफी उत्पादित करने वाला देश है। ब्राजील के कहवा के बागों को फजेंडा कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान आता है। दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक मैगजीन उत्पादक देश है। विश्व में इसका तीसरा स्थान आता है। चिली की चुकी चुकी का माता तामा खान दक्षिण अमेरिका के एंडीज पर्वत पर तीन सौ तीन हजार मीटर की ऊंचाई पर है। इसे विश्व का तांबा राजधानी भी कहते हैं हम लोग, चिली। दक्षिणी दक्षिण अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक मैग्नीज उत्पादक करता है और ब्राजील को आप आ मापा खान संसार में मैग्नीज का सबसे बड़ी खान है। इटावीरा ब्राजील का प्रमुख लोहे अयस्क खनन केंद्र है। दक्षिण अमेरिका के सर्वाधिक मक्का उत्पादन देश अर्जेंटीना है और सर्वाधिक कहवा उत्पादक देश ब्राजील है और सर्वाधिक तेल उत्पादक देश वेनेजुएला और कोलंबिया है और सर्वाधिक तांबा उत्पादक देश चिली है। एंडीज एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो एकांकागुआ है। इसकी ऊंचाई अगर आप देखें तो 6960 मीटर है। एंडीज विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला, यह लगभग आप देखेंगे 7200 किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। और एंडीज के उत्तर उत्तर पश्चिम में आटाकामा मरुस्थल है। दक्षिण अमेरिका के मध्यवर्ती भाग में उत्तरी चिली में स्थित अरीका विश्व का शुष्कतम स्थान है। और अर्जेंटीना के विशाल पशु फार्मों को एस्टांसिया और कहा जाता, पशुपालकों को गुआंको कहते हैं यहाँ के। आटाकामा मरुस्थल में नाइट्रेट के भंडार हैं और जहाँ वर्षा ना होना वरदान ही सिद्ध हुआ है। और विश्व में कहवा का कहवा का पात्र ब्राजील है। विश्व में कहवा की मंडी सोफुल पाउलो है। दक्षिण अमेरिका का कहवा निर्माण करने वाला प्रमुख सेंटास पतन है। अर्जेंटीना का प्रमुख कपास उत्पादक चेक चेको का मैदान है। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश पेरू है। कौन सा है? पेरू है। और विश्व का सर्वाधिक सबसे बड़ा मांस निर्यातक देश अर्जेंटीना है। दक्षिण अमेरिका का वह स्थान जहां जाड़ों में वर्षा होती मध्य चिली है। और दक्षिण अमेरिका का उष्ण मरुस्थल पेंटागोनिया है। ब्राजील का सांटोस बंदरगाह कॉफी बंदरगाह के नाम से इसे जानते हैं हम लोग। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक नगरीकृत देश उरुग्वे है। बोलिविया दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा स्थल रुद्ध देश है। इक्वाडोर का गैलापेगोस द्वीप ओलिवर रेडले टर्टल का प्राकृतिक प्रजनन केंद्र है। और दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्रों में समुद्री पक्षियों से प्राप्त खाद्य को गुआनो कहते हैं।
जो फास्फोरस का समृद्ध स्रोत होता है। तो ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में पड़ जाता है। फिर आप बात करेंगे हम लोग किसके बारे में, आप बात कर लेते हैं हम लोग ऑस्ट्रेलिया के बारे में। किसके? ऑस्ट्रेलिया के बारे में। यह सबसे छोटा महाद्वीप है और दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो ये सबसे पहले तो आपको यही याद रखना चाहिए कि सबसे बड़ा कौन सा है? एशिया। और सबसे छोटा कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। और मकर वृत्त इसके मध्य से गुजरती है, इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहते हैं हम लोग। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की खोज ओबेल तस्मान ने ये 1642 और एवं 1644 में की थी। सत्रह सौ अड़सठ में इंग्लैंड से कैप्टन कुक प्रथम बार ऑस्ट्रेलिया गया और सत्रह सौ उन्यासी तक उसने तीन बार ऑस्ट्रेलिया की यात्रा की थी। इसे भी ऑस्ट्रेलिया के खोजकर्ता के रूप में जानते हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे 19वीं शताब्दी के प्रारंभ तक ऑस्ट्रेलिया का संबोधन न्यू इंग्लैंड या new south new south Wales तथा बोटानी था। मैथ्यू फ्लिंडर्स ने सर्वप्रथम इस महाद्वीप की पूरी परिक्रमा जहाज से की थी और उसी ने सर्वप्रथम इसका नाम ऑस्ट्रेलिया रखा था। और इस महाद्वीप में आप देखेंगे 22 देश हैं। ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को आप लोग एबोरजीन्स कहते हैं, जीन्स कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच टोरेस जल संधि है, ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच। ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख पर्वत श्रृंखला ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। इस पर्वत श्रेणी पर महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर फॉसियोस्को, जिसकी ऊंचाई आप देखेंगे 2228 मीटर ऊंचा है। ऑस्ट्रेलिया विश्वविख्यात सोने की खानें कालगुर्ली और को, कोल गार्डी के लिए प्रसिद्ध है। ऑस्ट्रेलिया के विश्व प्रसिद्ध मेरिनो ऊन का प्रमुख उत्पादक देश है और यह विश्व का सर्वाधिक ऊन निर्यातक देश है। और दू, दूसरा आप देखेंगे दूसरा स्थान ऊन निर्यात में दक्षिण अफ्रीका कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्रों पर काम करने वाले मजदूरों को जिकारू कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा रेल मार्ग ऑस्ट्रेलियाई ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेल मार्ग जो पर्थ से सिडनी के मध्य बिछा हुआ है। ठीक है, फिर आप देखेंगे मरे डार्लिंग की घाटी ऑस्ट्रेलिया की सबसे प्रमुख कृषि क्षेत्र है। यह उपजाऊ भूमि रेवी रेविरीना कहलाती है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि ऑस्ट्रेलिया यूरे यूरेनियम के उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया विश्व में तीसरा स्थान है इसका। ऑस्ट्रेलिया विश्व में सर्वाधिक बॉक्साइट उत्खनित करने वाला देश है। वर्षा की कमी के कारण ऑस्ट्रेलिया के मध्यवर्ती निम्न भूमि में अनेक गहरे कुएं खोदे गए और जिनमें अपने अपने आप बड़े वेग से पानी ऊपर निकलता रहता है और ये उत्सुक कूप कहलाते हैं। इन कूपों का विस्तृत क्षेत्र ग्रेट आर्टिजन बेसिन कहलाता है। ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी तट के साथ सात समुद्र में एक प्रवाल भित्ति है जिसे ग्रेट बैरियर रीफ कहते हैं। क्या कहते हैं? Great barrier reef. और इस प्रवाल भित्ति का निर्माण प्रवाल नामक छोटे छोटे जीवों के अस्थि पंजरों के लगातार जमाव से हुआ है।
जस्ता अयस्क उत्पादन उत्पादित करने में ऑस्ट्रेलिया का स्थान विश्व में तीसरा है। ऑस्ट्रेलिया पूर्वी तटीय क्षेत्र में प्रख्यात मूंगे की चट्टानें ग्रेट बैरियर रीफ में स्थित हैं। ऑस्ट्रेलिया विश्व में सर्वाधिक सीसा अयस्क उत्खनित करने वाला देश है। ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी क्षेत्रों का मैदान कारपेंटिया का मैदान कहलाता है और इस महाद्वीप का प्रमुख मरुस्थल है गिब्सन और विक्टोरिया। किसका? ऑस्ट्रेलिया का। ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख गेहूं उत्पादक देश हैं न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को the land of golden fleece और लैंड ऑफ कंगारू प्यासी भूमि का देश के नाम से जाना जाता है। तो इस महाद्वीप के उपनामों को भी याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण दक्षिण पूर्व में स्थित न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन भी कहते हैं। न्यूजीलैंड में एमू और कोकाबर्रा नामक पक्षी पाए जाते हैं। एमू की टांगें लंबी होती हैं, इसे पंख नहीं होते, इस कारण यह खूब तेज दौड़ सकती है और लेकिन उड़ नहीं सकती है। कोकाबर्रा को ला, लाफिंग जैकास भी कहते हैं। प्लेटिपस ऑस्ट्रेलिया का विचित्र जंतु है जो दौड़ता है, जमीन में सुरंग बनाता है और पानी में तैरता है। चारों पैरों वाला यह जीव अंडे भी देता है, चार पैरों वाला है। कुआला ऑस्ट्रेलिया का धानी प्राणी वर्ग का दूसरा प्रमुख जानवर है और कुआला पेड़ों पर रहता है और यूकेलिप्टस की पत्तियां खाता है और यह रात को जागता है और दिन के समय ऊँघता या सोता है। ठीक है। नकल करने में कुशल पक्षी लायर बर्ड ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है या दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्ते के भौंकने, गुजरती हुई कारों के हॉर्न की आवाज की नकल कर लेता है। न्यूजीलैंड के दोनों प्रमुख द्वीप कुक जलसंधि द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं। न्यूजीलैंड की सर्वोच्च चोटी माउंट कुक है। इसकी ऊंचाई देखेंगे तो तीन हजार सात सौ चौबीस मीटर है। यहाँ के मूल निवासी मओ मओ माओरी कुक शिखर को ओरेंगो कहते हैं। कीवी न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है, कीवी। ठीक है, ये आप देखिए कि वैसे पढ़ लिया आप लोगों ने, लेकिन विभिन्न महाद्वीपों के बारे में एक ओवरव्यू ले लीजिए। ये क्या होता है कि इनसे क्वेश्चंस आपका कई बार पूछ लेता है, क्या कर लेता है, पूछ लेता है आपसे। तो ये महाद्वीप हो गए जैसे, ठीक है, ये सबसे बड़ा महाद्वीप, सबसे बड़ा देश कौन सा है इस महाद्वीप में, सबसे छोटा देश हो गया और पर्वत हो गए, ये ऊंचाई हो गई, सबसे लंबी नदी, गहनतम बिंदु, गहरा बिंदु और गहराई इसकी क्या है। देखिए इनसे ऐसा आ जाता है कि सबसे बड़ा इस महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है, सबसे पर्वत कौन सा है, इसकी ऊंचाई क्या है, सबसे निचले स्थान पर क्या है, ठीक है, नदी कौन सी है। तो सबसे पहले महाद्वीप अफ्रीका में चलते हैं। सबसे बड़ा देश अगर देखें तो अल्जीरिया हो गया, छोटा देश मेयोटो हो गया, और माउंट किलिमंजारो पर्वत आपको देखने को मिलेगा जिसकी ऊंचाई है पाँच हजार आठ सौ पंचानवे मीटर, और नील नदी सबसे लंबी नदी है और गहनतम बिंदु या गहराई में असाई झील है, इसकी गहराई एक सौ छप्पन मीटर है। अंटार्कटिका की बात करें तो इसमें बिसन मासिक यहाँ का पर्वत है और इसकी ऊंचाई देखें तो 5140 मीटर है। ओनेक्स यहाँ की झील है जो माफ करिए सबसे लंबी नदी 32 किलोमीटर की है। वेंटल फ्रेंच ट्रेंच यहाँ की गहनतम यानी कि गहराई में है, इसकी अगर गहराई देखें तो दो हज़ार आठ सौ तिरपन मीटर है। एशिया चीन सबसे बड़ा देश है और मालदीव मालदीव सबसे छोटा देश है। माउंट एवरेस्ट यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस। यांगसी, यांगसी क्या है? यहाँ की सबसे लंबी नदी। और डेड सी गहनतम बिंदु हो गया तीन सौ संतानवे मीटर है। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया इसका सबसे बड़ा देश है। नोरू सबसे छोटा है। माउंट कोस-, कोसिस्को इसका पर्वत है और दो हज़ार दो सौ अट्ठाईस मीटर ऊंचा है। और मर्रे यहाँ की सबसे लंबी नदी है और आयर झील यहाँ की गहरी झील है, सबसे गहरा बिंदु सोलह मीटर। यूरोप रूस सबसे बड़ा देश है और वेटिकन सिटी सबसे छोटा देश है इसमें। माउंट एल्बर्स यहाँ का सबसे ब-, पर्वत ऊंचा है, पाँच हज़ार छः सौ बयालीस मीटर है। वोल्गा यहाँ की नदी सबसे लंबी है। कैस्पियन सागर सबसे गहरा बिंदु है, अट्ठाईस मीटर। उत्तरी अमेरिका कनाडा सबसे बड़ा देश है। सेंट पीरे ये छोटा देश है। माउंट मैकेले यहाँ का पर्वत है सबसे ऊंचा, छह हजार एक सौ चौरानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। और मिसोरी इसका क्या हो गया, सबसे लंबी नदी। और डेथ वैली सबसे गहरा बिंदु ये है छियासी मीटर। दक्षिणी अमेरिका ब्राजील सबसे बड़ा देश है। फॉकलैंड सबसे छोटा द्वीप देश। ओजल डेल सेलेडो यहाँ की सब, सबसे ऊंचा पर्वत है, सात हजार चौरासी मीटर। अमेजन यहाँ की सबसे लंबी नदी है। वाल्डस पेनिन यहाँ का गहनतम बिंदु है, गहराई में चालीस मीटर। दो हज़ार इक्कीस में चीन और नेपाल के सा-, साझा आकलन में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई आठ हजार आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव छियासी मीटर बताई गई है। ये भी याद रखिएगा। एशिया महाद्वीप की को सभ्यता का पालना पलना और अफ्रीका महाद्वीप को मानव जाति का पलना भी कहा जाता है। एशिया महाद्वीप को सभ्यता का पलना और अफ्रीका महाद्वीप को मानव जाति का पलना कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका को सा-, सांपों का महाद्वीप और पक्षी, पक्षियों का महाद्वीप भी कहते हैं। किसे? दक्षिणी अमेरिका को। सबसे ज्यादा आप लोग यहाँ क्या देखेंगे? सांप देखेंगे। सांप जानते हो? अब हम लोग बात करते हैं जलमंडल के बारे में। स्थल मंडल में आप लोग देख चुके हैं महाद्वीपों को, अब जलमंडल को भी देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस आते हैं आपकी परीक्षाओं में। तो जो पूरी पृथ्वी है इसके तीन चौथाई भाग पर, लगभग इकहत्तर परसेंट भाग पर जल का विस्तार फैला हुआ है। यानी कि पृथ्वी के इकहत्तर परसेंट भाग पर आप देख रहे हैं जल आपको देखने को मिलेगा। उत्तरी गोलार्ध में अगर आप जाएं तो साठ दशमलव सात परसेंट और दक्षिणी गोलार्ध में आप देखेंगे तो अस्सी दशमलव नौ परसेंट भाग में आपकी महासागरों से ढका हुआ है, पानी से ढका हुआ है।
और पृथ्वी पर उपस्थित जल की कुल मात्रा का संतानवे दशमलव पाँच परसेंट जल महासागरों में है, जो खारा है, जिसे हम लोग उपयोग नहीं कर सकते हैं। और इसीलिए देखते हैं कि पानी की कमी हर क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी। अगर महासागरों का जल उपयोग कर पाते हैं तो हमारे पास बहुत जल होता। जल राशि का मात्र 2.5 भाग में ही स्वच्छ जल या मीठा जल है, यानी कि 2.5% भाग में। धरातल पर गिरने वाले जल का लगभग उनसठ परसेंट भाग महासागरों और अन्य स्थानों से बाष्पीकरण के द्वारा वायुमंडल में चला जाता है और शेष भाग धरातल पर बहता है और कुछ भूमि में रिस जाता है और कुछ हिमनद का रूप ले लेता है। तो एक परसेंट से कम भी आप देखेंगे हमारे यूज के लिए, पानी पीने के लिए उपलब्ध रहता है। महासागरीय जल दो महत्वपूर्ण गुण है, एक तो तापमान, एक लवणता। जलमंडल की अगर बात करें तो वह बड़ा भाग जिसकी कुल कोई निश्चित सीमा ना हो महासागर कहलाता है। ठीक है, जलमंडल का वह बड़ा भाग जिसकी कोई निश्चित सीमा ना हो महासागर कहते हैं उसे। भूगोलविदों ने पृथ्वी के महासागर, महासागरीय भाग को चार महासागरों में, महानगरों में विभाजित किया है। इसमें प्रशांत महासागर हो गया, अटलांटिक, हिंद, आर्के, आर्कटिक महासागर हो गया। इनको याद रखिएगा। सबसे बड़ा प्रशांत महासागर है। देखिए, जो जितना बड़ा होता है उतना ही शांत होता है, आप सभी जानते हैं। प्रशांत महासागर उसकी परिभाषा एक तरह से देता है। महासागरों की अगर हम लोग गहराई की बात करें तो 3800 मीटर और स्थल की ऊंचाई इसकी 840 मीटर आपको देखने को मिलेगा। स्थल की ऊंचाई तथा महासागरों की गहराई को उच्च ताप, उच्च तामितीय वक्र द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। समुद्र की बात करें तो जलमंडल का वह बड़ा भाग जो तीन तरफ से जल से घिरा होता है, एक तरफ से महासागर से मिला होता है, इसे आप लोग समुद्र कह देते हैं। ठीक है, खाड़ी भी आप लोग सुनते होंगे। तो खाड़ी समुद्र का स्थलीय भाग होता है जो प्रवेश कर जाने पर जो जल का क्षेत्र बनता है उसे खाड़ी कहते हैं। बे, इसको दो किनारा स्थलों से घिरा होता है, एक तरफ टापुओं का समूह होता है और दूसरे तरफ मुहाना का समुद्र से मिला होता है। सामान्यतः अगर महासागरीय जल के तापमान की बात करें तो लगभग 5 डिग्री सेंटीग्रेड से 33 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहता है। और महासागरीय जल की सतह का औसत दैनिक तापमांतर अगर तापांतर देखें तो नगण्य होता है, लगभग 1 डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ विश्व के 10 सबसे बड़े तटीय सीमा वाले देश हैं। ये देश हो गए, इनकी लंबाई। कनाडा ये 2 लाख आप देखेंगे 2080 किलोमीटर, नॉर्वे अंठावन हजार एक सौ तैंतीस किलोमीटर लंबाई इसकी, इंडोनेशिया चौवन दशमलव माफ करिए चौवन हजार सात सौ बीस किलोमीटर, रूस सैंतीस हजार छह सौ तिरपन किलोमीटर, फिलीपींस छत्तीस हजार दो सौ नवासी किलोमीटर, जापान उनतीस हजार सात सौ इक्यावन किलोमीटर, ऑस्ट्रेलिया पच्चीस हजार सात सौ साठ किलोमीटर, यूएसए उन्नीस हजार नौ सौ चौबीस किलोमीटर, अंटार्कटिक सत्रह हजार नौ सौ अड़सठ किलोमीटर, न्यूजीलैंड पंद्रह हजार एक सौ चौंतीस किलोमीटर और चीन चीन आप देखेंगे कितना, चौदह हजार पाँच सौ किलोमीटर और पचहत्तर सौ किलोमीटर यानी कि सात हजार पाँच सौ किलोमीटर तटीय रेखा लंबाई के साथ भारत आपका विश्व में सोलहवें स्थान पर आता है। हमारा नंबर सोलहवें स्थान पर है, ठीक है। महासागरीय जल का उच्चतम वार्षिक तापांतर अगस्त में और न्यूनतम वार्षिक तापांतर फरवरी में आप देखने को मिलता है। आकार में अंतर के कारण अटलांटिक महासागर में वार्षिक तापांतर प्रशांत महासागर की अपेक्षा अधिक रहता है और उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में तापांतर अधिक रहता है। उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में आप देखेंगे अधिक तापांतर रहता है। और विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप महाद्वीपीय सेल्फ आर्कटिक महासागर का साइबेरियन सेल्फ है, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण गर्तें भी हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। जैसे मैरियाना गर्त सबसे गहरी है, ग्यारह हजार बाईस मीटर, ये प्रशांत महासागर में आपको देखने को मिलेगा। टोंगा नौ हजार मीटर, ये प्रशांत महासागर में। मिंडनाओ ये दस हजार पाँच सौ, ये प्रशांत महासागर में। प्यूर्टो रिको ये आठ हजार तीन सौ बानवे मीटर है और अटलांटिक महासागर में पश्चिमी द्वीप समूह में। रोमेसे रोमेसे ये सात हजार दो सौ चौवन मीटर दक्षिणी अटलांटिक महासागर में। सुंडा ये आठ हजार एक सौ बावन मीटर ये पूर्वी हिंद महासागर में जावा द्वीप पर। वर्तमान में लगभग आप देखेंगे संतावन गर्तों को खोजा गया, जिसमें बत्तीस प्रशांत महासागर में, उनतीस आपकी उन्नीस आपकी अटलांटिक महासागर में, छह आपकी हिंद महासागर में, सबसे ज्यादा प्रशांत महासागर में देखने को मिलेगी। कहाँ देखने को मिलेगी? प्रशांत महासागर में। तो ये भी याद रखिएगा। महाद्वीपीय शेल्फों पर लंबे समय तक प्राप्त स्थूल तलछटी अवसाद जीवाश्म ईंधनों के स्रोत बनते हैं। और महाद्वीपीय शेल्फ प्रत्येक महाद्वीप का विस्तृत सीमांत होता है जो अपेक्षाकृत उथले समुद्रों तथा खाड़ियों से घिरा होता है। शेल्फ पर अत्यंत तीव्र ढाल पर समाप्त होता है। इसकी औसत तीव्रता आप देखेंगे एक डिग्री या उससे कम होती है। और महाद्वीपीय ढाल की, की, की औसत गहराई अगर देखें तो 200 मीटर से 3000 मीटर के बीच होती है। लवणता की प्रति हजार में व्यक्त किया जाता है। समुद्री जल की औसत लवणता अगर देखें तो पैंतीस हजार प्रति हजार है, ठीक है। और चौबीस दशमलव सात की, की लवणता आप देखेंगे कि लवणता खारे जल को सीमांकित करने का उच्च सीमा माना गया है हजार में, ठीक है। ये विश्व में दस सबसे बड़े जल क्षेत्रफल वाले देश है, जैसे कनाडा हो गया, ये आठ लाख इक्यानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, रूस सात लाख बीस हजार पाँच सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर, यूएसए चार लाख सत्तर हजार एक सौ इकतीस वर्ग किलोमीटर, भारत तीन लाख चौदह हजार सत्तर वर्ग किलोमीटर, चीन एक लाख सैंतीस हजार साठ वर्ग किलोमीटर, ईरान ईरान कितना? एक लाख सोलह हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। इथोपिया एक लाख चार हजार तीन सौ किलोमीटर वर्ग किलोमीटर में। कोलंबिया एक लाख दो हजार दस वर्ग किलोमीटर। इंडोनेशिया तिरानवे हजार वर्ग किलोमीटर। कांगो सतहत्तर हजार आठ सौ दस किलो वर्ग किलोमीटर। इसके कुल क्षेत्रफल का आप देखेंगे नौ आठ दशमलव नौ भाग जल है। और यहाँ किसी देश में स्थित सभी प्रकार को जल भाग को जोड़ा गया तो उस जैसे उस देश में स्थित नदी, झरना, झील, तालाब, इन सबको जोड़कर बताया जा रहा है। और समान खारेपन वाले स्थानों को मिलाने वाली जो रेखा होती है ना, इसे समलवण रेखा कहते हैं, ठीक है। और 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 10 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य सबसे अधिक लवणता आपको देखने को मिलेगी। तुर्की की वान झील की लवणता सबसे अधिक है 330, और दूसरा मृत सागर में आप देखेंगे 238। लवणता साधारण गहराई के साथ बढ़ती है और एक स्पष्ट क्षेत्र जैसे हेलो क्लाइन कहा जाता है, यह तीव्रता से बढ़ती है। समुद्री जल की बढ़ती लवणता उसके घनत्व को बढ़ाती है। उच्च लवणता वाला समुद्र जल प्रायः कम लवणता वाले जल के नीचे बैठ जाता है। और भूमध्य सागर को लवणता उच्च बाष्पीकरण के कारण अधिक है भूमध्य सागर में। गाई ओट, सपाट शीश वाले समुद्री पर्वतों को गाई ओट कहते हैं हम लोग। प्रशांत महासागर में गुआम द्वीप के समीप स्थित मैरियाना गर्त सबसे गहरा गर्त है। इसकी गहराई अगर आप देखें तो 11 किलोमीटर लगभग, यानी कि 11,022 मीटर है। इसे चैलेंजर गर्त के नाम से भी आप लोग जानते हैं, चैलेंजर गर्त के नाम से। सोल के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। जलमग्न उत्थान का वह भाग जहां जल की गहराई छिछली होती है सोल कहलाता है। यह प्रवाल से बना नहीं होता है। ग्रेट बैरियर रीफ यह ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड के समीप संसार का सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। प्रशांत महासागर में सागर में देखने को मिलेगा। प्रशांत महासागर यह संलग्न समुद्र के साथ धरातल का एक तीसरा भाग ढकता है। और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो कितना है, सोलह लाख सोलह करोड़ संतावन लाख तेईस हजार सात सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और इसकी आकृति देखेंगे तो त्रिभुजाकार, क्षेत्रफल आप देखेंगे तो समुद्र स्थल के क्षेत्रफल से भी अधिक है। जितने में आप लोग रह रहे हैं ना, पूरी पृथ्वी है ना, पृथ्वी पर जितना स्थल मंडल है, रहने योग्य भूमि है, उससे कई अब देखिए उससे भी अधिक है। किसका? प्रशांत महासागर का। इसके शीर्ष बे, शीर्ष बेरिंग जलडमरू पर और आधार अंटार्कटिक महाद्वीप पर है। भूमध्य रेखा पर इसकी लंबाई देखेंगे तो सोलह हजार किलोमीटर से भी अधिक है। और इसके पश्चिम में एशिया तथा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, पूरब में आप देखेंगे उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका, और दक्षिण में आप देखें तो अंटार्कटिक महाद्वीप है। प्रवाल भित्तियां प्रशांत महासागर की प्रमुख विशेषता है। इस विशाल महासागर में कुल मिलाकर 2000 से अधिक द्वीप है। और प्रशांत महासागर का अधिकांश तटवर्ती सागर पश्चिमी भाग है। इसमें बेरिंग सागर, अखोटस्क सागर, जापान सागर, पीत सागर, पूर्वी चीन सागर, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। पूर्व की ओर केवल कैलिफोर्निया की खाड़ी ही प्रसिद्ध है। इसमें बेसिन की औसत लग गहराई आप देखेंगे तिहत्तर सौ मीटर है, सात हजार तीन सौ मीटर।
वायुमंडल का सामान्य परिसंचरण, उसका महासागरों का पर प्रभाव क्या पड़ता है? तो वायुमंडल के सामान्य परिसंचरण के संदर्भ में प्रशांत महासागर का गर्म या ठंडा होना अत्यधिक महत्वपूर्ण है। यह मध्य प्रशांत महासागर की गर्म जलधाराएं दक्षिण अमेरिका के तट की ओर प्रभावित होती हैं और पेरू की ठंडी जलधाराओं का स्थान ले लेती हैं। पेरू के तट पर इन गर्म धाराओं की उपस्थिति एल नीनो कहलाती है और एल नीनो घटना का मध्य प्रशांत महासागर और ऑस्ट्रेलिया के वायुदाब परिवर्तन से गहरा संबंध रहता है। प्रशांत महासागर वायु दाब में यह परिवर्तन दक्षिणी दोलन कहलाता है। इन दोनों दक्षिणी दोलन बदलाव व एल नीनो की संयुक्त घटना को हम लोग इंसो कहते हैं, ई एन एस ओ के नाम से जानते हैं। और जिस जिन वर्षों में इंसो की शक्तिशाली होता है, विश्व में बृहत्तम मौसम संबंधी भिन्नताएं देखी जाती हैं। और दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी शुष्क तट पर भारी वर्षा होती है। ऑस्ट्रेलिया और कभी-कभी भारत अकालग्रस्त होते हैं और चीन में बाढ़ आती है। इन घटनाओं का के ध्यानपूर्वक आकलन से संसार के अन्य भागों की मौसम संबंधी भविष्यवाणी के रूप में इनका प्रयोग किया जा सकता है। एक आप लोगों ने अटलांटिक महासागर के बारे में भी पढ़ लीजिए। यह संपूर्ण संसार का छठा भाग है और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो आठ करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जो प्रशांत महासागर से, से, सागर से लगभग आधा है और संसार के क्षेत्रफल का लगभग सोलह परसेंट घेरे हुए है। इसकी आकृति अंग्रेजी के एस आकार से मिलती जुलती है, ये भी याद रखेगी। किसकी? अटलांटिक महासागर की। इसके पश्चिम में दोनों अमेरिका और पूर्व में आप देखेंगे यूरोप और अफ्रीका, दक्षिण में अंटार्कटिक आपको देखने को मिलेगा। उत्तर में ग्रीनलैंड, हडसन की खाड़ी, बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर मग्न तट पर स्थित हैं। और इस महासागर की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मध्य अटलांटिक कटक है और यह उत्तर में आइसलैंड से दक्षिण में बोवेट द्वीप तक लगभग आप देखिए चौदह हजार किलोमीटर लंबा और चार हजार मीटर ऊंचा है। यह एक जलमग्न कटक है जो कि इसे इसको अनेक चोटियों जल के से ऊपर उठकर छोटे छोटे द्वीपों का धारण कर लेती हैं। और अजोर्स का पाइको द्वीप और केप वर्दे द्वीप इसके प्रमुख उदाहरण हैं। सबसे तीखी चोटी तीखी चोटी भूमध्य रेखा के निकट सेंट पोल नामक द्वीप समूह की है। और दक्षिणी अटलांटिक महासागर में बरमूडा प्रवाल द्वीप, असेंशन, टेस्टा दी कान्हा, सेंट हेलेना, गुआ और बोबेट द्वीप ज्वालामुखी द्वीप है ये। यह महासागर पचपन डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास अधिक चौड़ा हो जाता है और जहां इसे टेलीग्राफिक पठार के नाम से पुकारा जाता है। भूमध्य रेखा के निकट रोमांस गंभीर इसे दो भागों में बांटता है, उत्तरी भाग डॉल्फिन श्रेणी और दक्षिणी भाग को चैलेंजर कटक के रूप में। अटलांटिक महासागर के तटीय के तटों के साथ बेफिन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, उत्तरी सागर, बाल्टिक सागर, मैक्सिको की खाड़ी, भूमध्य सागर, कैरिबियन सागर महत्वपूर्ण सागर हैं। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत कटी फटी है, इसके कारण इसकी तटरेखा की लंबाई प्रशांत और हिंद महासागर की तट की रेखा की कुल लंबाई से अधिक है और कटी फटी तटरेखा पर बहुत अच्छे बंदरगाह होते हैं।
और व्यापार के दृष्टिकोण से अगर आप देखें तो अटलांटिक महासागर संसार के सबसे अधिक व्यस्त महासागर है। अब आता है हिंद महासागर। इसके उत्तर में आप देखेंगे एशिया महाद्वीप और दक्षिण में आपको अंटार्कटिक महाद्वीप और पूर्व में आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और पश्चिम में अफ्रीका महाद्वीप देखने को मिलेगा। यह एक अर्ध महासागर है। इसका कुल क्षेत्रफल अगर आप देखें तो सात करोड़ चौंतीस लाख पच्चीस हजार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यह एक तरफ आप देखेंगे प्रशांत महासागर से और दूसरी तरफ आप देखेंगे अटलांटिक महासागर से मिला है। कर्क रेखा इस महासागर की उत्तरी सीमा बनाती है और इसमें भारत के दक्षिण पश्चिमी तट के समीप लक्षद्वीप और मालदीव प्रवाल द्वीपों के उदाहरण है। मॉरिशस और रियूनियन द्वीप ज्वालामुखी प्रक्रिया से संपन्न द्वीप है। इस महासागर का सबसे बड़ा द्वीप अगर आपसे पूछे तो मेडागास्कर। मेडागास्कर क्या है? ये मेडागास्कर है और मेडागास्कर के पूर्व में आप देखेंगे मॉरिशस द्वीप है। इस महासागर महासागर में वास्तविक तटवर्ती सागर सागर दो ही है, ये लाल सागर और फारस की खाड़ी। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी की गणना भी सागरों में ही की जाती है, लेकिन ये हिंद महासागर के उत्तरी विस्तार में आते हैं। डियागो गर, गर्सिया द्वीप इसी महासागर में है। फिर आपका आर्कटिक महासागर आ जाता है। यह उत्तरी ध्रुव के चारों ओर है और यह आर्कटिक आर्कटिक वृत्त के अंदर है। वास्तव में यह अटलांटिक महासागर का उत्तरी विस्तार है और यह बेरिंग जल संधि नामक उथले समुद्र के सक्रिय भाग द्वारा प्रशांत महासागर से जुड़ा हुआ है। यह यूरोप, एशिया, उत्तरी अमेरिका के उत्तरी तटों से घिरा हुआ है। इसका अधिकांश भाग वर्ष वर्ष भर हिम की मोटी परतों से ढका रहता है। सैली बीच सागर इसी सागर में आपको देखने को मिलेगा। महासागरों में सबसे बड़ा प्रशांत महासागर है और सबसे छोटा आर्कटिक महासागर है। ये सभी याद रखिएगा। अब बात आती है महासागरीय जलधाराओं की, ये भी जरूरी है, इन्हें भी पढ़ लेना चाहिए। तो महासागरीय जलधाराओं की अगर बात करें तो एक निश्चित दिशा में बहुत अधिक दूरी तक महासागरीय जल की एक विशाल जल राशि के प्रवाह को महासागरीय जल प्रवाह कहते हैं। महासागरीय जलधाराएं कहते हैं हम लोग इसे, ठीक है। और गर्म, इसमें दो तरह की धाराएं होती है, एक तो गर्म जलधारा हो गई, एक आपकी ठंडी जलधारा हो गई। जैसे गर्म जलधारा की बात करें तो निम्न अक्षांशों में उष्ण कटिबंधों से उच्च समशीतोष्ण और उप ध्रुवीय कटिबंधों की ओर बहने वाली जलधाराओं को गर्म जलधारा कहते हैं। ये प्रायः भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर चलती है और इनके जल का तापमान मार्ग में आने वाले जल के तापमान से अधिक होता है और ये धाराएँ जिन क्षेत्रों में चलती हैं वहां का तापमान बढ़ जाता है। ठंडी जलधाराओं की बात करें तो उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांशों की ओर बहती हैं और इन्हें ठंडी जलधारा कहते हैं। ये प्रायः ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर चलती हैं और इनके जल का तापमान रास्ते के में आने वाले जल के तापमान से कम होता है और ये धाराएँ जिन क्षेत्रों में चलती हैं वहां तापमान घटा देती हैं। उत्तरी गोलार्ध की जलधाराएँ अपनी दाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध की अगर जलधाराओं की बात करें तो अपनी बाईं ओर प्रभावित होती हैं और यह कोरियोलस बल के प्रभाव से होता है।
फिर आप देखेंगे महासागरीय जलधाराओं के संचरण के सामान्य व्यवस्था का एकमात्र प्रसिद्ध अपवाद हिंद महासागर के उत्तरी भाग में पाया जाता है। इस भाग में धाराओं के प्रवाह की दिशा मानसूनी पवनों की दिशा के साथ बदल जाती है। गर्म जलधाराएं ठंडे सागरों की ओर और ठंडी जलधाराएं गर्म सागरों की ओर बदल जाती हैं। ये देखिए प्रशांत महासागर की जलधाराएं, ठंडी जलधाराओं को याद रखिए और गर्म को रखिए, इनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है। क्यूराइल विश्वतीय विषुवत रेखीय जलधारा, कैलिफोर्निया की जलधारा, हम्बोल्ट और पेरुवियन की जलधारा, अंटार्कटिका की जलधारा, ये सभी ठंडी जलधारा है। गर्म जलधाराओं की बात करें तो उत्तर विषुवत रेखीय जलधारा, क्यूरोसियो की जलधारा, उत्तरी प्रशांत जल प्रवाह, अलास्का की जलधारा, एल नीलो जलधारा, सुषमा की जलधारा, दक्षिण विषुवतीय रेखीय जलधारा, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा, विषुवत रेखीय विपरीत विषुवत रेखीय जलधारा। फिर आप देखेंगे अटलांटिक महासागर की जलधारा, इसमें आप देखेंगे लिब्राडोर की जलधारा हो गई, बेंगुएला की जलधारा हो गई, कनारी जलधारा, पूर्वी ग्रीनलैंड की जलधारा, अंटार्कटिका की जलधारा और फॉकलैंड की जलधारा। और इसमें गर्म जलधाराएं देखते हैं तो उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा, गल्फ स्ट्रीम जलधारा, फ्लोरिडा जलधारा, दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा, ब्राजील जलधारा, विपरीत विषुवत रेखीय ग्रीन जलधारा, इरमिंजर की जलधारा, ये सभी आप देखेंगे गर्म धाराएं हो गई अटलांटिक महासागर की। और हिंद महासागर के में अगर आप देखें तो ठंडी जलधारा में पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा और गर्म धाराओं में देखें तो दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा, मोजाम्बिक की जलधारा, अगुलहास की जलधारा। हिंद महासागर की ग्रीष्मकालीन मानसून की जलधारा गर्म और परिवर्तनशील जलधारा है और शीतकालीन मानसून प्रवाह ठंडी एवं परिवर्तनशील जलधारा है। सारगेसो सागर के बारे में आप लोग पढ़े हैं? तो सारगेसो सागर के बारे में अगर हम बात की जाए तो इसमें आप लोग देखेंगे कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 35 डिग्री से 65 डिग्री, माफ करिए 75 डिग्री पश्चिमी देशांतर को मध्य के मध्य चारों ओर प्रभावित होने वाली जलधाराओं के मध्य स्थित शांत और स्थिर जल के क्षेत्र को आप लोग सारगैसो सागर के नाम से जानते हैं। यह गल्फ स्ट्रीम, कनारी और उत्तरी विषुवत विषुवतीय धाराओं के बीच चक के बीच स्थित शांत जल क्षेत्र होता है। इसके तट पर मोटी समुद्री घास तैरती है। इस घास को आप लोग पुर्तगाली भाषा में सारगैसम कहते हैं और जिसके नाम पर ही इसका नाम सारगैसो सागर रखा गया। सारगैसम जड़विहीन घास है। सारगैसो सागर का क्षेत्रफल आप देखेंगे ग्यारह हजार वर्ग किलोमीटर में है। यह अटलांटिक अटलांटिक की सर्व, सर्वाधिक लवणता तीस और औसत वार्षिक तापमान छब्बीस डिग्री सेंटीग्रेड आपको देखने को मिलेगा। सारगेसो सागर को सर्वप्रथम स्पेन के नागरिकों ने देखा था। कहाँ के? स्पेन के। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
सारगेसो सागर सागर को महाद्वीप महासागरीय मरुस्थल के रूप में पहचाना जाता है। न्यू फाउंडलैंड के समीप ही गल्फ स्ट्रीम और लिब्राडोल जलधारा मिलती है। न्यू फाउंडलैंड पर ही समुद्री मछली पकड़ने का प्रसिद्ध स्थान ग्रैंड Bank उत्तरी अटलांटिक महासागर में देखने को मिलेगा। गर्म और ठंडी जलधारा जहां मिलती है वहां प्लैंकटन नामक घास मिलती है जो मछलियों का मुख्य आहार है और जिससे उन उस स्थान पर मत्स्य उद्योग अत्यधिक विकसित हुआ है। डॉगर Bank, उत्तरी सागर यूरोप और ग्रैंड Bank एवं जॉर्ज Bank आदि मत्स्य क्षेत्रों की उपस्थिति के ऐसे क्षेत्रों में विद्यमान है। जापान के निकट क्यूरोसियो की गर्म धारा और ओयोसियो की ठंडी जलधारा के मिलने से वहां घना कुहासा छाया रहता है। महासागरीय महासागरों के पश्चिमी भाग पश्चिमी भाग में विषुवत रेखा के समीप उत्तर और दक्षिण विषुवत रेखीय धाराओं के अभिसरण के कारण इतनी इतनी अधिक मात्रा में जलराशि एकत्रित हो जाती है कि पश्चिम से पूर्व की ओर सामान्य ढाल बन जाती है। फलस्वरूप कितनी विषुवत रेखीय धारा प्रभावित होने लगती है। ला नीना के बारे में सुना होगा, एक शीतल जलधारा है जिसकी उत्पत्ति पेरू के तटवर्ती क्षेत्रों में होती है। वह एल नीनो एक गर्म जलधारा है और जिसमें उत्पत्ति पेरू के तट पर समांतर उत्तर से दक्षिण की ओर होती है। ला नीना का प्रभाव क्षेत्र एल नीनो की तरह प्रशांत क्षेत्र की विशेष रूप से पेरू के तटीय क्षेत्र होता है। यह कभी भी हिंद महासागरीय क्षेत्रों में प्रवेश नहीं करती, किंतु इन दोनों का प्रभाव वैश्विक होता है, पूरे विश्व पर पड़ता है। जिस वर्ष लालीना का जलधारा की गहनता होती है उस वर्ष भारतीय मानसून ज्यादा तीव्र रहता है। वहीं एल नीनो भारतीय मानसून को नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है। फिर ज्वार भाटा के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। ज्वार भाटा चंद्रमा और सूर्य की आकर्षण शक्तियां होती ना, इसके कारण सागरीय जल की ऊपर उठने और नीचे गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं। सागरीय जल के ऊपर उठकर आगे बढ़ने को आप लोग ज्वार के नाम से जानते हैं और सागरीय जल के नीचे गिर के पीछे लौटने को क्या कहते हैं, भाटा कहते हैं। और महासागरों और समुद्रों के में ज्वार भाटा भाटा के लिए उत्तराधिक कारक की बात करें तो सूर्य का गुरुत्वीय बल, चंद्रमा का गुरुत्वीय बल, पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल, इसके कारण इसके क्या रहते हैं, इसके लिए जिम्मेदार रहते हैं, उत्तरदायी रहते हैं। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और इसमें आप देखेंगे चंद्रमा का ज्वार उत्पादक थल बल सूर्य की अपेक्षा दुगना होता है। किसका? चंद्रमा का, क्योंकि यह सूर्य की तुलना में पृथ्वी के अधिक निकट रहता है। अमावस्या और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी एक सीध में होते हैं और इस दिन उच्च ज्वार उत्पन्न होते हैं, यानी कि महीने में दो बार उच्च ज्वार आते हैं। दोनों पक्षों की सप्तमी और अष्टमी को सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के केंद्र पर समकोण होते हैं। इस स्थिति में सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण बल एक दूसरे को संतुलित करने के प्रयास में प्रभावहीन हो जाते हैं और इस दिन आप देखेंगे निम्न ज्वार आते हैं। सामान्यतः बेहद ज्वार और निम्न ज्वार के बीच सात दिन का अंतर रहता है। पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन बारह घंटे छब्बीस मिनट के बाद ज्वार आता है। ज्वार के छह घंटा तेरह मिनट बाद भाटा आता है। ठीक है, ज्वार प्रतिदिन दो बार आता है, एक चंद्रमा, एक बार चंद्रमा के आकर्षण से और दूसरी बार आप देखेंगे अपकेंद्रीय बल के कारण।
सामान्यतः ज्वार प्रतिदिन दो बार आता है, किंतु इंग्लैंड के दक्षिणी तट पर आप देखेंगे साउथैम्पटन में तो ज्वार प्रतिदिन चार बार आता है। यहाँ दो बार तो आप देखेंगे ज्वार इंग्लिश चैनल से होकर और दो बार उत्तरी महासागर से होकर विभिन्न अंतरालों पर पहुंचते हैं। और विश्व का सबसे ऊंचा अगर ज्वार भाटा पूछे तो कनाडा के नवा नोवा स्कोशिया में स्थित फंडी की खाड़ी में आता है। ज्वारीय उभार की ऊंचाई पंद्रह से आप देखेंगे सोलह मीटर के बीच रहती है, क्योंकि यहाँ दो उच्च ज्वार और दो निम्न ज्वार प्रतिदिन आते हैं। क्या आते हैं? प्रतिदिन आते हैं। तो ये जल की कहानी खत्म हो गई आपकी। जो आप लोग वायुमंडल देखते हैं ना, अब हम लोग इस पर बात कर लेते हैं, क्योंकि आपकी परीक्षाओं में इससे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो पृथ्वी के चारों ओर से घिरे हुए वायु के विस्तृत फैलाव को हम लोग वायुमंडल कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं। और वायुमंडल की ऊपरी परत ऊपरी परत के अध्ययन को वायु विज्ञान कहते हैं और निचली परत जो होती है ना, इसके अध्ययन को हम लोग ऋतु विज्ञान कहते हैं। और वायु पृथ्वी के द्रव्यमान की अभिन्न भाग है और इनके कुल द्रव्यमान का निन्यानवे परसेंट पृथ्वी की सतह से बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक आप लोग देखते हैं। और वायुमंडल में पाए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण गैस भी हैं, इनसे भी क्वेश्चन आ जाता है। तो सबसे पहला आप देखेंगे कि इसमें नाइट्रोजन अठहत्तर दशमलव आठ परसेंट आठ परसेंट के आसपास रहती है। ऑक्सीजन की बात करें तो बीस दशमलव पंचानवे परसेंट, वहीं आर्गन की बात करें तो जीरो दशमलव तिरानवे परसेंट, सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो जीरो दशमलव जीरो तीन छः परसेंट, नियॉन जीरो दशमलव जीरो जीरो दो परसेंट, हीलियम इसमें जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच परसेंट, कैप्टॉन इसमें आप देखेंगे जीरो दशमलव जीरो जीरो एक परसेंट, जीनन जेनन ये आप देखेंगे जीरो दशमलव zero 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 nine percent, hydrogen की बात करें तो जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच परसेंट। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम नाइट्रोजन की बात करें तो इस गैस का प्रतिशत मात्रा सभी गैसों से अधिक है और नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही वायु दाब, पवनों की शक्ति और प्रकाश के परावर्तन का आभास होता है। और इस गैस का कोई रंग, गंध और स्वाद नहीं होता है। किसका? नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन का सबसे बड़ा लाभ यह है कि बस, यह वस्तुओं को तेजी से जलने से बचाती है और यह वायुमंडल में नाइट्रोजन ना होती तो आग पर नियंत्रण रख पाना बहुत कठिन होता। और नाइट्रोजन से पेड़ पौधों में प्रोटीनों का निर्माण होता है जो भोजन का मुख्य अंग होते हैं इनके। और यह गैस वायुमंडल में 128 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है।
कितना? 128 किलोमीटर। फिर आप देखते हैं कि ऑक्सीजन का नंबर आता है। यह अन्य पदार्थों के साथ मिलकर जलने का कार्य करती है। ऑक्सीजन के अभाव में हम ईंधन नहीं जला सकते हैं। तो आप समझिए कि अगर नाइट्रोजन ना होती तो हम लोग आग पर काबू ना पा पाते, और ऑक्सीजन ना होती तो हम लोग कोई चीज़ को जला भी ना पाते। और आप देखिए कि आप लोग किसी बंद बिल्कुल कमरा ले लीजिए, या आपने देखा होगा कि बिल्कुल आप एक तरह से कोई कांच लीजिए, उसमें आपने देखा होगा कि जब अगर किसी चीज़ को आप जलाते हैं तो वो जलती नहीं है। और यह ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। यह गैस वायुमंडल की अगर चौंसठ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है, परंतु 16 किलोमीटर से ऊपर जाकर इसकी मात्रा बहुत कम हो जाती है और 120 किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा नगण्य हो जाती है। ठीक है, फिर आप देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया। यह सबसे भारी गैस है और इस कारण यह सबसे निचली परत में मिलती है और इसका अधिकांश विस्तार 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। यह गैस सूर्य से आने वाले विकिरण के लिए परागम और पृथ्वी से परावर्तित होने वाले विकिरण के लिए अपरागम है और यह कांच का घर या पौधा घर प्रभाव के उत्तरदायी के लिए उत्तरदायी है और वायुमंडल की निचली परत को गर्म रखती है। दूसरी गैसों के आयतन वायुमंडल में स्थिर हैं, जबकि पिछले कुछ दशकों में मुख्यतः जीवाश्म ईंधन को जलाए जाने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड के आयतन में लगातार वृद्धि हो रही है और ये हमारे लिए चिंता का कारण भी रहता है। भूपृष्ठ में परावर्तित अवरक्त विकिरण के अवशोषण द्वारा भूवायुमंडल के तापमान में वृद्धि की प्रक्रिया को ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। फिर आप देखेंगे ओजोन, यह गैस ऑक्सीजन का ही एक विशेष रूप है और यह वायुमंडल में अधिक ऊंचाइयों पर भी पर ही अति न्यून मात्रा में मिलती है और यह सूर्य से आने वाली तेज पराबैंगनी विकिरण के कुछ अंश को अवशोषित कर लेती है। यह 10 से आप देखेंगे 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक केंद्रित है और वायुमंडल में ओजोन गैस की मात्रा में कमी होने से सूर्य की पराबैंगनी किरणें अधिक मात्रा में पृथ्वी पर पहुंचती हैं और कैंसर जैसी भयानक बीमारियां फैला देती हैं। तो ओजोन आप देखते हैं, ओजोन क्षरण की बात होती है तो हमारे लिए ये भी चिंता का कारण बन जाता है, क्योंकि सूर्य से आप देखिए जो पराबैंगनी किरणें रहती हैं जो एक तरह से हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा जा सकती हैं, उनको रोकने का काम करती हैं। अगर हम जलवाष्प की बात करें तो वायुमंडल में जलवाष्प सबसे अधिक परिवर्तनशील और असमान वितरण वाली गैस है और यह ऊंचाई के साथ घटती जाती है और 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही पाई जाती है। वायुमंडल के संपूर्ण जलवाष्प का 90% भाग 8 किलोमीटर की ऊंचाई तक सीमित है और इसमें सघन होने के कारण बादल, वर्षा, कोहरा, ओस, तुषार, हिम आदि का निर्माण होता है और विभिन्न प्रकार के तूफानों को जलवाष्प से ही ऊर्जा प्राप्त होती है और जलवाष्प सूर्य से आने वाले सूर्य ताप के कुछ भाग को अवशोषित कर लेता है और पृथ्वी द्वारा विकिरण ऊष्मा को संजोए रखता है और इस प्रकार यह एक कंबल का काम करता है जिससे पृथ्वी ना तो अत्यधिक गर्म और ना ही अत्यधिक ठंडी हो सकती है। और जलवाष्प के सघन से वृष्टि होती है और वायुमंडल की स्थिरता भी जलवाष्प को नियंत्रित करता है। पृथ्वी के ताप को बनाए रखने के लिए CO2 और जलवाष्प उत्तरदायी है, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प। जलवाष्प के अलावा आप देखेंगे सूर्याताप।
सूर्यातप और सौर विकिरण का अवशोषण ऑक्सीजन, ओजोन और कार्बन डाइऑक्साइड गैसें करती हैं। फिर आप धूल कण के बारे में भी सुना होगा। धूल कण फिर आप वायुमंडल के निचले भाग में मौजूद होते हैं, फिर भी संवहनीय वायु प्रवाह इन्हें काफी ऊंचाई तक ले जाता है। और धूल कण के स्रोत समुद्री नमक, महीन मिट्टी, धुएं का कालीमा, राख, पराग, धूल, उल्काओं के टूटे हुए कण हो गए। धूल कणों का सबसे अधिक जमाव उपोष्ण और शीतोष्ण प्रदेशों में सूखी हवा के कारण होता है। धूल और नमक के कण आर्द्रताग्राही केंद्र की तरह कार्य करते हैं, जिसके चारों ओर जलबाष्प संघनित होकर मेघों का निर्माण करते हैं। आकाशगंगा आकाश का रंग नीला धूल कण के कारण ही दिखाई देता है। अब आप सभी जानते हैं कि वायुमंडल की संरचना, वायुमंडल को निम्न परतों में बांटते हैं। इन परतों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते रहते हैं। जैसे आप देखिए क्षोभ मंडल हो गया, यह वायुमंडल का सबसे निचली परत होती है और इसकी ऊंचाई सतह से आप देखें तो 18 किलोमीटर होती है और ध्रुवों पर आप देखेंगे 8 किलोमीटर होती है और विषुवत रेखा पर अगर आप जाएंगे तो 18 किलोमीटर होती है। क्षोभ मंडल में तापमान की गिरावट की दर आप देखेंगे एक सौ प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर 1 डिग्री सेल्सियस अथवा 1 किलोमीटर की ऊंचाई पर आप देखेंगे 6.4 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और सभी मुख्य वायुमंडलीय घटनाएं जैसे बादल हो गया, आंधी, वर्षा इसी मंडल में घटती हैं, क्षोभ मंडल में। और इस मंडल को संवहन मंडल भी कहते हैं क्योंकि संवहन धाराएं इसी मंडल की सीमा तक सीमित रहती है। और इस मंडल को अधोमंडल भी कहते हैं। तो ये क्षोभ मंडल के बारे में आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस काफी पूछे जाते रहते हैं। क्या करते हैं, पूछ लेता है। फिर आपका आता है जैविक क्रिया के लिए यह सबसे महत्वपूर्ण संस्तर है। क्षोभ मंडल समताप मंडल को अलग करने वाले भाग को आप लोग क्षोभ सीमा कहते हैं। और विषुवत वृत्त के ऊपर क्षोभ सीमा में हवा का तापमान माइनस अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड और ध्रुव के ऊपर आप देखेंगे माइनस पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और यहाँ तापमान स्थिर होने के कारण इसे क्षोभ सीमा कहते हैं। क्या कहते हैं, क्षोभ सीमा, ठीक है। फिर आप देखेंगे समताप मंडल आता है और समताप मंडल की मंडल 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक है और समता समताप मंडल की मोटाई ध्रुवों पर सबसे अधिक होती है और कभी-कभी आप देखेंगे विषुवत रेखा पर इसकी इसका लोप हो जाता है। और इसमें मौसम संबंधी घटनाएं जैसे आंधी हो गया, बादलों की गरज, बिजली कड़क, धूल कण, जलवाष्प आदि कुछ नहीं होता है यहाँ, ठीक है, ताप समताप मंडल में। और इस मंडल में वायु यान उड़ाने की आदर्श दशाएं होती हैं। वायु जो आप लोग वायुयान देखते हैं ना, इसी मंडल में उड़ते हैं। कभी-कभी इस मंडल में विशेष प्रकार के मेघों का निर्माण होता है जिन्हें हम लोग मूलाभ मेघ कहते हैं। समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण लक्षण यह है कि इसमें ओजोन गैस की एक परत पाई जाती है जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और इसलिए इसे पृथ्वी का सुरक्षा कवच भी कहते हैं। किसे? समताप मंडल को।
ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि एयर कंडीशनर और रेफ्रिजरेटर आदि से निकलती है, जो ओजोन परत में लक्षण क्षरण यानी कि सीएफसी में उपस्थित सक्रिय क्लोरीन के कारण होता है। ओजोन परत की मोटाई नापने में डॉब्सन इकाई का प्रयोग होता है। और देखिए सीएफसी आप सभी जानते हैं ओजोन परत के लिए हानिकारक गैस है, इसे बंद करने की बात होती रहती है। कुछ विद्वान ओजोन मंडल को एक अलग मंडल भी मानते हैं और इसकी ऊंचाई बताते हैं बत्तीस किलोमीटर से साठ किलोमीटर के मध्य। और इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ता है और प्रति एक किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान आप देखेंगे पांच डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि होती है। फिर आप देखेंगे मध्य मंडल आता है समताप मंडल के बाद। मध्य मंडल समताप मंडल के ठीक ऊपर अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई तक रहता है और इस स्तर में आप देखेंगे ऊंचाई के साथ तापमान में कमी होने लगती है और अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई तक पहुंचकर माइनस सौ सेंटीग्रेड हो जाता है। और मध्य मंडल की ऊपरी परत को मध्य सीमा कहते हैं आप लोग। फिर आपने देखा होगा आयन मंडल होता है। आयन मंडल मध्य मंडल के ऊपर आठ अस्सी से लेकर अस्सी किलोमीटर से लेकर चार सौ किलोमीटर के बीच रहता है और इसमें विद्युत आवेशन आवेशित कण पाए जाते हैं जिन्हें आयरन कहते हैं और आयन कहते हैं, इसलिए इसे आयन मंडल नाम दे दिया गया है। यह भाग कम वायुदाब और पराबैंगनी किरणों द्वारा आयनीकृत होता है। आयन मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि होने लगती है और इस मंडल में सबसे नीचे स्तर डी लेयर से लॉन्ग रेडियो वेव्स और ई वन, ई टू और एफ वन, एफ टू परतों से शॉर्ट रेडियो वेव परावर्तित होती है, जिसके फलस्वरूप आप देखते हैं पृथ्वी पर रेडियो, रेडियो, टेलीविजन हो, टेलीफोन हो, रडार हो आदि की सुविधा हमें प्राप्त होती है। संचार उपग्रह इसी मंडल में अवस्थित होते हैं, आयरन आयन मंडल में। फिर आप देखते हैं वायुमंडल आता है और आयन मंडल से ऊपर के भाग को हम लोग बाह्य मंडल कह देते हैं। इसकी कोई उत्तरी ऊपरी सीमा निर्धारित नहीं की गई है। और इस मंडल में हाइड्रोजन और हीलियम गैस की प्रधानता रहती है, हाइड्रोजन और हीलियम। इस मंडल की महत्वपूर्ण विशेषता इसमें ऑरोरा ऑस्ट्रालिस और ऑरोरा बोरियालिस की होने की घटना है। और ऑरोरा का शाब्दिक अर्थ है प्रातःकाल, जबकि बोरिया बोरियालिस और ऑस्ट्रालिस का अर्थ होता है क्रमशः उत्तरी और दक्षिणी, ठीक है। और इसी कारण इसे उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश और दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश भी कहा जाता है। और वास्तव में ऑरोरा ब्रह्मांडीय चमकते प्रकाश चमकते प्रकाश होते हैं जिनका निर्णय निर्माण चुंबकीय तूफान के कारण सूर्य की तरफ से विसर्जित इलेक्ट्रॉन तरंगों के कारण होता है। ऑरोरा ध्रुवीय आकाश में लटकते विचित्र बहुरंगी आतिशबाजी की तरह दिखाई पड़ते हैं। ये प्रायः आधी रात के समय आपको दिखाई देंगे। सूर्यातप आप लोगों ने सुना होगा। ये सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने वाले सौर विकिरण ऊर्जा को हम लोग सूर्य सूर्यातप कहते हैं और यह ऊर्जा लघु तरंगों के रूप में सूर्य से पृथ्वी पर पहुंचती है। वायुमंडल की बाहरी सीमा पर सूर्य से प्रति मिनट प्रति वर्ग सेंटीमीटर पर एक दशमलव चौरानवे कैलोरी ऊर्जा ऊष्मा प्राप्त होती है और धरातल पर प्राप्त सूर्यातप की मात्रा में उष्णकटिबंध में तीन सौ बीस वाट प्रति वर्ग मीटर से लेकर ध्रुवों पर सत्तर वाट प्रति वर्ग मीटर की भिन्नता पाई जाती है।
सबसे अधिक आप सूर्यातप की बात करें तो उष्ण कटिबंधीय मरुस्थल पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये यहाँ मेघाच्छादन बहुत कम पाया जाता है और सामान्यतः एक ही अक्षांश पर स्थित महाद्वीपीय भाग पर अधिक और महासागरीय भाग में अपेक्षा तक कम ताप मात्रा में सूर्यातप प्राप्त होता है। पृथ्वी का अक्ष सूर्य के चारों ओर परिक्रमा के समतल कक्षा से साढ़े छियासठ डिग्री कोण बनाता है और जो विभिन्न अक्षांशों पर होने वाले सूर्यातप की मात्रा में बहुत मात्रा को बहुत प्रभावित भी करता है। किसी भी सतह को, किसी भी सतह को प्राप्त होने वाला सूर्यातप की मात्रा एवं उसी सतह से परावर्तित की जाने वाले सूर्याताप की मात्रा के बीच का अनुपात एल्बिडो कहलाता है और सौर विकिरण का यह परावर्तन लघु तरंगों में ही होता है। वायुमंडल की बाह्य सीमा पर प्राप्त होने वाले सौर विकिरण का लगभग 32% भाग बादलों की सतह से परावर्तित और धूल कणों से विकिरणित होकर अंतरिक्ष में लौट जाता वापस, और सूर्याताप का लगभग 2% भाग धरातल में परावर्तित होकर अंतरिक्ष में वापस चला जाता है। और इसी प्रकार सौर विकिरण का 34% भाग धरातल को गर्म करने में का, के काम नहीं आता है। और पूर्ण मेघाच्छादन के समय सूर्य के प्रकाश में कमी का मूल कारण परावर्तन होता है, न कि अवशोषण। पृथ्वी सौर के विकिरण द्वारा प्रसारित ऊर्जा का इक्यावन परसेंट भाग और वायुमंडल सौर ऊर्जा का केवल चौदह परसेंट भाग ही ग्रहण करता है। वायुमंडल गर्म और ठंडा निम्न विधियों से होता है। चालन, इसमें आप देखेंगे जब आसमान ताप असमान ताप वाली दो वस्तुएँ एक दूसरे के संपर्क में आती हैं तो अधिक तापमान वाली वस्तु से कम तापमान वाली वस्तु की ओर ऊष्मा प्रभावित होती है और ऊष्मा का यह प्रभाव तब तक चलता रहता है कि जब तक दोनों वस्तुओं का तापमान एक जैसा ना हो जाए। और वायु ऊष्मा की कुचालक है और यह चालन प्रक्रिया वायुमंडल को गर्म करने के लिए सबसे कम महत्वपूर्ण है और वायुमंडल की निचली परत को गर्म करने में चालन महत्वपूर्ण है। फिर आप संवहन के बारे में सुनते हैं। पृथ्वी के संपर्क में आई वायु गर्म होकर धाराओं के धाराओं के रूप में लंबवत उठती है और वायुमंडल में ताप का संचरण करती है। वायुमंडल के लंबवत तापमान की यह प्रक्रिया संवहन कहलाती है। जब वायुमंडल की निचली परत भौमिक विकिरण अथवा संचालन से गर्म हो जाती है तो उसकी वायु फैलती है, जिसके उसका घनत्व कम हो जाता है और घनत्व कम होने से वह हल्की हो जाती है और ऊपर उठने लगती है और इस प्रकार वायु निचली परतों की ऊष्मा को ऊपर ले जाती है। ऊपर की ठंडी वायु उसका स्थान ले लेती है और नीचे आती है और कुछ देर बाद वह भी गर्म हो जाती है। और इस प्रकार आप देखेंगे संवहन की प्रक्रिया द्वारा वायुमंडल क्रमशः नीचे से ऊपर गर्म होता रहता है और वायुमंडल गर्म होने का यह मुख्य भूमिका निभाता है। संवहन द्वारा ऊर्जा का स्थानांतरण केवल क्षोभमंडल तक सीमित है। किस तक? क्षोभमंडल तक ही सीमित है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। संवहन द्वारा ऊष्मा का संचरण केवल गैसीय और तरल पदार्थों में होता है, क्योंकि उनके अणुओं की बीच का बंधन कमजोर होता है। यह प्रक्रिया ठोस पदार्थों में नहीं होती है। फिर आप लोगों ने विकिरण सुना होगा। किसी पदार्थ को ऊष्मा तरंगों के संचार द्वारा सीधे गर्म होने को विकिरण कहते हैं। उदाहरण के लिए सूर्य से प्राप्त होने वाली किरणों से पृथ्वी तक उसके वायुमंडल का गर्म होना।
और पृथ्वी द्वारा प्राप्त प्रवे, प्रवेशी सौर विकिरण जो लघु तरंगों के रूप में होता है, पृथ्वी की सतह को गर्म करता है और पृथ्वी स्वयं गर्म होने के बाद आप देखेंगे एक विकिरण पिंड बन जाती है और वायुमंडल के में दीर्घ तरंगों के रूप में ऊर्जा का विकिरण करने लगती है। यह ऊर्जा ऊर्जा वायुमंडल को नीचे से गर्म करती है और इस प्रक्रिया का पार्थिव विकिरण कहते हैं। और दीर्घ तरंग दैर्ध्य विकिरण वायुमंडल गैसें गैसें मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य ग्रीन हाउस गैसों द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है और इस प्रकार वायुमंडल पार्थिव विकिरण द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से गर्म होता है, न कि सीधे सूर्यातप से। फिर आप देखेंगे अभिवहन हो गया। वायु के क्षैतिज संचलन से होने वाला ताप का स्थानांतरण अभिवहन कहलाता है। लंबवत संचलन की अपेक्षा वायु का क्षैतिज संचलन सापेक्षित रूप से अधिक महत्वपूर्ण होता है और मध्य अक्षांशों में दैनिक मौसम में आने वाली भिन्नताएं केवल अभिवहन के कारण होती हैं और गर्म वायु राशियां जब ठंडे इलाके में जाती हैं तो उन्हें गर्म कर देती हैं और इससे ऊष्मा का संचार निम्न अक्षांशीय क्षेत्रों से उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों तक ही होता है। वायु द्वारा संचालित समुद्री धाराएं भी उष्णकटिबंधों से ध्रुवीय क्षेत्रों में ऊष्मा का संचार करती हैं। उष्णकटिबंध बंधीय प्रदेशों में विशेषता उत्तरी भाग में गर्मियों में चलने वाली स्थानीय पवन लू अभिवहन का ही परिणाम है। फिर आप लोगों ने पृथ्वी का ऊष्मा बजट भी आप लोगों ने सुना होगा। बजट पेश करना अलग हो गया, ठीक है। मान ले कि वायुमंडल की ऊपरी सतह पर प्राप्त सूर्यातप 100 इकाई है और इस इन 100 इकाई में से 35 इकाई पृथ्वी के धरातल पर पहुँचने से पहले ही अंतरिक्ष में परावर्तित हो, हो जाए और सौर विकिरण की इस परावर्तित मात्रा को पृथ्वी का एल्बिडो कहते हैं। और प्रथम 35 इकाइयों को छोड़कर बाकी पैंसठ इकाइयां अवशोषित होती हैं और 14 वायुमंडल में और इक्यावन पृथ्वी के धरातल द्वारा। और पृथ्वी द्वारा अवशोषित ये इक्यावन इकाइयां पुनः पार्थिव विकिरण के रूप में लौटा दी जाती हैं। इनमें आप देखें 17 इकाइयां तो सीधे अंतरिक्ष में चली जाती हैं और 34 इकाइयां वायुमंडल द्वारा अवशोषित कर ली जाती हैं। 6 इकाइयां स्वयं वायुमंडल के द्वारा और 9 इकाइयां संवहन के जरिए और 19 इकाइयां सघन सघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में। वायुमंडल द्वारा 48 इकाइयों का अवशोषण होता है। इनमें से 14 इकाइयां सूर्यातप की और 34 इकाइयां पार्थिव विकिरण की। इस तरह से बंटवारा होता रहता है। और वायुमंडल विकिरण द्वारा इनको भी अंतरिक्ष में वापस लौटा दिया देता है और अंत अतः पृथ्वी के धरातल और वायुमंडल से अंतरिक्ष में वापस लौटाने वाली विकिरण की इकाइयां क्रमशः 17 और 48 होती हैं। इनका योग अगर आप देखें तो 65 होता है। तो वापस लौटाने वाली इकाइयां उन पैंसठ इकाइयों का संतुलन कर देती हैं जो सूर्य से प्राप्त होती हैं और यह पृथ्वी का ऊष्मा बजट या ऊष्मा संतुलन कहते हैं अथवा, ठीक है। तापमान आप लोग सुनते रहते हैं, टेम्परेचर। वायुमंडल और भूपृष्ठ के साथ सूर्यातप की अन्योन्य क्रिया द्वारा जनित ऊष्मा ताप के रूप में मापा जाता है। जहाँ ऊष्मा किसी पदार्थ के कणों अणुओं की गति को दर्शाता है, वहीं तापमान किसी पदार्थ या स्थान के गर्म या ठंडा होने की डिग्री में मापा जाता है। और किसी भी स्थान पर वायु का तापमान निम्नलिखित कारकों द्वारा प्रभावित होता है। उस स्थान का अक्षांश क्या है, रेखा क्या है, समुद्र तल से उस स्थान की ये क्या उन तुंगता क्या है, समुद्र से उसकी दूरी क्या है, वायु सह, सहती का परिसंचरण और कोसक कोसन तथा ठंडी महासागरीय धाराओं की उपस्थिति स्थानीय कारक भी इसके लिए जिम्मेदार रहते हैं। तापमान के वितरण की अगर हम बात करें तो जनवरी और जुलाई के तापमान के वितरण का अध्ययन करके हम पूरे विश्व के तापमान वितरण के बारे में जान सकते हैं। किसे? जनवरी और जुलाई। और मानचित्रों पर तापमान वितरण सामान्यतः समताप रेखाओं की मदद से दर्शाते हैं और यह वह रेखा होती है जो समान तापमान वाले स्थानों को जोड़ती है। विषुवत रेखीय महासागरों पर तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक होता है और सर्वाधिक तापांतर यूरेशिया महाद्वीप के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में पाया जाता है, लगभग आप देखेंगे साठ डिग्री सेंटीग्रेड। और इसका मुख्य कारण महाद्वीपीय द्वीपीयता है। सबसे कम तीन डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान 20 डिग्री दक्षिणी और 15 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच आपको देखने को मिलेगा। समताप रेखा की बात करें तो ये वह रेखा होती है जो समान तापमान वाले स्थानों को मिलाती है। समताप रेखा रेखाओं तथा तापमान के वितरण के निम्न लक्षण हैं। समताप रेखाएं पूर्व पश्चिम दिशा में अक्षांशों के लगभग समानांतर खींची जाती हैं और इसका कारण यह है कि एक ही अक्षांश पर स्थित सभी स्थानों पर एक ही मात्रा में सूर्यातप प्राप्त होता है और तापमान भी लगभग एक जैसा होता है। जल और स्थान पर तापमान भिन्न होता है और तटों पर समताप रेखाएं अकस्मात जो मुड़ जाती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में जलभाग अधिक होता है और वहां पर तापमान संबंधी विषमताएं कम पाई जाती हैं और इसके विपरीत उत्तरी गोलार्ध में जल भाग क्रम कम और वहां पर तापमान संबंधी विषमताएं अधिक पाई जाती हैं। इस कारण दक्षिणी गोलार्ध में समताप रेखाओं में मोड़ कम आते हैं और उनकी पूर्व पश्चिम दिशा अधिक स्पष्ट होती है। समताप रेखाओं के बीच की दूरी से ताप प्रवणता, तापमान के बदलने की दर का अनुमान लगाया जा सकता है। यदि समताप रेखाएं एक दूसरे के निकट होती हैं तो ताप प्रवणता अधिक होती है। इसके विपरीत यदि समताप रेखाएं एक दूसरे से दूर होती हैं तो ताप प्रवणता कम होती है। इसमें उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में तापमान अधिक होता है और अतः मूल्य वाली मूल्य वाली समताप रेखाएं उष्णकटिबंध में होती हैं। ध्रुवीय प्रदेशों में तापमान बहुत ही कम होता है और वहां पर कम मूल्य की समताप रेखाएं होती हैं। संसार में अधिकांश क्षेत्रों के लिए जनवरी और जुलाई के महीने महीनों में ही न्यूनतम और अधिकतम तापमान पाया जाता है। यही कारण है कि तापमान विश्लेषण विश्लेषण के लिए बहुधा इन्हीं दोनों महीनों को माना जाता है, जनवरी को सबसे कम और आप देखेंगे जुलाई को सबसे ज्यादा। तापांतर, अधिकतम और न्यूनतम तापान तापमान के अंतर को आप लोग तापांतर कह देते हैं। एक दो प्रकार का होता है, एक तो दैनिक तापांतर, किसी स्थान पर किसी एक दिन के अधिकतम और न्यूनतम तापमान के अंतर को वहां का दैनिक तापांतर कह देते हैं। ताप में आए इस अंतर को आप ताप परिचय कहते हैं। एक वार्षिक तापांतर सुनते हैं। जिस प्रकार दिन और रात के तापमान में अंतर होता है उसी प्रकार ग्रीष्म और शीत ऋतु के तापमान में भी अंतर होता है। और किसी स्थान के सबसे गर्म और सबसे ठंडे महीने के मध्यान्ह मध्यमान तापमान के अंतर को ही वार्षिक तापांतर कहते हैं। विश्व में सबसे अधिक वार्षिक तापांतर आप देखेंगे पैंसठ दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड साइबेरिया में स्थित वही खोआंस्क में नामक स्थान पर होता है। और किसी भी स्थान विशेष के औसत तापक्रम तापक्रम उसके अक्षांश के औसत तापक्रम के अंतर को हम लोग तापीय विसंगति कहते हैं। वायुमंडल दाब पवन वायु राशियां। तो सबसे पहले वायु दाब के बारे में बात कर लेते हैं। माध्य समतल से वायुमंडल की अंतिम सीमा तक एक इकाई क्षेत्रफल के वायु स्तंभ के भार को हम लोग वायुमंडलीय दाब कह देते हैं। सामान्य दशाओं में समुद्र तल पर वायु दाब पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर छिहत्तर सेंटीमीटर या 760 मिलीमीटर ऊंचे स्तंभ द्वारा पड़ने वाले दाब होता है। और वायु दाब को आप सभी जानते हैं कि बैरोमीटर से मापते हैं। और वायुमंडलीय दाब को मौसम के पूर्वानुमानों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचक माना जाता है। तो ये, ये बैरोमीटर कई बार पूछ लिया है, वायुमंडल को वायु दाब को किससे मापते हैं? बैरोमीटर से। वायुमंडलीय दाब की इकाई बार है और वायु दाब को मिली बार और पास्कल में भी मापते हैं। व्यापक रूप से प्रयोग की जाने वाली इकाई को हम लोग किलो पास्कल कहते थे। समुद्र तल पर औसत वायुमंडलीय दाब एक हज़ार तेरह दशमलव तीन मिली बार या एक हज़ार तेरह दशमलव दो किलो पास्कल होता है। ये यंत्र आविष्कारक हैं, जैसे पारद वायु मापी, वायु दाब मापी इकाई, ये आप देखेंगे ये टोरिसेली के द्वारा आविष्कारक इसके रहे हैं। निद्रव वायु दाब मापी लूसियन बिड़ाई इसके सेल्सियस थर्मामीटर एंडर्स सेल्सियस के केस आर्द्रता मापी डी सोसर इसके आविष्कार रहे हैं, आविष्कारक हैं, ठीक है। वायुमंडल के निचले भाग में वायु दाब ऊंचाई के साथ तीव्रता से घटता है और यह यह ह्रास दर प्रत्येक 10 मीटर की ऊंचाई पर एक मिलीबार होता है और सौ दस किलोमीटर की ऊंचाई पर आप देखेंगे दो सौ पैंसठ मिलीबार वायु दाब और माइनस उनचास दशमलव सात डिग्री सेंटीग्रेड मानक तापमान होता है। समदाब रेखाएं भी सुनी होंगी। वह कल्पित रेखाएं जो समुद्र तल के बराबर घटाए हुए समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाती हैं, उन लोग हमें क्या कहते हैं? आइसोबार या समदाब रेखाएं कहते हैं। और वायुदाब को मानचित्र पर समदाब रेखाओं द्वारा दर्शाया जाता है। दूरी के प्रति इकाई पर दाब के घटने को दाब प्रवणता कहते हैं। और जब समदाब रेखा एक दूसरे के पास होती है तो दाब प्रवणता अधिक होती है, और परंतु जब समदाब रेखाएं एक दूसरे से दूर होती हैं तो दाब प्रवणता कम होती है। और दूरी के संदर्भ में दाब परिवर्तन की दर दाब प्रवणता है। पृथ्वी के धरातल पर चार वायु दाब पेटियां भी आप लोगों ने सुनी होंगी, होती हैं। कौन कौन सी? इनमें आप देखेंगे तो विषुवत रेखीय निम्न वायु दाब पेटी सुना है या नहीं सुना है? और यह पेटी आप देखेंगे तो भूमध्य रेखा से, देखिए भूमध्य रेखा से 10 डिग्री उत्तरी और 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के बीच आपको देखने को मिलेगा। यहाँ साल भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं और जिसके कारण तापमान हमेशा ऊंचा बना रहता है, ठीक है। और इस कटिबंध में धरातलीय क्षितिज क्षितिज पवनें नहीं चलती, बल्कि अधिक तापमान के कारण वायु हल्की होकर उठती ऊपर उठती है और संवहनीय धाराओं का जन्म होता है। इसलिए इस कटिबंध को शांत कटिबंध या डोल ड्रम भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा।
ये आप देखिए विषुवत निम्न, और फिर आप यहाँ देखेंगे उपोष्ण निम्न, उपध्रुवीय और ध्रुवीय उच्च। इसी तरह इस तरफ जाइए, ध्रुवीय उच्च, उपध्रुवीय निम्न, उपोष्ण निम्न। विषुवत रेखा पर पृथ्वी के घूर्णन का वेग सबसे अधिक होता है और जिसमें यहाँ पर अपकेंद्रीय बल सर्वाधिक होता है जो वायु को पृथ्वी के पृष्ठ से परे धकेलती है और इस कारण भी यहाँ पर वायुदाब कम होता है। एक उपोष्ण उच्च दाब, उच्च वायुदाब आता है ए, ठीक है। उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्ध में अगर क्रमशः कर्क और मकर रेखाओं से 35 डिग्री अक्षांशों तक उच्च दाब पेटियां पा-, पाई जाती हैं और यहाँ उच्च दाब होने के दो कारण है। एक तो विषुवत रेखा रेखीय कटिबंध से गर्म होकर उठने वाली वायु ठंडी और भारी होकर कर्क रेखा और मकर रेखाओं से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच नीचे उतरती है और उच्च वायुदाब उत्पन्न करती है। और दूसरा कारण है इसमें पृथ्वी के दैनिक गति के कारण उपध्रुवीय क्षेत्रों से वायु विशाल राशियां कर्क तथा मकर रेखाओं से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच एकत्रित होती हैं, जिससे यहाँ पर उच्च वायुदाब उत्पन्न होता है। विषुवत रेखा से 30 से 35 डिग्री अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में उच्च वायुदाब की पेटियां उपस्थित रहती हैं और इस उच्च वायु दाब वाली पेटी को अश्व अक्षांश कहते हैं। इस कारण यह मध्य युग में यूरोप में खेती के लिए पश्चिमी द्वीप समूह से में पालदार जलयानों में लादकर घोड़े भेजे जाते थे और इस जलयानों का इन अक्षांशों के बीच वायु शांत रहने के कारण आगे बढ़ने में कठिनाई होती थी और जलयान का भार कम करने के लिए कुछ घोड़े समुद्र में फेंक दिए जाते थे, इसे ही आप लोग अश्व अक्षांश कहते हैं। उपध्रुवीय निम्न वायुदाब, ये आप देखेंगे 45 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों से क्रमशः आर्कटिक और अंटार्कटिक वृत्तों के बीच निम्न वायुदाब की पेटियां पाई जाती हैं, जिसे उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी कहते हैं। ध्रुवीय उच्च वायुदाब हो जाती है, ये 80 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश के ऊपरी और दक्षिणी ध्रुव तक उच्च दाब पेटियां पाई जाती हैं। फिर आप देखेंगे पवन आती हैं, पवन सुने हो, विंड। पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर वायुदाब में क्षैतिज विषमताओं के कारण हवा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर बहती है और क्षेत्रीय रूप से इस गतिशील हवा को ही हम लोग पवन नाम दे देते हैं। ऊर्ध्वाधर दिशा में गतिशील हवा को वायुधारा कहते हैं और यदि पृथ्वी स्थिर होती है तो उसका धरातल समतल होता और पवन उच्च वायुदाब वाले क्षेत्रों से सीधे निम्न वायुदाब वाले क्षेत्रों की ओर समदाब रेखाओं पर समकोण बनाती हुई चलती, परंतु वास्तविक स्थिति यह है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन कर रही है और उसका धरातल समतल नहीं है और अतः पवन कई कारणों से के प्रभाव प्रभावाधीन अपनी दिशा में परिवर्तन करती हुई चलती है। ये कारण है दाब प्रवणता बल, कोरियोलिस प्रभाव, अपकेंद्रीय त्वरण और क्या है भूकर्षण घर्षण। ठीक है, अगर हम लोग कोरिया, कोरियोलिस प्रभाव की बात करें तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण पवनें अपनी मूल दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं और इसे कोरियोलिस बल कहते हैं। इनका नाम फ्रांसीसी वैज्ञानिक के नाम पर पड़ा है, जिसने सबसे पहले इस बल के प्रभाव का वर्णन अठारह सौ चौवालीस में किया था। और इस बल के प्रभाव अधीन उत्तरी गोलार्ध में पवनें दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में आप देखेंगे बाईं ओर मुड़ जाती हैं। और इस विक्षेप को फेरल नामक वैज्ञानिक ने सिद्ध किया था, इसे फेरल का नियम कहते हैं। और इसे बाइज वैलेट नियम द्वारा ही भी समझा जा सकता है। और इस नियम के अनुसार यदि कोई व्यक्ति उत्तरी गोलार्ध में पवन की ओर पीट करके खड़ा हो तो उच्च दाब उसके दाईं ओर और निम्न निम्न दाब उसके बाईं ओर होता है और दक्षिणी गोलार्ध में स्थिति इसके ठीक विपरीत हो जाती है। कोरियोलिस बल अक्षांशों के कोण से के सीधा समानुपात में बढ़ता है और यह ध्रुवों पर सर्वाधिक और विषुवत वृत्त पर अनुप, अनुप, क्या होता है, अनुपस्थित होता है। यानी ध्रुवों पर पवनों की दिशा में अधिकतम विक्षेप और विषुवत रेखा पर आप देखें पवनों की दिशा में कोई विक्षेप नहीं होता है। और कोरियोलिस, कोरियोलिस बल दाब प्रवणता के समकोण पर कार्य करता है और दाब प्रवणता, दाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के समकोण पर होता है। जितनी दाब प्रवणता अधिक होगी पवनों का वेग उतना ही अधिक होगा और पवनों की दिशा भी उतनी ही अधिक विक्षेपित होगी। इन दो बलों के एक दूसरे से समकोण पर होने के कारण निम्न दाब क्षेत्रों में पवनें इसी के इर्द गिर्द बहती हैं। विषुवत वृत्त पर कोरियोलिस बल शून्य होता है और पवन समदाब रेखाओं के समकोण पर बहती है और निम्न दाब क्षेत्र और अधिक गहन होने की बजाय पूरित हो जाता है। और यही कारण है कि विषुवत वृत्त के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात नहीं बनते हैं और पवन निम्न प्रकार के होते हैं, पिछलित पवन, मौसमी पवन और स्थानीय पवन। ठीक है, इन तीन पवनों को नाम को याद रखिएगा। आगे बात करते हैं हम लोग, अगर पिछलित पवनों की बात करें तो पृथ्वी के विस्तृत क्षेत्र पर एक ही दिशा में वर्ष भर बहने वाली पवनों को हम लोग पिछलित पवनें या फिर स्थायी पवनें भी कहते हैं। और स्थायी पवनें एक वायु दाब वायु भार कटिबंध से दूसरे वायु भार कटिबंध की ओर नियमित रूप से चला करती हैं। और इसके, इसके उदाहरण हैं पछुआ पवन, व्यापारिक पवन और ध्रुवीय पवन। अगर पछुआ पवन की बात करें तो दोनों गोलार्धों में उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से उपध्रुवीय निम्न वायुदाब कटिबंधों की ओर चलने वाली स्थायी हवा को इनकी पश्चिम दिशा के कारण पछुआ पवन कहा जाता है। पछुआ पवन का सर्वश्रेष्ठ विकास 40 डिग्री से 65 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य पाया जाता है। तो यहाँ इन अक्षांशों को गरच्चा, चालीसा, प्रचंड पचासा, चीख साठा कहते हैं। और ये सभी नाम नाविकों के द्वारा दिए गए हैं, जो नाव चलाते हैं उन लोगों द्वारा। व्यापारिक पवनें लगभग 30 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के क्षेत्रों या उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब कटिबंधों की ओर दोनों गोलार्धों में वर्ष भर निरंतर प्रभावित होने वाली पवनों को हम लोग व्यापारिक पवनें कह देते हैं। कोरियोलिस बल और फेरल के नियम के कारण उत्तरी गोलार्ध में अपनी दाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर मुड़ जाती हैं। ये ध्रुवीय पवनें ध्रुवीय उच्च वायुदाब की पेटियों से उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटियों की ओर प्रभावित पवनों को ध्रुवीय पवन के नाम से जानते हैं। और उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर होती है और दक्षिणी गोलार्ध में आप देखेंगे दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर होती है। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। स्थानीय शीतल पवनें हो गई, ये नाम हो गया इनका स्थान। विलीवाब ये अलास्का में, बोरा ये एड्रियाटिक तट, मिस्टल ये स्पेन और फ्रांस में, बुरान रूस, बाई दक्षिण दक्षिणी फ्रांस, पेम्पिरो फिरो अर्जेंटीना, फियाजिम ए ब्राजील, नार्दर संयुक्त राज्य अमेरिका, नॉर्टी संयुक्त राज्य अमेरिका, पोनेंटी दक्षिण अफ्रीका, पेपागायो मैक्सिको, मेस्टेल उत्तरी इटली, नेवाडोस इक्वाडोर, बिलीबिली ऑस्ट्रेलिया, सिस्टान सीस्टान पूर्वी ईरान, हबूब सूडान, पुरगा टुंडा प्रदेश, केप डॉक्टर दक्षिण अफ्रीका। इसे टेबल ब्लॉक पर्वत कहते हैं। ठीक है, अब देखिए आपकी मौसम, मौसमी पवनें हो गई। मौसम या समय के परिवर्तन के साथ जिन पवनों को की दिशा बदल जाती है ना, उन्हें हम लोग मौसमी पवनें कहते हैं। जैसे मानसूनी पवन हो गई, स्थल समय हो गए, समुद्री समय हो गया। स्थल समुद्री समूह की बात करें तो ऊष्मा के अवशोषण और स्थानांतरण में स्थल व समुद्र में भिन्नता पाई जाती है। दिन के दौरान आप देखते होंगे स्थल भाग समुद्र की अपेक्षा अधिक गर्म हो जाता है और अतः स्थल पर हवाएं ऊपर उठती हैं और निम्न दाब क्षेत्र बनता है, जबकि समुद्र अपेक्षा के ठंडे रहते हैं और इनमें आप देखेंगे उच्च वायु दाब बना रहता है। और इससे क्या होता है कि समुद्र से स्थल की ओर दाब प्रवणता उत्पन्न होती है और पवनें समुद्र से स्थल की तरह समुद्र समीर के रूप में प्रभावित होती हैं। और रात्रि में इसके एकदम विपरीत होता है, स्थल समुद्र की अपेक्षा जल्दी ठंडा हो जाता है और दाब प्रवणता स्थल से समुद्र की तरफ होने का स्थल समय प्रभावित होती हैं। यह भी याद रखिएगा। स्थानीय पवनों के बारे में बात करें तो प्रमुख गर्म स्थानीय पवनें चिनूक हो गया, ये संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के रो, में रॉकी पर्वत श्रेणी में पूर्वी ढाल के साथ चलने वाली गर्म और शुष्क पवनें हैं चिनूक। और यह पवन रॉकी पर्वत के पूर्वी पूर्व के पशुपालकों के लिए बड़ा ही लाभदायक है, क्योंकि शीतकाल की अधिकांश अवधि में यह बर्फ को पिघलाकर चारागाहों को बर्फ से मुक्त रखता है, जिससे पशुओं के लिए चारा हो सके। थॉन, यह आल्पस पर्वत की उत्तरी ढाल से नीचे उतरने वाली गर्म एवं शुष्क हवा है। इसका सर्वाधिक प्रभाव आप देखेंगे स्विट्जरलैंड पर पड़ता है और इसके प्रभाव से बर्फ पिघल जाती है और पशु चाराकों के लिए चारागाह मिल जाते हैं। इसके प्रभाव से अंगूर जल्द पक जाते हैं। हरमट्टन, यह सहारा रेगिस्तान से उत्तर पूर्व दिशा में चलने वाली एवं गर्म और शुष्क हवा है। यह पवन सहारा से गिनी तट के की ओर बहती है और गिनी तट पर इसे डॉक्टर हवा भी कहते हैं। सिराको, यह सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागर की ओर बहने वाली धूल से लदी गर्म हवा है। यह भूमध्य सागर पार करती है तो आर्द्र हो जाती है और इटली पहुंच जाती है। इसके अन्य नाम है, स्थानीय नाम भी है खमसिन मिस्र में, गिबिली ये लीबिया में, चिली ट्यूनिसिया में, लिस्ट मीडिया में, सिराको इटली में, लेवेक स्पेन में।
सिमू ये अरब रेगिस्तान में बहने वाली एक गर, गर्म और शुष्क हवा है। ब्लैक रो, रोलर या उत्तरी अमेरिका के विशाल मैदान में दक्षिणी पश्चिमी और उत्तरी पश्चिमी तेज धूल वाली चलने वाली आंधी है। बिग फील्डर यह ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत में चलने वाली गर्म और शुष्क हवा है। नॉर्वेस्टर यह न्यूजीलैंड में उच्च परतों में से उतरने वाली गर्म और शुष्क हवा है। सामल यह इराक और फारस की खाड़ी में चलने वाली गर्म और शुष्क हवा है। सांटा आना यह दक्षिण कैलिफोर्निया में सांटा आना घाटी में चलने वाली गर्म और शुष्क धूल वाली है। कुछ अन्य अन्य एक गर्म हवाएं यहाँ देख लीजिए, फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं। नाम हो गया स्थान। ट्रेमोंटेन ये मध्य यूरोप में, अयाला फ्रांस में, बर्गस ये दक्षिण अफ्रीका में, सुखोवे रूस और कजाकिस्तान में, बगो फिलीपींस और द्वीप समूह में, गारिज दक्षिण पूर्वी ईरान, लू उत्तरी भारत में, सोलेनो ये दक्षिण पूर्वी स्पेन, सामून ये ईरान में। यहाँ आप देखेंगे वो कोयम बैंग हो गया जो जावा इंडोनेशिया में बहने वाली गर्म वाली गर्म हवा तो है, यह तंबाकू की खेती को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। जेट प्रवाह के बारे में आपने सुना है। झोब मंडल की ऊपरी परत में बहुत ही तेज गति से चलने वाले सक्रिय नलिकाकार और विसर्पी पवन प्रवाह को हम लोग जेट प्रवाह कहते हैं। छह से लेकर बारह किलोमीटर की ऊंचाई पर पश्चिम से पूर्व की ओर प्रभावित हो, प्रवाहित होती है और यह दोनों दोनों गोलार्ध में पाया जाता है, परंतु उत्तरी गोलार्ध में अधिक शक्तिशाली होता है और इसमें आप देखेंगे 120 किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है। और जेट प्रवाह वायुमंडलीय विक्षोभों, चक्रवातों, प्रति चक्रवातों, तूफानों, वर्षा को उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। आधुनिक खोजों के अनुसार एशिया में मानसून पवनों के कारण जेट प्रवाह माना जाता है और यह पृथ्वी पर तापमान के वितरण का संतुलन बनाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वायु राशियों के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। वायु राशियां वायुमंडल का वह विशाल और विस्तृत भाग जिसमें तापमान और आर्द्रता के भौतिक लक्षण क्षैतिज दिशा में समरूप हो, वायु राशि कहलाती है। सामान्यतः वायु राशि सैकड़ों किलोमीटर तक विस्तृत होती हैं। एक वायु राशि में कई परतें भी होती हैं जो एक दूसरे के ऊपर क्षैतिज दिशा में फैली होती हैं। प्रत्येक परत में वायु की तापमान और आर्द्रता की स्थिति लगभग समान होती है। यह जल, वायु और मौसम के अध्ययन से संबंध में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाती है। वाताग्र भी आप लोगों ने सुना होगा। जब दो दो भिन्न प्रकार की वायु राशियां मिलती हैं तो उनके मध्य सीमा क्षेत्र को वाताग्र कहते हैं। वाताग्र चार प्रकार के होते हैं, एक तो शीत वाताग्र, उष्ण वाताग्र, अचर वाताग्र और अधिवृष्ण वाताग्र। अगर शीत वाताग्र की बात करें तो जब शीतल व भारी वायु आक्रामक रूप से उष्ण वायु राशियों को ऊपर धकेलती हैं और इस संपर्क क्षेत्र को हम लोग वाताग्र कहते हैं। क्या कहते हैं? वाताग्र कहते हैं। अगर उष्ण वाताग्र की बात करें तो यदि गर्म वायु राशियां आक्रामक रूप में ठंडी वायु राशियों के ऊपर चढ़ती हैं तो इस संपर्क के क्षेत्र को हम लोग उष्ण वाताग्र कहते हैं। अचर वाताग्र की अगर बात करें हम लोग तो जब वाताग्र स्थिर हो तो इस अचर वाताग्र कहा जाता है। ऐसे वाताग्र जब कोई भी वायु ऊपर नहीं उठती है। अधिविष्ट वाताग्र, यह एक वायु राशि पूर्णतः धरातल के ऊपर उठ जाती है तो ऐसे वाताग्र को अधिविष्ट वाताग्र कहते हैं। वाताग्र मध्य अक्षांशों में ही सीमित होते हैं और तीव्र वायु व तापमान प्रवणता इनकी विशेषता है और ये तापमान में अचानक बदलाव लाते हैं, इसी कारण वायु ऊपर उठती है, वो बादल बनते हैं और वर्षा भी होती है।
बहिरोष्ण कटिबंध बंदीय चक्रवात। वे चक्रवातीय वायु प्रणालियां जो उष्ण कटिबंध से दूर मध्य व उच्च अक्षांशों में विकसित होती हैं उन्हें बहिरुष्ण या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहते हैं। मध्य तथा उच्च अक्षांशों में जिन क्षेत्रों में जिस क्षेत्र से गुजरते हैं वहां मौसम संबंधी अवस्थाओं में अचानक तेजी से बदलाव होता है। बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ बनते हैं और आरंभ में वाताग्र अचर होता है और उत्तरी गोलार्ध में वाताग्र के दक्षिण में कोष्ण व उत्तरी उत्तर दिशा में से ठंडी हवा प्रभावित होती है। और जब वाताग्र के साथ वायुदाब कम होता है तो कोष्ण वायु उत्तर दिशा की ओर और ठंडी वायु दक्षिण दिशा में घड़ी की सुइयों के विपरीत चक्रवातीय परिसंचरण करती हैं और इस चक्रवातीय प्रवाह से बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात विकसित होता है और जिसमें एक उष्ण वाताग्र एक शीत वाताग्र होता है। उष्ण कोष्ण वायु आक्रामक रूप में ठंडी वायु के ऊपर चढ़ती है और उष्ण वाताग्र के पहले भाग में स्तरीय मेघ दिखाई देता है और वर्षा होती है। शीत वाताग्र के साथ कपासी मेघ बनते हैं और शीत वाताग्र उष्ण वाताग्र की अपेक्षा तीव्र गति से चलते हैं और अंततः आप देखेंगे उष्ण वाताग्रों को पूरी तरह से ढक लेते हैं। यह उष्ण वायु ऊपर उठती है और इसका भूतल से कोई संपर्क नहीं रहता है और अधिविष्ट वाताग्र बनता है और चक्रवात धीरे धीरे क्षीण हो जाते हैं, प्रभावहीन हो जाते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात उष्णकटिबंधीय चक्रवात आक्रामक तूफान है जिनकी उत्पत्ति उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के महासागरों पर होती है और ये तटीय क्षेत्रों की तरफ गतिशील होते हैं और ये चक्रवात आक्रामक पवनों के कारण विस्तृत विनाश, अत्यधिक वर्षा, तूफान लाते हैं और ये चक्रवात विध्वंस प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। और हिंद महासागर में ये चक्रवात अटलांटिक महासागर में हरिकेन के नाम से, पश्चिमी प्रशांत महासागर और दक्षिण चीन सागर में टाइफून के नाम से, और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में आप देखते हैं बिली ब्लीच के नाम से इसे आप जानते हैं। फिर आपकी उष्णकटिबंधीय चक्रवात उष्णकटिबंधीय महासागरों में उत्पन्न विकसित होते हैं। इनकी उत्पत्ति विकास के लिए अनुकूल परिस्थिति होनी चाहिए। बेहद समुद्री सतह जहां तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो, कोरियोलिस बल का होना, ऊर्ध्वाधर पवनों की गति में अंतर कम होना, कमजोर निम्न दाब क्षेत्र होना, समुद्री तल तल तंत्र का पर ऊपरी अपसरण होना। चक्रवात को अधिक विध्वंस करने वाली ऊर्जा संघनन प्रक्रिया द्वारा उच्च कपासी स्तर मेघों से प्राप्त होती है। इस तूफान के केंद्र को घेर लेती है। समुद्र से लगातार आर्द्रता की आपूर्ति से ये तूफान अधिक प्रबल होते हैं और स्थल पर पहुंचकर आर्द्रता की आपूर्ति रुक जाती है और ये क्षीण होकर समाप्त हो जाते हैं। ये चक्रवात आप देखेंगे तो प्राय 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश से गुजरते हैं, उनकी दिशा अनिश्चित होती है, ये अधिक विध्वंसक होते हैं और सुनते रहते हैं कि ये चक्रवात आया हुआ है। वह स्थान जहाँ से उष्णकटिबंधीय चक्रवात तट को पार करके जमीन पर पहुंचते हैं, चक्रवात का लैंडफॉल कहलाते हैं। क्या कहते हैं? लैंडफॉल कहते हैं।
बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात उष्ण कटिबंधीय चक्रवात में अंतर क्या है, इन्हें देख लीजिए। बहिरुष्ण उष्ण कटिबंध चक्रवात, उष्ण कटिबंध चक्रवात, इसमें स्पष्ट वाताग्र प्रणालियां होती हैं और इसमें वाताग्र प्रणालियां नहीं होती हैं। इसकी उत्पत्ति जल और स्थल दोनों पर होती है। इसकी उत्पत्ति केवल समुद्रों में होती है और स्थलीय भागों में पहुंचने पर नष्ट हो जाता है। इसका प्रभाव क्षेत्र विस्तृत होता है। इसका प्रभाव क्षेत्र बहिरुष्ण कटिबंध की चक्रवात से कम होता है। यह पश्चिमी पवनों के साथ पश्चिम से पूर्व की दिशा में चलता है या पूर्व से पश्चिम दिशा में चलता है, यानी व्यापारिक पवनों के अनुगम, अनुगमन करता है। तो ये भी याद रखिएगा। फिर आर्द्रता भी सुनते रहते हैं। वायुमंडल में उपस्थित जल वाष्प वायुमंडल की आर्द्रता कहलाता है। ये तीन तरह की होती है। निरपेक्ष आर्द्रता, वायु की प्रति इकाई आयतन में विद्यमान जलवाष्प की मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहते हैं। इसे ग्राम प्रति घन मीटर में व्यक्त करते हैं हम लोग। विशिष्ट आर्द्रता, वायु के प्रति इकाई भार में जलवाष्प के भार को विशिष्ट आर्द्रता कहते हैं। इसे आप लोग ग्राम प्रति किलोग्राम की इकाई में मापते हैं। सापेक्ष आर्द्रता, किसी तापमान पर वायु में उपस्थित जलवाष्प तथा उसी तापमान पर उसी वायु की जलवाष्प धारण करने की क्षमता के अनुपात को आप लोग सापेक्ष आर्द्रता कहते हैं। इसे निम्न सूत्र द्वारा व्यक्त करते हैं। सापेक्ष आर्द्रता हो गई, किसी ताप पर वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा हो गई, और बटे में आप देखेंगे उसी ताप पर उसी वायु की जलवाष्प शोषण करने की क्षमता इंटू सौ। सापेक्ष आर्द्रता जलवाष्प की मात्रा और वायु के तापमान पर निर्भर करता है और इसे प्रतिशत में हम लोग व्यक्त करते हैं। वायु में जलवाष्प की मात्रा अधिक होने पर सापेक्ष आर्द्रता अधिक होती है और वायु का तापमान कम होने पर आप सापेक्ष आर्द्रता बढ़ जाती है और तापमान बढ़ जाने पर सापेक्ष आर्द्रता कम हो जाती है। संतृप्त वायु की सापेक्ष आर्द्रता सौ परसेंट होती है। पैंतालीस परसेंट सापेक्ष आर्द्रता मनुष्य के लिए सबसे अधिक आरामदायक होती है। संघनन सुने हो? जल की गैसीय अवस्था की तरल या ठोस अवस्था में परिवर्तित होने की क्रिया को संघनन करते हैं। ये दो कारकों पर निर्भर करती है, तापमान में कमी पर और वायु की सापेक्ष आर्द्रता पर। ओसांग सुने हो? वायु के जिस तापमान पर जल अपनी गैसीय अवस्था से तरल या ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है उसे ओसांग कहते हैं। ओसांग पर वायु संतृप्त हो जाती है और उसकी सापेक्ष आर्द्रता सौ परसेंट हो जाती है। ओस पड़ने के लिए ओसांग का हिमांक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर होना चाहिए। पाला और तुषार सुने हो? आप कहते हैं पाला पड़ रहा है। जब ओसांक हिमांक से नीचे होता है और ओस के स्थान पर पाला पड़ता है। कोहरा सुने हो? आज बहुत कोहरा है। तो वायुमंडल की निचली परतों में एकत्रित धूल कण धुएं के रज और संघनित जल पिंडों को कोहरा कहते हैं। ओसांक से नीचे वायु के तापमान कम होने के पर कोहरा का निर्माण होता है और इसे दृश्यता एक किलोमीटर से कम होती है। और धुंध आप लोगों ने सुना है? आज बड़ा धुंध लगा। हल्के फुल्के कोहरे को कुहासा या धुंध कहते हैं और इसकी दृश्यता एक किलोमीटर से अधिक किंतु किलो दो किलोमीटर से कम होती है।
तो ये भी सुनिए, बादल सुने हो। बादल मुख्यतः हवा की रुद्धोष्म प्रक्रिया द्वारा ठंडे होने पर उसमें तापमान के उषांक से नीचे गिरने से बनते हैं और यह अल्प घनत्व के कारण वायुमंडल में तैरते हैं और ऊप और रूप के आधार पर बादल निम्न प्रकार के होते हैं। पच्छा बादल, इसका निर्माण 8000 से 12000 मीटर की ऊंचाई पर होता है। ये पतले और बिखरे हुए बादल होते हैं जो पंख के समान आपको दिखेंगे। ये हमेशा सफ़ेद रंग के होते हैं। कपासी बादल, यह रोई के समान देखते हैं और ये आप देखेंगे 4000 से 7000 मीटर की ऊंचाई पर बनते हैं। ये छितरे और इधर उधर बिखरे दिखाई देते हैं। ये चपटे आधार वाले होते हैं और शीर्ष गुम्बदानुमा होता है इसका। स्तरीय बादल, ये परतदार चादर जैसे लगते हैं। ये अधिकांश या पूर्ण अक्षा आकाश को ढके रहते हैं और ये दो या तीन किलोमीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। इसमें सतत घर वर्षण के गुण होते हैं। ये बादल सामान्यतः या तो ऊष्मा के द्वारा ह्रास या अलग अलग तापमानों पर हवा के आपस में मिश्रित होने से बनते हैं। वर्षा बादल, वर्षा बादल काले गहरे स्लेटी रंग के होते हैं। यह मध्य स्तरों या पृथ्वी की सतह के काफ़ी नज़दीक बनते हैं। ये सूर्य की किरणों के लिए बहुत ही अपारदर्शी होती हैं। कभी कभी बादल इतनी कम ऊंचाई पर होते हैं कि ये सतह से कुछ छू छूते प्रतीत होते हैं। ये चार मूल रूप से बादल मिलकर निम्नलिखित रूपों के बादल का निर्माण करते हैं। ऊंचे बादल पच्छाभ, पक्षाभ, स्तरीय पच्छाभ, कपासी। मध्य ऊंचाई के बादल स्तरीय मध्य और कपासी मध्य। कम ऊंचाई बादल बादल स्तरीय कपास, स्तरीय वर्षा बादल और कपासी वर्षा बादल। नेफोस्कोप बादलों की दिशा और गति का को मापने वाला यंत्र होता है नेफोस्कोप। वर्षा जल जब जलवाष्प की बूंदें जल के रूप में पृथ्वी पर गिरती हैं उसे हम लोग वर्षा कहते हैं। वर्षा वायु के ठंडा होने की विधियों के अनुसार वर्षा तीन तरह की होती है। एक तो आप लोगों ने सुना होगा संवहनीय वर्षा, जब भूतल बहुत गर्म हो जाता है उसके साथ लगने वाली वायु भी गर्म हो जाती है, वायु गर्म होकर फैलती है और हल्की हो जाती है और यह हल्की वायु ऊपर उठने लगती है और संवहनीय धाराओं का निर्माण करती है। ऊपर जाकर यह वायु ठंडी हो जाती है, इसमें उपस्थित जलवाष्प का संघनन यानी कि बरसात हो जाती है और संघनन से कपासी मेघ बनते हैं जिससे घनघोर वर्षा होती है। इसे ही आप लोग संवहनीय वर्षा कहते हैं। पर्वतकृत वर्षा, जब जलवाष्प से लदी हुई गर्म वायु किसी पर्वत या पठार की ढलान के साथ ऊपर चढ़ना पड़ता है तो वह वायु ठंडी होती है और ठंडी होने से आप देखेंगे संतृप्त हो जाती है और ऊपर चढ़ने से जलवाष्प का संघनन होने लगता है, इसे इससे वर्षा होती है, इसे पर्वतकृत वर्षा कहते हैं। चक्रवाती वर्षा सुना होगा, चक्रवातों द्वारा होने वाली वर्षा को चक्रवाती अथवा वतागी वर्षा कहते हैं। वर्षण, जलवाष्प के संग्रहण के बाद नमी के मुक्त होने की अवस्था को हम लोग वर्षण कहते हैं। यह द्रव या ठोस अवस्था में हो सकता है और वर्षण जब पानी के रूप में होता है तो उसे वर्षा कहते हैं और जब तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से कम होता है तो तब वर्षण हिमतुल तुलों के रूप में होता है जिसे हिमपात कहते हैं।
नमी षटकोणीय रवों के रूप में निर्मुक्त होता है। वर्षा एवं हिमपात के अतिरिक्त वर्षण के दूसरे प्रकार सहिम वृष्टि और करकापात है। कभी कभी वर्षा की बूंदें बादल से मुक्त होने के बाद बर्फ के छोटे गोलाकार ठोस टुकड़ों में परिवर्तित हो जाता है। पृथ्वी की सतह पर पहुंचती है तो इसे ओला पत्थर कहा जाता है। ये वर्षा की जल से बनती है और ठंडी परतों से होकर गुजरती है। बादल फटना भी आप लोगों ने सुना होगा कि बादल फट गया। इसका नुकसान मतलब होता है कि भारी तूफान के साथ असाधारण रूप से भारी बरसात होना, जिसकी उम्मीद ही आपने नहीं की थी, तो आप कह देते हैं कि वर्षा हो गई। चक्रवात, पिति चक्रवात सुने होंगे आप लोग। चक्रवात, पिति चक्रवात, इसकी उत्पत्ति विभिन्न प्रकार की वायु राशियों के मिश्रण के फलस्वरूप वायु की तीव्र गति से ऊपर उठकर बवंडर के रूप में गह, रूप ग्रहण करने से होती है। चक्रवात, इसके केंद्र में आप देखेंगे कम दाब की स्थापना होने पर बाहर की ओर दाब बढ़ता जाता है, समझ रहे हैं, तो ये भी याद रखिए। इसमें अगर आप देखें तो निम्न दाब के चारों तरफ पवनों का परिक्रमण चम चक्रवाती परिसंचरण कहलाता है। प्राय निम्न दाब क्षेत्रों पर वायु अभिसरित होती है और ऊपर उठती है। इसमें चक्रवात में वायु चलने की दिशा, वायु चलने की दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के विपरीत होती है और दक्षिणी गोलार्ध में आप देखें तो घड़ी सुई की दिशा में होती है। टॉर्नेडो, हरिकेन, टाइफून चक्रवात के ही उदाहरण है। और पिति चक्रवात की बात करें तो चक्रवात के उल्टा हो गया। जब केंद्र में दाब अधिक होता है और केंद्र से हवाएं वायु की ओर बाहर की ओर चलती है, इसे चक, पिति चक्रवात कहा जाता है। यानी उच्च वायुदाब क्षेत्र के चारों तरफ पनु, पवनों का परिक्रमण पिति चक्रवाती परिसंचरण कहा जाता है। और उच्च दाब क्षेत्रों में वायु का अवतलन होगा और धरातल पर अपसरित होती होगी और इसमें आप देखेंगे वाताग्र का अभाव होता है। और पिति चक्रवात में वायु की दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के अनुकूल और दक्षिणी गोलार्ध में आप देखेंगे घड़ी की सुइयों के विपरीत होती है। ठीक है, तो चक्रवात में हवा केंद्र की तरफ आती है और ऊपर उठती उठकर ठंडी होती है और वर्षा कराती है, जबकि पिति चक्रवात में मौसम साफ होता है। चक्रवात और पिति चक्रवात में पवनों की दिशा का प्रारूप बात करें, दाब पद्धति हो गई, केंद्रों में दाब की दिशा हो गई और पवनों की दिशा का इसमें उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में। जैसे चक्रवात निम्न वायु दाब रहता है, घड़ी की सुई की घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत दिशा के अनुरूप होता है सुई की, ठीक है। और पिति चक्रवात में आप देखें तो घड़ी की सुई की घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप दिशा में विपरीत होता है। इसमें अगर देखें तो घड़ी की सुई की घड़ी घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होता है इसमें।
और उत्तरी गोलार्ध में। और चक्रवात अगर दक्षिणी गोलार्ध में देखें तो घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप होता है, और प्रति चक्रवात देखें तो घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप रहता है, घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत रहता है। तो ये याद रख सकते हैं आप लोग, कोई बड़ी बात नहीं है। तड़ित झंझा या टॉर्नेडो जिसे कहते हैं, यह भयंकर विध्वंसक अल्पकालीन स्थानीय तूफान है। यह अपेक्षाकृत कम क्षेत्रफल तक ही सीमित रहता है। और तड़ित झंझा उष्ण आर्द्र दिनों में प्रबल संवहन के कारण उत्पन्न होते हैं। और तड़ित झंझा एक पूर्ण विकसित कपासी वर्षी मेघ है जो गरज व बिजली उत्पन्न करते हैं। और जब यह बादल अधिक ऊंचाई तक चले जाते हैं तो जहां तापमान शून्य से कम रहता है और इससे ओले बनते हैं, ओलावृष्टि होती है। और आर्द्रता कम होने पर ये तड़ित झंझा धूल भरी आंधियां लाते हैं। और तड़ित झंझा की विशेषता उष्ण वायु की प्रबल ऊर्ध्व प्रवाह है, जिसके कारण बादलों का आकार बढ़ता है और ये अधिक ऊंचाई तक पहुंचते हैं। इसके कारण वर्षण होता है। भयानक तड़ित झंझा में कभी-कभी वायु आक्रामक रूप में हाथी के सूंड की तरह सर्पिल अवरोहण करती है और इससे केंद्र पर अत्यंत कम वायुदाब होता है और यह व्यापक रूप से भयंकर विनाशकारी होते हैं और इस परिघटना को टॉर्नेडो कहते हैं। और टॉर्नेडो इन्हें मध्य सामान्यतः मध्य अक्षांशों में उत्पन्न होता है। समुद्र पर टॉर्नेडो को जल स्तंभ कहते हैं और यह जल स्थल दोनों में उत्पन्न होता है और इसमें स्थलीय हवाओं का वेग 325 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और संयुक्त राज्य अमेरिका के मिसिसिपी इलाके में इस तूफान को हम लोग टॉर्नेडो कहते हैं। हरिकेन भी आप लोगों ने सुना होगा। अटलांटिक महासागर में उठने वाली और पश्चिमी द्वीप समूह के चारों ओर चलने वाली भयंकर चक्रवाती तूफान है और इसकी गति 121 किलोमीटर प्रति घंटा होता है, 121 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये भी याद रखिएगा। टाइफून की बात करें तो प्रशांत महासागर में उठने वाला और चीन सागर में उठ चलने वाला ये कटिबंध चक्रवात को टाइफून कहते हैं। इसकी गति 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ये आपकी कुछ विश्व की प्रमुख फसलें दी गई, उत्पादक देश दिए गए, इन्हें भी याद रखिएगा। ये फसल हो गई, प्रथम स्थान हो गया, द्वितीय स्थान हो गया, तृतीय स्थान हो गया। मेरा ऐसा मानना है, देखिए इसमें पहले स्थान पर कौन सा है और भारत की स्थिति क्या है, इतना याद रखिएगा, ठीक है। और आपके पास क्षमता है तो आप सब कुछ याद रखिएगा। जैसे गेहूं के उत्पादन में चाइना पहले स्थान पर है, भारत दूसरे स्थान पर है, यूएसए तीसरे स्थान पर है। चावल के में चीन पहले स्थान पर है, भारत दूसरे स्थान पर, इंडोनेशिया तीसरे पर। मक्का में यूएसए प्रथम स्थान पर है, चाइना दूसरे पर, ब्राजील तीसरे पर। कपास में यूएसए पहले पर है, चीन दूसरे पर है, पाकिस्तान तीसरे पर। चाय में भारत पहले पर है, चीन दूसरे पर, श्रीलंका तीसरे पर। गन्ना में भारत पहले पर, ब्राजील दूसरे पर, चीन तीसरे पर। रबड़ में थाईलैंड पहले पर, मलेशिया दूसरे पर, इंडोनेशिया तीसरे पर। तंबाकू चीन और पहले पर, यूएसए दूसरे पर, भारत तीसरे पर। कहवा ब्राजील पहले पर, कोलंबिया दूसरे पर, इंडोनेशिया तीसरे पर। तेलहन में ब्राजील पहले पर, चीन दूसरे पर, भारत तीसरे पर। ये 2020 के हिसाब से है, ठीक है, ये बदलते रहते हैं, याद रख सकते हैं आप लोग।
विश्व के प्रमुख खनिज उत्पादक देश हो गए, ये खनिज हो गए, प्रथम स्थान, द्वितीय स्थान, तृतीय स्थान, इसमें भी उसी तरह से आप याद रख सकते हैं। लोहा पहले पर चीन लोहा में, ऑस्ट्रेलिया दूसरे पर, ब्राजील तीसरे पर। तांबा में चिली पहले पर, चीन दूसरे पर, पेरू तीसरे पर। मैग्नीज में दक्षिण अफ्रीका पहले पर, चीन दूसरे पर, ऑस्ट्रेलिया तीसरे पर। बॉक्साइड में ऑस्ट्रेलिया पहले पर, चीन दूसरे पर और ब्राजील तीसरे पर। जस्ता आप देखेंगे चाइना पहले पर, पेरू दूसरे पर, ऑस्ट्रेलिया तीसरे पर। सोना में आप देखेंगे चाइना पहले पर, ऑस्ट्रेलिया दूसरे पर, रूस तीसरे पर। चांदी में आप देखेंगे तो मैक्सिको पहले पर, चाइना दूसरे पर, पेरू तीसरे पर। कोयला में चीन पहले पर, यूएसए दूसरे पर, भारत तीसरे पर। यूरेनियम में अगर देखें आप लोग तो कजाकिस्तान दूसरे पर, पहले पर, कनाडा दूसरे पर, ऑस्ट्रेलिया तीसरे पर। खनिज तेल में सऊदी अरब पहले पर, यूएसए दूसरे पर, रूस तीसरे पर। प्राकृतिक गैस में यूएसए पहले पर, रूस दूसरे पर, ईरान तीसरे पर। अभ्रक में चाइना पहले पर, यूएसए दूसरे पर, मेडागास्कर तीसरे पर। हीरा में रूस पहले पर, बोत्सवाना दूसरे पर, कनाडा तीसरे पर। क्रोमियम में दक्षिण अफ्रीका पहले पर, कजाकिस्तान दूसरे पर, भारत तीसरे पर है। कैडमियम में चाइना पहले पर, दक्षिण कोरिया दूसरे पर, जापान तीसरे पर है। निकेल में इंडोनेशिया पहले पर, फिलीपींस दूसरे पर, रूस तीसरे पर है। प्लेटिनियम में दक्षिण अफ्रीका दूसरे पहले पर, रूस दूसरे पर, जिम्बाब्वे तीसरे पर। एल्यूमिनियम में चाइना पहले पर, रूस दूसरे पर, भारत तीसरे पर है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। विश्व के प्रमुख विनिर्माण उद्योग हो गए, जैसे उद्योग हुआ उत्पादक देश हो गया। जैसे सूती वस्त्र उद्योग की बात करें, ब्रिटेन, भारत, चीन, रूस। लोहे इस्पात उद्योग की तो संयुक्त राज्य अमेरिका हो गया, यूक्रेन हो गया, जापान, रूस। ऊनी वस्त्र में आप देखेंगे जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन। रेशम रेशमी वस्त्र उद्योग में रूस, जापान, चीन, फ्रांस, भारत। मोर गा, मोटर गाड़ी उद्योग में देखेंगे संयुक्त राज्य America, Japan, Germany, France, Italy, रूस, स्पेन। पोत पोत निर्माण उद्योग में जापान, स्वीडन, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका। वायु निर्माण उद्योग में संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, रूस। रसायन उद्योग में बात करें जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल, संयुक्त राज्य America, Japan, Germany, Great Britain. Nitrogen युक्त उर्वरक में संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान, भारत। फॉस्फोट फॉस्फेट में आप देखेंगे उर्वरक में संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया। पोटास उर्वरक में आप देखेंगे जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो समझ रहे हैं, ये आपके कुछ विश्व के प्रमुख उत्पादक विनिर्माण उद्योग हो गए। क्या हो गए? विनिर्माण उद्योग हो गए। इनसे क्वेश्चंस आते रहे हैं, काफ़ी आते हैं और काफ़ी आते हैं, समझ रहे हैं, काफ़ी आने का मतलब। तो इन्हें आप लोग ज़रूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस आते हैं और आने चाहिए, मेरा भी ऐसा मानना है। अगर हम लोग विश्व के प्रमुख औद्योगिक नगरों की बात करें, और इनसे क्या रहता है कि कई बार क्वेश्चंस आपका पूछ भी लिया है तो आपकी स्क्रीन के सामने आपको दिखाई भी दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए ये आपका हो गया क्या, बेलफास्ट, ये काहे के लिए चर्चित है? जहाज उद्योग उद्योग के लिए। बर बर्मिंघम बर्मिंघम, बर्मिंघम ये लोहा और इस्पात उद्योग के लिए है। एसेन ये जर्मनी में है, लोहा और इस्पात उद्योग के लिए। हवाना सिगार के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। लॉस एंजल्स पेट्रोलियम फिल्म के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। और ये आपका है क्या कोबे, ये भी लोहा इस्पात के लिए है। फिर आप देखें लियोन्स फ्रांस में है, ये सिल्क उद्योग के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। फिर आप देखेंगे मिलान, ये सिल्क वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। फिर आप देखेंगे प्लेमाउथ, ये जहाज निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। सीफी सेफील्ड ब्रिटेन में है, कैंची और छुरी के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। वेनिस ये कांच उद्योग के लिए, वेलिंगटन ये डेयरी उद्योग के लिए, ढाका कालीन उद्योग के लिए, नगोया जहाज निर्माण सूती वस्त्र के लिए। फिर आप देखेंगे चेलिया चेलियाबिंस्क ये लोहा उद्योग के लिए, डेट्राइट ये ऑटोमोबाइल के लिए, ग्लासगो जहाज निर्माण के लिए, हॉलीवुड फिल्म उद्योग के लिए। और फिर आप देखेंगे कंसास ये मांस उद्योग के लिए, क्यू इंजीनियरिंग उद्योग के लिए, मैनचेस्टर सूती वस्त्र उद्योग के लिए, फिलाडेल्फिया लोकोमोटिव के लिए, पीटर्सबर्ग लोहा इस्पात के लिए, सेटल ये वायु उद्यान के लिए, वायु यान निर्माण के लिए, व्लादिवोस्टोक जहाज निर्माण के लिए, मुल्तान मिट्टी के बर्तन के लिए, म्यूनिख जर्मनी में है लेस लेंस निर्माण के लिए, ओसाका सूती वस्त्र और लोहा इस्पात के लिए। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि आपकी कुछ यहाँ क्या है, ये विश्व की प्रमुख जनजातियां हैं, इनसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। ये जनजाति हो गई, उनके संबंधित क्षेत्र हो गए, जैसे जैसे आपका एस्किमो, ये ग्रीनलैंड का ग्रीनलैंड और कनाडा से संबंधित है। किर्गीज ये मध्य एशिया, माओरी न्यूजीलैंड, मसाई पूर्वी अफ्रीका केन्या, बेद्रास श्रीलंका, नेग्रो मध्य अफ्रीका, सेमांग मलेशिया, बुकाधीर साइबेरिया, आइनू जापान, बुशमैन कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना में, रेड इंडियन उत्तरी अमेरिका कनाडा में, पिग्मीज कांगो बेसिन में, बोरो ब्राजील में, इंकाथा दक्षिणी अफ्रीका में, हैदा अमेरिका में। फिर आप देखेंगे आपका है ये क्या, ये है आपका रेड इंडियन और हैदा तार तार ये साइबेरिया में, बद्रो ये अरब में, पपुआ पपुआ आंस न्यूगिनी में, याकू टोंड्रा प्रदेश में, जुलू नेटाल प्रांत दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, विश्व की प्रमुख वनस्पतियां भी हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। जैसे आपका देखिए ट्रोफोफाइट, ये वनस्पति हो गई, ये संबंधित क्षेत्र, ये उष्णकटिबंधीय जलवायु वाली घास और वनस्पति है। हाइग्रोफाइट दलदली भूमि दे रेखीय उष्ण आर्द्रता वाली वनस्पति है। जेरोफाइट ये उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति है। हाइड्रोफाइट ये जल प्लावित क्षेत्रों की वनस्पति है। मेसोफाइट ये शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की वनस्पति है। क्रायोफाइट ये टुंडा और शीत प्रधान क्षेत्रों की वनस्पति है। हेलोफाइट नमकीन क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति है। लेओफाइट ये कड़ी चट्टानों में उगने वाली एक तरह से वनस्पति है, ठीक है। ये जो आपका यहाँ भी याद रखिए, कबीलाई मानवों के कुछ प्रमुख आवास जैसे ओल हो गया, यह यूरोप के काकेशस पर्वतीय और मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली जो मानव प्रजाति है ना, तंबू नुमा आवास बनाती है और यह लकड़ी के ऊपर चमड़ा मढ़कर वृत्ताकार ढांचे में बना होता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और ये फिर इग्लू, ये टुंडा प्रदेश के एस्किमो प्रजातियों द्वारा बर्फ से बनाया गया अर्ध गोलाकार आवास होता है। इजवा, यह उत्तरी रूस के ग्रामीण क्षेत्रों में तिकोनी नदी दीवारों, रंगीन दीवारों से बना मानव आवास होता है। क्राल, ये अफ्रीका के वांटू और काफिर तथा नेटाल दक्षिण अफ्रीका के जुलू प्रजातियों द्वारा घास से निर्मित मानव अधिवास होता है। तिपी, यह रॉकी पर्वत अमेरिका के पूर्वी भागों में निवास करने वाले रेड इंडियनों द्वारा निर्मित तंबू के आकार का आवास होता है, जो मुख्यतः बेसल बैल के चमड़े से बनाया जाता है। यूर्त, ये आप देखेंगे यह मध्य एशिया के स्टेपी क्षेत्र में के निवासियों खिरगीज, कालमुख और कज्जाक द्वारा पशुओं की खालों से निर्मित अब अस्थायी मानव आवास होता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, इन्हें याद रखिएगा लेकिन आप लोग, ठीक है। ये आपके क्या है, विश्व के प्रमुख भौगोलिक उपनाम। जैसे आप देखिए कि ये है आपका सात पहाड़ियों का नगर, सात पहाड़ियों का नगर रोम को कहते हैं, इटली को। पॉप का नगर रोम को कहते हैं, रक्तवर्ण महिला रोम को कहते हैं। प्राचीन विश्व की समग्र, प्राचीन विश्व की सामग्री ये रोम को कहते हैं। पश्चिमी का Babylon Rome, eternal city holy city Rome, Antilles का मोती क्यूबा को, sugar bowl of the world Cuba को, गगनचुंबी इमारतों का नगर न्यूयॉर्क को, pearl of the Orient Singapore को, क्वेटर सिटी फिलाडेल्फिया को, हवा में हवा वाला शहर गार्डन सिटी शिकागो को, चीन का शोक हांगहो नदी पीली नदी को, निरंतर बहने वाली झरनों का शहर क्विटो इक्वाडोर को, hermit kingdom Korea, land land of morning calm ये कोरिया को, land of the gold golden fleece ये ऑस्ट्रेलिया को, land of kangaroo Australia, land of golden bull Australia, land of thousand lakes Finland को, किसे? फिनलैंड को। फिर लैंड लैंड में आप लोग सोचे कि ऑस्ट्रेलिया होगा, ये याद रखिएगा। Land of midnight sun Norway को, भूमध्य सागर का द्वार जिब्राल्टर, हॉली लैंड ये जेरूसलम इजराइल का, granite city Aberdeen Scotland, एमराल्ड द्वीप आयरलैंड, नील नदी के then Mexico, Empire City New York USA, Queen of Adriatic Venice Italy, अरब सागर की रानी पूर्व का वेनिस कोची भारत को, प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप स्विट्जरलैंड, सूर्योदय का देश Japan, land of thunderbolt, land of thunder thunderbolt Bhutan को, land of white elephants Thailand को, land of the thousand elephants Laos को, लिली का देश कनाडा को, never Neverland Paris of north को, हेरिंग पॉन्ड अटलांटिक महासागर, संसार की छत पामीर का पठार, Venice of the world Stockholm Sweden, गोरों की कब्र गिनी तट को, land of fakes Scotland, cockpit of Europe Belgium, city of golden gate San Francisco संयुक्त राज्य अमेरिका, स्वप्निल मीनारों का शहर ऑक्सफोर्ड को इंग्लैंड, दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को, अंध महाद्वीप अफ्रीका, स्वेडेम पेकोड़ा का देश पैगोड़ा का देश म्यांमार, संसार की रोटी भंडार, संसार की रोटी भंडार, संसार का रोटी भंडार पेरिज ऑफ नॉर्थ अमेरिका, संसार का निर्जनतम द्वीप त्रिस्तान डी कुन्हा, सात टापुओं का नगर मुंबई भारत, पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका जापान को, फॉरबिडन सिटी लिहासा तिब्बत को, इंग्लैंड का बगीचा कैंट इंग्लैंड को, भारत का बगीचा बेंगलुरु को, आंसुओं का प्रवेश द्वार बाब अल माऊ जल डमरू स्थल को, ठीक है। मोतियों का द्वीप बहरीन को, यूरोप के बारूद का पीपा बाल्कन को, land of setting sun Britain, Suez शहर बेलग्रेड यूगोस्लाविया, भारत का मसालों का बगीचा केरल भारत, स्मारकों की नगरी वियना ऑस्ट्रिया, विश्व की जन्नत पेरिस फ्रांस, एशिया का Paris Thailand, island island of cloves ये जंजीबार तंजानिया को, garden of heavens of South Africa Natal ये दक्षिण अफ्रीका में, pillars of Hercules Straits of Gibraltar को, पवन चक्रियों की भूमि नीदरलैंड, हिंद महासागर का मोती पूर्व का मोती श्रीलंका को, सुकुमार फूलों का देश जापान को, पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन जापान को, ठीक है। ये विश्व के प्रमुख स्थान हो गए, इन्हें विश्व प्रसिद्ध स्थान याद रखिएगा, जैसे अल अक्सा, वेलिंग बाल, टेंपल माउंट, ये सभी आपको जेरूसलम इजराइल में देखने को मिलेंगे। बर्मिंघम पैलेस और बिलिंग्स गेट लंदन इंग्लैंड में, ठीक है। और ग्राउंड कैन्यन ए अरिजोना यूएसए में, झुकी हुई मीनार पीसा इटली में, मर्डेका पैलेस जकार्ता इंडोनेशिया में, पार्सिलिन टावर नानकिंग चीन में, रेड स्क्वायर क्रेमलिन मास्को में, स्फिंक्स पिरामिड ये मिस्र में, सेंट सोफिया कंस्टेंटिनोपल में, Brandenburg Gate Brown South South Berlin Germany में, Colosseum Rome Italy, Kaaba Mecca Saudi Arab में, Louvre Eiffel Tower Paris France में, पोटाला ल्हासा तिब्बत में, स्वीट ड्रैगन पेगोडा रंगून म्यांमार में, Broadway Street Statue of Liberty और एम्पायर स्टेट बिल्डिंग ये न्यूयॉर्क यूएसए में, White House Pentagon Washington DC USA में, ओपेरा हाउस सिडनी में, ठीक है। फिर आप देखेंगे इसकी प्रमुख भौगोलिक खोजें हो गई। आर एमन एमंडसन नॉर्वे, इन्होंने दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति था 1911 में। रॉबर्ट पेरी अमेरिका का था, उत्तरी ध्रुव की खोज की थी 1909 में। कोलंबस इटली का था, पश्चिमी द्वीप समूह चौदह सौ बानवे में और दक्षिण अमेरिका की चौदह सौ अंठानवे में इसने खोज की थी। जॉन कैवेट इटली का था, न्यू फाउंडलैंड की चौदह सौ संतानवे में इसने खोज की थी। कैप्टन कुक इंग्लैंड का था, हवाई द्वीप समूह की सत्रह सौ सत्तर में इसने खोज की थी। कॉपरनिकस पोलैंड का था, सौरमंडल की खोज की थी इसने 1540 में। फर्दीन फर्दिनंद दा ले ले पेप्स सुएज नहर का निर्माण किया था चौदह सौ माफ करिए अठारह सौ उनहत्तर में। केपलर जर्मन का था, ग्रहों का गति नियम खोजा था सोलह सौ में। लैंडवर्ग लिंडबर्ग ये प्रथम सोलो उड़ान पेरिस से न्यूयॉर्क तक 1927 की। वास्को डी गामा पुर्तगाली था, केप ऑफ गुड हो, हो, होकर भारत आगमन किया था, चौदह सौ अंठानवे की बात है। फ्रिट्ज ये आप देखें फ्रीड जॉफ नॉनसेन ये ग्रीनलैंड उत्तरी ध्रुव का पहाड़ी भाग इसने देखा था पहली बार अठारह सौ अठासी में खोजा था। फर्नांडो मैगलन देल कानो ये और विश्व का भ्रमण इसने किया था, ये अटलांटिक के दक्षिण से प्रशांत महासागर की खोज की थी इसने, ठीक है। बार्थोलोमियो डियाज पुर्तगाली था, उत्तम आशा अंतरीप की चौदह सौ अठासी में। ओबेल टस्मान ये न्यूजीलैंड का, न्यूजीलैंड की चौदह सोलह सौ बयालीस में, ऑस्ट्रेलिया की सोलह सौ चवालीस में। जैक कार्तियर फ्रांस का था, कनाडा की खोज की थी। कार्टेज स्पेन का था, मैक्सिको की पंद्रह सौ उनसठ में उन्नीस में। प्रशांत महासागर महासागर का नामकरण मैगलन के नाम पर ही रखा गया है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। भौगोलिक खोजों के प्रोत्साहन देने में जिन शासकों ने प्रमुख भूमिका निभाई उनमें पुर्तगालों के राजकुमार हेनरी द नेविगेटर तथा स्पेन की महारानी इसाबेल प्रमुख थी। यूरोपवासियों ने कंपास का ज्ञान अरबों से सीखा था, ठीक है। विश्व के महासागरों की बात करें तो प्रशांत महासागर हो गया, इसका क्षेत्रफल अगर आपसे पूछे तो सोलह करोड़ संतावन लाख तिरपन हजार, माफ करिए सोलह करोड़ संतावन लाख तेईस हजार सात सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसका सबसे गहरा स्थान है मैरियाना गर्त, ग्यारह हजार बाईस मीटर है। अटलांटिक महासागर, इसका क्षेत्रफल पूछे तो अगर आपसे तो आठ करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर। प्यूरेडेटो रिको गर्त इसकी सबसे गहरा स्थान है, आठ हज़ार तीन सौ बानवे मीटर है। हिंद महासागर ये सात करोड़ चौंतीस लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर, सुंडा गर्त इसकी सबसे गहरा स्थान है, आठ हज़ार एक सौ बावन मीटर है। आर्कटिक महासागर एक करोड़ चालीस एक करोड़ चालीस लाख छप्पन हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यूरेशियन बेसिन इसका सबसे गहरा स्थान है, पाँच हजार चार सौ पचास। अंटार्कटिक महासागर इसके बारे में अभी अपर्याप्त सूचना है, ठीक है। विश्व की प्रमुख नहरें हैं, इन्हें भी देखिए। सू नहर ये संयुक्त राज्य अमेरिका में सुपीरियर झील को हुरन झील से जोड़ती है। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि सू नहर कहाँ है, किन किन को जोड़ती है। तो सू नहर आपको संयुक्त राज्य अमेरिका में देखने को मिलेगा, सुपीरियर झील और ह्यूरन झील को जोड़ती है। इरी झील ये संयुक्त राज्य अमेरिका में इरी झील और मिशिगन झील को जोड़ती है। फिर आप देखेंगे आपका क्या है, गोटा नहर ये स्वीडन में देखेंगे स्कॉटहोम इसको स्टॉकहोम और गुटेनबर्ग को के बीच है। कील नहर जर्मनी में है, ये उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच है। उत्तरी सागर नहर ये नीदरलैंड में उत्तरी सागर और एम्स्टर्डम के बीच है। मैनचेस्टर नहर ग्रेट ब्रिटेन में है, मैनचेस्टर और लिवरपूल के बीच। न्यू वाटर वे ये नीदरलैंड में उत्तरी सागर और रा, रॉटरडम के बीच। वोल्गा डान नहर ये रूस में रोस्टोव और स्टालिनग्राड के बीच। बेलेंड नहर कनाडा में है, इरी और ओंटारियो के बीच। केपी नहर भारत में है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच। सुएज नहर मिस्र में है, लाल सागर और भूमध्य सागर के बीच। पनामा नहर पनामा में है, कैरिबियन सागर और प्रशांत महासागर के मध्य। अल्बर्ट नहर पश्चिमी यूरोप में है, एंटवर्प लीग और बेने बेनेलक्स को जोड़ती है, ठीक है। और सुएज नहर की अगर हम बात करें तो इससे क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है। इसका निर्माण अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। इसके निर्माण का कार्य अठारह सौ चौवन में एक फ्रांसीसी इंजीनियर फर्दिनंद द ले लेप्स ने ले पेप्स को सौंपा गया था। इस नहर की लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर है, औसत गहराई सोलह दशमलव पाँच मीटर है और अधिकतम चौड़ाई इसकी अधिकतम चौड़ाई तीन सौ पैंसठ मीटर है, न्यूनतम चौड़ाई साठ मीटर है। इस नहर के उत्तरी प्रवेश द्वारा यानी भूमध्य सागर की ओर पोर्ट सईद है और दक्षिणी प्रवेश द्वारा यानी कि लाल सागर की ओर पोर्ट सुएज देखने को मिलेगा। इस शहर के उत्तरी भाग में लिटिल झील है, मध्य भाग में आप देखेंगे टिमसा झील है और दक्षिण भाग में ग्रेट बी बीटर झील है और ये सभी खारे खारे पानी की झीलें हैं। इस नहर के पश्चिमी किनारे पर इस्मा ई इस्माइलिया नगर है और उन्नीस सौ छप्पन में मिस्र द्वारा इस नहर का राष्ट्रीयकरण किया गया था। एक पनामा नहर के बारे में सुने होंगे, तो इसका निर्माण 14 अगस्त 1914 में हुआ था। 15 अगस्त 1914 को यह जलपोतों के आवागमन के लिए खोला गया था और इस नहर की कुल लंबाई बयासी किलोमीटर है, औसत चौड़ाई 90 मीटर है, न्यूनतम गहराई 12 मीटर है, ठीक है। और यह है नहर पनामा स्थल स्थल डमरू डमरू मध्य को काट पर कर बनाया गया है। प्रारंभ में इस पर अमेरिका का अधिकार था, परंतु सन 2000 में इस पर पनामा का अधिकार हो गया। और इसमें आप देखें जलपास प्रणाली है, गाटुन झील पनामा में स्थित एक कृत्रिम मीठे पानी की झील है। यह पनामा नहर का हिस्सा है और इस नहर का लगभग 33 किलोमीटर हिस्सा इस झील से होकर गुजरता है। इसके जल स्तर की ऊंचाई 26 मीटर है। इसमें प्रवेश करने के लिए जहाजों को लॉक्स के सहारे ऊपर उठाना पड़ता है। ठीक है, विश्व की प्रमुख जल संधियों की बात करें अगर हम लोग, तो अगर जल संधियों की बात करें तो जल संधि, जल संधियां दो भिन्न जल राशियों की जुड़ को जोड़ती हैं और दो स्थल खंडों को अलग करती हैं। जैसे मल, मलक्का जल संधि अंडमान और सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है और मलक्का प्रायद्वीप को सुमात्रा द्वीप से द्वीप से अलग करती है। तो जल संधियों को भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चन आते रहे हैं। बेरिंग, जिब्राल्टर, बाव, एल मंडो, बास्फोरस और टॉरेस जैसी जल संधियां महाद्वीपीय विभाजक हैं। सुंगारू व डोवर जैसी जल संधियों से होकर स्थल भागों को जोड़ने वाले वाला Railway सुरंग बनाया गया। जिब्राल्टर को भूमध्य सागर की कुंजी भी कहा जाता है और भूमध्य सागर की सीमाएं यूरोप, एशिया, अफ्रीका तीनों महाद्वीपों से मिलती है। माल्टा देश भूमध्य सागर में अवस्थित है। यह तीन द्वीपों माल्टा, गोजो गोजो कोमिनो से मिलकर बना है। इसकी राजधानी वेलेटा है। ठीक है, देखिए ये अंडमान आपकी जल संधि हो गई, किन किन को जोड़ती हैं और भौगोलिक स्थिति, जैसे मलक्का हो गई, ये अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है। इंडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया के बीच आपको देखने को मिलेगी इसकी भौगोलिक स्थिति। पाक ये मन्नार और बंगाल की खाड़ी को जोड़ती है भारत श्रीलंका के बीच। लोजोन ये दक्षिण चीन सागर फिलीपींस को जोड़ती है, ताइवान फिलीपींस की भौगोलिक स्थिति देखने को मिलेगी। बेरिंग, बेरिंग सागर और चुक्सी सागर को जल अलास्का रूस के बीच। डेविस बेफिन खाड़ी और अटलांटिक महासागर को ग्रीनलैंड कनाडा के बीच। डेनमार्क उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर को आइसलैंड ग्रीनलैंड के बीच देखने को मिलेगा। डोवर जल संधि इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ती है इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। हडसन, हडसन की खाड़ी व अटलांटिक महासागर को जोड़ती है कनाडा में। जिब्राल्टर भूमध्य सागर व अटलांटिक महासागर को जोड़ती है ये स्पेन मोरक्को में। कोरिया जापान और सागर और पूर्वी चीन सागर को जापान कोरिया के बीच। मैगलन प्रशांत व दक्षिण अटलांटिक महासागर महासागर को जोड़ती है चिली के पास में। और फ्लोरिडा ये मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है अमेरिका क्यूबा में। बॉस ये तस्मान सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है ऑस्ट्रेलिया में। कुक दक्षिणी प्रशांत महासागर न्यूजीलैंड में। सुंडा जावा सागर हिंद महासागर और इंडोनेशिया में। टोकरा टोकरा ये पूर्वी चीन सागर और प्रशांत महासागर में जापान में देखने को। यूकाटन मैक्सिको की खाड़ी और कैरिबियन सागर में देखने को मिलेगा मैक्सिको क्यूबा में। ओरेंटो ये एड्रियाटिक सागर और, और आयोनियन सागर को जोड़ती है इटली अल्बानिया में। नॉर्थ चैनल आयरिश सागर और अटलांटिक महासागर में जोड़ती है आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच। हारमुज फारस की खाड़ी व ओमान की खाड़ी ये ओमान और ईरान के बीच है। टारस ये अराफुआ सागर और पापुआ की खाड़ी न्यू गिनी ऑस्ट्रेलिया के बीच।
डार्डेनलीज मरमरा सागर और एल एजियन सागर को जोड़ती है। टर्की के आस आपको भौगोलिक स्थिति देखने को मिलेगी इसकी। बास्फोरस काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ती है टर्की के। बेल द्वीप सेंट लॉरेंस खाड़ी और अटलांटिक महासागर को कनाडा के पास। फोबेक्स जल संधि ये तस्मान सागर और जावा सागर को न्यूजीलैंड। कारीमाटा ये दक्षिण चीन सागर और जावा सागर को इंडोनेशिया के पास। मक्कासार ये जावा सागर और सेलिवेज को जोड़ती है इंडोनेशिया के। सुगारू जापान सागर और प्रशांत महासागर को जापान के पास। सुसीमा ये जापान सागर और पूर्वी चीन सागर को जापान के पास। ठीक है। बाओ एल मंडप लाल सागर और अरब सागर को यमन जिबूती के पास आपको इसकी भौगोलिक स्थिति देखने को मिलेगी। विश्व के प्रमुख जल डमरू हैं जी, जैसे जल डमरू हो गए, संबंधित सागर हो गए, भू भाग जिनको अलग करती है। बेरिंग ये आर्कटिक और बेरिंग सागर को अलास्का संयुक्त राज्य अमेरिका व रूस के को अलग करती है। ठीक है। जिब्राल्टर भूमध्य सागर अटलांटिक के बीच और संबंधित सागर हैं। यूरोप, स्पेन व अफ्रीका को अलग करती है। डोवर ये आप देखेंगे उत्तरी सागर और अटलांटिक, ब्रिटेन और फ्रांस को। मलक्का ये जावा सागर, बंगाल की खाड़ी, मलाया और सुमात्रा। फ्लोरिडा मैक्सिको की खाड़ी, अटलांटिक, फ्लोरिडा संयुक्त राज्य अमेरिका, वेस्ट इंडीज। पाक बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, भारत और श्रीलंका के बीच देखने को मिलेंगे। ये विश्व की प्रमुख नदियां हैं। ये नाम हो गए उनके, उद्गम स्थान हो गए, गिरने का स्थान, लंबाई। नील नदी विक्टोरिया झील में इसका उद्गम स्थल है बुरुंडी। भूमध्य सागर में गिरती है। इसका इसकी लंबाई अगर पूछे तो 6690 किलोमीटर है। अमेजन ये लेगो विल फेरो से निकलती है, अटलांटिक महासागर में गिरती है, 6296 किलोमीटर में है। मिसिसिपी मिसोरी ये रेड रॉक स्रोत है इसका अमेरिका में, मैक्सिको की खाड़ी में जा गिरती है, 6240 किलोमीटर है इसकी लंबाई। यांगसी तिब्बत का पठार में है और चीन सागर चीन में गिरती है, चीन सागर में पाँच हज़ार सात सौ संतानवे। ओबे अल्टाई पर्वत पर इसका उद्गम स्थल है। ओब नदी ओब घाड़ी में गिरती है, खाड़ी में पाँच हज़ार पाँच सौ सड़सठ किलोमीटर है। होंगहो क्यू क्यून लून पर्वत से निकलती है, चेहल की खाड़ी में गिरती है, चार हज़ार छः सौ सड़सठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। इनिसी रानो ओला पर्वत से निकलती है, आर्कटिक महासागर में गिरती है, चार हज़ार पाँच सौ पाँच पाँच सौ छः किलोमीटर इसकी लंबाई है। कांगो लू आला अलाया व लया ला आया ला अपूला के संगम से निकलती है, अटलांटिक महासागर में गिरती है, चार हज़ार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है। आमूर सिल्का रूस आर्गुन के संगम से निकलती है, टार्टर स्टेट में गिरती है, मिलती है और ये चार हज़ार तीन सौ बावन किलोमीटर इसकी लंबाई है। लीना ये बैकाल पर्वत रूस से निकलती है, आर्कटिक महासागर में गिरती है, चार हज़ार दो सौ अड़सठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। मैकेंजी फेनले नदी के मुहाने से निकलती है, ब्यू फोर्ट सागर में गिरती है, चार हज़ार दो सौ इकतालीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। नाइजर गिनी अफ्रीका से निकलती है और गिनी की खाड़ी में गिरती है, चार हज़ार एक सौ चौरासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। मेकांग तिब्बत के पठार से निकलती है, दक्षिण चीन सागर में गिरती है और चार हज़ार तेईस किलोमीटर इसकी लंबाई है। बोल्गा बिल वल्डाई पठार रूस से निकलती है, कैस्पियन सागर में गिरती है और तीन हज़ार छः सौ सतासी किलोमीटर की लंबाई है। सैन फ्रांसिस्को दा मिनास गिटेस ब्राजील से निकलती है, हिंद महासागर में गिरती है, तीन हज़ार एक सौ अंठानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। सेंट लॉरेंस ऑन्टारियो झील से निकलती है, सेंट लॉरेंस की खाड़ी से गिर में गिरती है, तीन हज़ार अंठावन किलोमीटर इसकी लंबाई है। ब्रह्मपुत्र ये मानसरोवर झील से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है, उनतीस सौ किलोमीटर इसकी लंबाई है। सिंधु मानसरोवर झील के पास से निकलती है, अरब सागर में गिरती है, अट्ठाईस सौ अट्ठाईस, दो हज़ार आठ सौ अस्सी यानी कि अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर की लंबाई है। डेनूब नदी ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी से निकलती है, काला सागर में गिरती है और अट्ठाईस सौ बयालीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। फरात कारासुन और मूरत नहरी संगम से निकलती है, सत अल अरब में गिरती है, सत्ताईस सौ निन्यानवे, दो हज़ार सात सौ निन्यानवे किलोमीटर है। मेकांग नदी थाईलैंड, कंबोडिया, लाओस, चीन, म्यांमार, वियतनाम से होकर बहती है मेकांग नदी, समझ रहे हो इसकी। डार्लिंग नदी ये ऑस्ट्रेलिया से निकलती है, मरे नदी में मिलती है, सत्ताईस सौ यानी कि दो हज़ार सात सौ नवासी किलोमीटर की लंबाई है। मरे ये ऑस्ट्रेलियन अल्पस से निक-, अल्पस से निकलती है, हिंद महासागर में गिरती है, पच्चीस सौ नवासी किलोमीटर में फैली हुई है यानी कि बहती है। नेल्सन बो नदी का ऊपरी भाग है, हडसन की खाड़ी में गिरती है, पच्चीस सौ पचहत्तर यानी कि दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर किलोमीटर में फैली हुई है, लंबाई है इसकी। पराग्वे मांटोग्रासो से निकलती है ब्राजील से, पेराना नदी में मिल जाती है, पच्चीस सौ उनचास इसकी किलोमीटर में लंबाई है। यूराल दक्षिण यूराल पर्वत रूस से निकलती है, कैस्पियन सागर में मिल जाती है, पच्चीस सौ तैंतीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। गंगा गौमुख हिमानी से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में गिरती है, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। आमू दरिया निकोलस सैंडी पामीर से निकलती है, अरब सागर में गिरती है, चौदह सौ माफ करिए चौबीस सौ चौदह इसकी लंबाई है। साल्विन तिब्बत क्यूनोलुन पर्वत के दक्षिण से निकलती है, मार्तावान की खाड़ी में गिरती है, चौबीस सौ चौदह इसकी लंबाई है। अरकांसास ये मध्य कोलोराडो से निकलती है, मिसिसिपी नदी में मिलती है, तेईस सौ अड़तालीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। कोलोराडो एक ग्रैंड कंट्री से निकलती है, कैलिफोर्निया की खाड़ी में मिलती है, ते-, तेईस सौ तैंतीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। नीपर बलडाई पर्वत रूस से निकलती है, काला सागर में जाकर मिलती है, बाईस सौ चौरासी इसकी लंबाई है किलोमीटर में। ओहियो ये पॉटर कंट्री पेंसिल्वानिया से निकलती है, मिसिसिपी, मिसिसिपी में मिल जाती है नदी में और इक्कीस सौ दो किलोमीटर इसकी लंबाई है। इरावती माली और नामी नदी का संगम है, बंगाल की खाड़ी से निकल में गिरती है, दो हज़ार बानवे किलोमीटर में जाती है। ऑरेंज लेसोतो से निकलती है, अटलांटिक महासागर में मिलती है, दो हज़ार बानवे किलोमीटर में फैली हुई है। और निको सेरा सेरा परिमा पर्वत से निकलती है, अटलांटिक महासागर में मिल जाती है, दो हज़ार बासठ किलोमीटर में है इसकी लंबाई। कोलंबिया, कोलंबिया झील कनाडा से निकलती है, प्रशांत महासागर में मिलती है, उन्नीस सौ तिरासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। डॉन टूला रूस से निकलती है और ये आप देखेंगे अजोव सागर में मिलती है, उन्नीस सौ अड़सठ इसकी लंबाई है। फिर आप देखेंगे टेगरिस, ये आपकी टॉरस पर्वत टर्की से निकलती है, सत अरब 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 में गिल जा मिल जाती है, अठारह सौ निन्यानवे इसकी लंबाई है, ठीक है। डार्लिंग नदी की लंबाई उसके सहायक नदियां बालोनी और कॉन डोमिन कल गोरा को मिलाकर है। आसवन बांध आसवन बांध और नासिर झील झील नील नदी पर है और हूवर बांध आप देखेंगे कोलोराडो नदी पर है। मिसिसिपी मिसोरी नदी विश्व का सबसे बड़ा नदी तंत्र बनाती है और यह नदी पक्षी पाद डेल्टा बनाती है। परित्यक्त डेल्टा का उदाहरण है होंगो नदी द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। विक्टोरिया जलप्रपात बकरीबा बांध जम्बेजी नदी पर है। कांगो या जायरे नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है। लिम्पोपो नदी दक्षिण अफ्रीका मकर रेखा को दो बार काटती है। माही नदी भारत कर्क रेखा को दो बार काटती है माही नदी। अमूर नदी चीन व रूस की सीमा बनाती है। तो ये नदियों की कहानी खत्म हो गई। नदियों के बारे में याद रखिएगा। एक और इनके बारे में पॉइंट याद रखिएगा, नदियों के किनारे बसे जो प्रमुख नगर हैं आपके, जैसे बगदाद हो गया इराक का नगर है, ये टाइग्रिस नदी के किनारे बसा है। बर्लिन जर्मनी का है स्प्री नदी के। पर्थ ऑस्ट्रेलिया का है स्वान नदी के। वर्सा पोलैंड का है विस्टुला नदी के। असवान मिस्र का है नील नदी के। सेंट लुइस अमेरिका का है मिसिसिपी नदी के। रोम इटली का है टाइबर नदी के। लंदन इंग्लैंड का है टेम्स नदी के। पेरिस फ्रांस का है सीन नदी के। मास्को रूस का है मोस्कावा नदी के तट पर। प्राग चेक गणराज्य का है विंतावा नदी के। बॉन जर्मनी का है राइन नदी के। खार्तूम सूडान का है नील नदी के। काहिमा मिस्र का है नील नदी के, ठीक है। और ब्यूनस आयरस ये अर्जेंटीना का है ला लाट ला ला प्लाटा नदी के। अंकारा टर्की का है किजिल नदी के। डुंडी स्कॉटलैंड का है टे नदी के किनारे। लिवरपूल इंग्लैंड का है मर्सी नदी। कोलोन जर्मनी का है राइन नदी। मांटी मांटियल कनाडा का है सेंट लॉरेंस नदी। सिडनी ऑस्ट्रेलिया का है डार्लिंग नदी के। बेलग्रेड ए, सर्बिया का है डेन्यूब नदी। बुडापेस्ट हंगरी का है डेन्यूब नदी। तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ भी है बस वॉशिंगटन संयुक्त राज्य अमेरिका का है पोटोमेक नदी के। वियना ऑस्ट्रेलिया का है डेन्यूब नदी। टोक्यो जापान का है अराकावा नदी। शंघाई चीन का है यांग टी सी क्यांग। यांगून म्यांमार का है इरावती नदी के। ओटावा ये कनाडा का है सेंट लॉरेंस। न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका का है हडसन नदी के। मैड्रिड स्पेन का है मैजेनसेस नदी के। लिस्बन पुर्तगाल का है टंगस नदी के। डबलिन आयरलैंड का है लिफे नदी के। चटगांव बांग्लादेश का है कर्णफुली नदी के। हेमबर्ग जर्मनी का है एल्ब नदी के। शिकागो अमेरिका का है शिकागो नदी। ब्रिस्टल इंग्लैंड का है एवन नदी। बसरा इराक का है सत अल अरब नदी के। क्यूबेक कनाडा का है सेंट लॉरेंस नदी के। लेनिनग्राद रूस का है नेवा नदी के। स्टालिनग्राड ये रूस का है वोल्गा नदी के किनारे, ठीक है। किसका? रूस का है और स्टालिनग्राड रूस का, वोल्गा क्यू यूक्रेन का है नीपर नदी के। दावोस स्विट्जरलैंड का है लैंड लैंड वासन नदी के। काबुल अफगानिस्तान का है काबुल नदी के। लाहौर पाकिस्तान का है रावी नदी के। कराची पाकिस्तान का सिंधु नदी के। दजला और फरात की सम्मिलित धारा सत अल अरब कहलाती हैं। क्या कहलाते हैं? सत अरब अल अरब, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं और पूछे जाते रहना भी चाहिए, पूछे जाते रहना चाहिए या नहीं, क्या आपकी राय क्या है, आप लोग भी बताइएगा। आपको जो विश्व के प्रमुख जलप्रपात हैं ना, इनको भी देख लीजिए, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो ये आपके जलप्रपात हो गए और जिस देश में है उस देश का नाम हो गया, इसकी ऊंचाई हो गया। जैसे एंजल, ये आपका बेनो वेनेजुएला में देखने को मिलेगा, इसकी ऊंचाई है नौ सौ उन्यासी मीटर। यो योसेमाइट ये कैलिफोर्निया में सात सौ उनतालीस मीटर इसकी ऊंचाई है। द मर, मर्डाल फॉसेन ये नॉर्वे में छः सौ पचपन मीटर है। तुगेला दक्षिणी अफ्रीका में ये छः सौ चौदह इसकी मीटर ऊंचाई है। कुकवेनन ये वेनेजुएला में छः सौ दस मीटर इसकी ऊंचाई है। विक्टोरिया जिम्बाब्वे और जाम्बिया की सीमा पर देखने को मिलेगा, एक सौ आठ मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। और ये आप देखेंगे सूथरलैंड, ये आपका न्यूजीलैंड में देखने को मिलेगा पाँच सौ अस्सी मीटर। लिब्बोन, माफ करिए रिब्बोन, ये कैलिफोर्निया में चार सौ इक्यानवे मीटर। ग्रेट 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 कमारना ये गुहाना में देखने को मिलेगा चार सौ अट्ठासी मीटर। डिल्ला ये कनाडा में चार सौ दस चार सौ चालीस मीटर। गवारनी गवारनी फ्रांस में चार सौ बाईस मीटर। जॉग गरसोप्पा ये भारत में दो सौ पचपन मीटर। न्याग्या ये कनाडा अमेरिका की सीमा पर देखने को मिलेगा तिरपन दशमलव छह मीटर है। एंजल जलप्रपात कौन सा? एंजल जलप्रपात कैरी कैरो नदी पर और नियाग्रा जलप्रपात सेंट लॉरेंस नदी पर है। विक्टोरिया जलप्रपात आपको जम्बेजी नदी पर देखने को मिलेगा। बो योमा जलप्रपात जेरे नदी पर और स्टैनली जलप्रपात आपका कांगो नदी पर देखने को मिलेगा। एंजल विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है और जॉग जलप्रपात शरावती नदी पर आपको देखने को मिलेगा। इसे महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, ठीक है। ये आपकी कुछ महत्वपूर्ण झीलें हैं, इन झीलों को भी याद रखिएगा। ये इनका नाम हो गया, संबंधित क्षेत्र हो गया, क्षेत्रफल हो गया, वर्ग किलोमीटर में है, इस बात को जरूर नोट करिएगा। जैसे कैस्पियन सागर है, ये आपको रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान और ईरान में देखने को मिलेगा। अगर इसका क्षेत्रफल देखें तो तीन लाख इकहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। सुपीरियर झील ये अमेरिका कनाडा में देखने को मिलेगा, बयासी हजार बयासी हजार सौ किलो सौ वर्ग किलोमीटर में है। विक्टोरिया झील केन्या, युगांडा, तंजानिया में देखने को मिलेगा, उनहत्तर हजार चार सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। अरल सागर झील ये कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान में देखने को मिलेगा, अड़सठ हजार वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। ह्यूरन झील संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में ये उनसठ सौ उनसठ हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई। मिशिगन झील संयुक्त राज्य अमेरिका में सत्तावन हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। टंगानिका झील ये तंजानिया, जेम्बे, जे, जेम्बिया और जेरे में बत्तीस हजार नौ सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। बैकाल झील रूस में इकतीस हजार सात सौ बाईस वर्ग किलोमीटर में फैली हुई। मलावी झील मलावी और मोजाम्बिक में है उनतीस हजार छः सौ चार वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। ग्रेट स्लेव झील कनाडा में है अट्ठाईस हजार पाँच सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। एरी झील एरी झील संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में देखने को मिलेगा पच्चीस हजार छः सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। विनीपेग झील कनाडा में चौबीस हजार तीन सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। ओरेंटियो झील ये संयुक्त राज्य अमेरिका कनाडा में उन्नीस हजार दस वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। बालखस झील ये कजाकिस्तान में अठारह हजार दो सौ साठ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। चाड झील, ये चाड झील की बात करें तो नाइजीरिया में देखने को मिलेगा, नाइजीरिया, नाइजर, चाड व चाड कैमरून में, और सत्रह हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। बालखस झील को भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे लडोगा झील रूस में सत्रह हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में। ओनेगा झील रूस में ही है नौ हजार सात सौ बीस वर्ग किलोमीटर में। आयर झील ऑस्ट्रेलिया में है नौ हजार तीन सौ वर्ग किलोमीटर में। टेटिकाका ये पेरू बोलीविया में है आठ हजार तीन सौ वर्ग किलोमीटर में। निकारागुआ झील निकारागुआ में है आठ हजार एक सौ संतावन वर्ग किलोमीटर में। आथावास्का झील ये कनाडा में सात हजार नौ सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर में। रेंडियर झील ये आपको कनाडा में देखने को मिलेगा छह हजार छह सौ पचास वर्ग किलोमीटर में। रुडोल्फ झील ये केन्या में छह हजार चार सौ पाँच वर्ग किलोमीटर में। इसिक कुल झील ये किर्गिस्तान में छह हजार दो सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। बैकाल झील के पूर्वी भाग में ब्यूरेट नामक जनजाति पाई जाती है और बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील है। ये आप देखेंगे एक हजार छह सौ बीस मीटर में फैली हुई है, मतलब गहराई में, ठीक है। फिर आप देखेंगे टंगानिका झील विश्व की सबसे लंबी छह सौ छह किलोमीटर मीठे जल की झील है। यह विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील है, ठीक है। कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है खारे पानी की, कौन सी? कैस्पियन सागर। और मीठे जल की सबसे झील बड़ी झील अगर आप देखें तो सुपीरियर झील है। विक्टोरिया झील तंजानिया युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाती है। टिटिकाका झील हनी मून लेक कहलाती है, हनी मून, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब चलते हैं हम लोग विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर देख लेते हैं। ये पर्वत शिखर हो गए, देश हो गया, ऊंचाई हो गई, ठीक है।
सबसे ऊपर चलिए एवरेस्ट है नेपाल में, ये 8848 मीटर भी देखने को मिलेगी, कहीं कहीं आपको 8850 मीटर भी देखने को मिलेगी। के टू ये देखिए नेपाल में है, के टू आपकी गार्डविन गार्डविन ऑस्टिन, ये याद रखिए भारत में है 8611 मीटर। कंचनजंगा, कंचनजंगा ये आप देखेंगे नेपाल भारत में है आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर। ये आप देखेंगे फिर है आपकी ल्हासे एक नेपाल में है आठ हज़ार पाँच सौ एक, मकालू एक नेपाल चीन में है आठ हज़ार चार सौ इक्यासी मीटर। धौलागिरी ये नेपाल में है आठ हज़ार एक सौ बहत्तर मीटर। नंगा पर्वत ये आप देखिए भारत में है आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर। अन्नपूर्णा नेपाल में है आठ हज़ार अठहत्तर मीटर। ग्रेस ग्रेसरबम ये पाकिस्तान में है आठ हज़ार अड़सठ मीटर। गोसाई थान ये चीन में है आठ हज़ार अठारह मीटर। नंदा देवी भारत में है सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर। राकापोसी पाकिस्तान में है सात हज़ार सात सौ अट्ठासी मीटर। कामेट भारत चाइना में है सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर। नामचा बर्मा ये चीन में है सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर। गोल्ड मंधाता चीन में है सात हज़ार सात सौ अट्ठाईस मीटर। त्रिचमीर ये आप देखिए त्रिचमीर कह लीजिए पाकिस्तान में है सात सौ सात हज़ार सात सौ अट्ठाईस मीटर। तो ये पर्वत शिखर है इसके, इन्हें भी याद रखिएगा। माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, के टू, इनसे क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। देखिए अगर आपसे पूछे कि के भारत की सबसे ऊंची चोटी, तो याद रखिए के टू है। क्या है? के टू है। अगर आपसे पूछे कि भारत में अवस्थित, तो कंचनजंगा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि के टू आपका पीओके वाले हिस्से में है, ठीक है। और विश्व के प्रमुख द्वीप की अगर बात करें, ये नाम हो गए, उनकी अवस्थिति हो गई, क्षेत्रफल। ग्रीनलैंड आर्कटिक महासागर में देखने को मिलेगा, इक्कीस लाख पचहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। न्यू गिनी ये पश्चिमी प्रशांत महासागर में देखने को मिलेगा, ये आप देखेंगे आठ लाख इक्कीस हजार चार सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। बोर्नियो द्वीप यह हिंद महासागर में देखने को मिलेगा सात लाख इक्यावन हजार वर्ग किलोमीटर में। मेडागास्कर ये भी हिंद महासागर में है, पांच लाख सत्तासी हजार इकतालीस वर्ग किलोमीटर। बैफिन द्वीप कनाडा में है, उत्तरी आर्कटिक महासागर में, ये आप देखेंगे पाँच लाख सात हजार चार सौ इक्यावन वर्ग किलोमीटर में। सुमात्रा द्वीप इंडोनेशिया में है, हिंद महासागर में चार हजार माफ करिए चार लाख बाईस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। होन्शू द्वीप ये जापान में देखेंगे उत्तरी पर, उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर में दो लाख तीस हजार बानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ब्रिटेन ग्रेट ब्रिटेन में उत्तरी अटलांटिक महासागर में दो लाख उन्नीस उनतीस हजार आठ सौ उनचास वर्ग किलोमीटर में फैला है। विक्टोरिया द्वीप कनाडा में है, उत्तरी ध्रुव महासागर में ये सात लाख माफ करिए दो लाख सत्रह हजार दो सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर में है।
इली समेरे द्वीप ये कनाडा में उत्तरी ध्रुव महासागर में एक लाख छियानवे हजार दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर में है। सुलावेसी इंडोनेशिया में हिंद महासागर में है एक लाख अठहत्तर हजार सात सौ वर्ग किलोमीटर में। दक्षिण द्वीप न्यूजीलैंड में दक्षिण प्रशांत महासागर में एक लाख पचास हजार चार सौ साठ वर्ग किलोमीटर में। जावा द्वीप इंडोनेशिया में हिंद महासागर में है एक लाख छब्बीस हजार चार सौ वर्ग किलोमीटर में। उत्तरी द्वीप न्यूजीलैंड में दक्षिण प्रशांत महासागर में है एक लाख चार चौदह हजार छह सौ सतासी वर्ग किलोमीटर में। क्यूबा द्वीप कैरिबियाई सागर में है एक लाख दस हजार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर में। लुजोन द्वीप पश्चिमी प्रशांत महासागर में एक लाख चार हजार छह सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर में। आइसलैंड द्वीप ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में एक लाख तीन हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले हुए। और आइसलैंड, ठीक है, आयरलैंड ये आप देखेंगे उत्तरी अटलांटिक महासागर में बयासी हजार चार सौ साठ वर्ग किलोमीटर में। तस्मानिया दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में ये सड़सठ हजार नौ सौ वर्ग किलोमीटर में। श्रीलंका हिंद महासागर में पैंसठ हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में। विश्व में सबसे ज्यादा द्वीप समूहों से मिलकर बना देश है इंडोनेशिया। कौन सा? इंडोनेशिया। रीयूनियन द्वीप के बारे में सुने होंगे। मेडागास्कर के पूर्व में हिंद महासागर में फ्रांस का एक द्वीप है। यह ज्वाला ज्वालामुखी मूल द्वीप है और इसकी उच्चतम बिंदु ऊंचाई में तीन हजार उनहत्तर मीटर है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता जावा द्वीप पर है। जापान की राजधानी टोक्यो होन्शू द्वीप पर है। काल काली कालीमंतान बोर्नियो द्वीप का अंग है। बोर्नियो एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। नागासाकी क्यूशू द्वीप पर ही देखने को मिलेगा। खाड़ी देश बहरीन एक द्वीप ही है। सामरिक महत्व का द्वीप डिएगो गार्सिया ये हिंद महासागर में है। नॉर्वे तट के निकट पर छोटे छोटे द्वीपों की पंक्ति को स्फेरिक गार्ड कहते हैं। हवाई द्वीप प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। आइसलैंड द्वीप को अग्नि द्वीप के नाम से जानते हैं। सबसे अधिक द्वीप प्रशांत महासागर में ही देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब विश्व के प्रमुख पठार देख लेते हैं, क्योंकि पठारों से भी क्वेश्चंस क्या होते हैं, आते हैं। क्या आते हैं कि नहीं आते हैं बताइए। पठार तो विश्व के प्रमुख पठार सबसे पहले आप लोग ग्रीनलैंड का पठार सुना होगा। अंध महासागर के उत्तरी भाग में लगभग इक्कीस लाख पचहत्तर हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में हिम से ढका विशाल पठार है। इसे ग्रीनलैंड का पठार कहा जाता है। ठीक है, कोलंबिया का पठार या यूएसए के ओरेगन, वॉशिंगटन व इडाहो राज्यों के मध्य चार लाख बासठ हजार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत फैला हुआ है। मैक्सिको का पठार, यह पठार पश्चिम में सियारा माद्रे और पूर्वी में सियारा माद्रे पर्वत श्रेणियों के मध्य आपको देखने को मिलेगा।
तिब्बत का पठार, यह हिमालय के उत्तर में क्यूनोल, क्यूनुल, क्यूनलुन पर्वत दक्षिण में आप देखेंगे 400 से 500, 5000, माफ करिए 4000 से 5000 मीटर तक की ऊंचाई पर है। मंगोलिया का पठार, यह चीन के उत्तर, उत्तरी मध्य भाग में मंगोलिया गणराज्य में है। ब्राजील का पठार, दक्षिणी अमेरिका के मध्य पूर्वी भाग में यह पठार त्रिभुजाकार रूप में है। बोलीविया का पठार, यह पठार 800 किलोमीटर लंबा और एक सौ अस्सी, एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर चौड़ा, इसका औसत ऊंचाई 3110 मीटर है। यह बोलीविया के एंडीज पर्वत माला श्रेणी में क्षेत्र में विस्तृत रूप से फैला है। अलास्का का पठार, अलास्का के पठार की अगर बात करें तो इसका निर्माण यूकन और उसकी सहायक नदियों के द्वारा हुआ है। इसे यूकन का पठार भी कहते हैं। कनाडा की ओर इसकी ऊंचाई लगभग 900 मीटर है। ग्रेट बेसिन का पठार, यह कोलंबिया पठार के दक्षिण में कोलोराडो और कोलंबिया नदियों के मध्य देखने को 5,25,000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। कोलोराडो का पठार, यह ग्रेट बेसिन के दक्षिण में स्थित है और इसका विस्तार यूटाह, यूटाह और एरिजोना राज्यों में पाया जाता है। दक्कन का पठार, यह पठार दक्षिणी भारत में स्थित है। इसे तीन ओर से पर्वत श्रेणियों से घिरा हो। इसके पूर्व में पूर्वी घाट, पश्चिम में पश्चिमी घाट और उत्तर में विंध्याचल और सतपुड़ा श्रेणियां देखने को मिलेगा। ईरान का पठार, ईरान का पठार इसे एशिया माइनर का पठार या फिर ईरान का मध्यवर्ती पठार भी कहते हैं। इसकी औसत ऊंचाई 900 से 1500 मीटर के मध्य है। अरब का पठार, यह दक्षिण पश्चिम एशिया में स्थित है। इसके पूर्व में फारस की खाड़ी, पश्चिम में लाल सागर, उत्तर पश्चिम में भूमध्य सागर और दक्षिण में अरब सागर है। अनातोलिया का पठार, यह टर्की के पेंटिक और एवं टॉरस श्रेणियों के मध्य स्थित है। इसे टर्की का पठार भी कहते हैं। इसकी औसत ऊंचाई 800 मीटर है। अबिसिनिया का पठार, यह पठार पूर्वी अफ्रीका के सोमालिया, इथोपिया, जिबूती के क्षेत्र में विस्तृत है और इन तीनों देशों को संयुक्त रूप से हॉर्न ऑफ अफ्रीका भी कहते हैं आप लोग। मेडागास्कर का पठार, मेडागास्कर द्वीप अफ्रीका के दक्षिण पूर्व हिंद महासागर में स्थित है। इस द्वीप के मध्यवर्ती भा-, भाग पठारी, जिसे मेडागास्कर या मालागासी का पठार कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया का पठार, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी भाग में ऑस्ट्रेलिया का पठार स्थित है। इसकी सामान्य ऊंचाई 180 से 600 मीटर के मध्य है। इस पठार का दक्षिणी भाग मरुस्थलीय है। चियापास का पठार, यह दक्षिणी मैक्सिको में प्रशांत महासागर, महासागर के तट पर है। इसके उत्तर में तबास्को, दक्षिण पश्चिम में आप देखेंगे ते, तेहुआ टेपेक की खाड़ी, पूर्व में ग्वाटेमाला और पश्चिम में ओक्सका और वेराक्रूज स्थित है। मेसेटा का पठार, स्पेन की आइबेरियन प्रायद्वीप पर मेसेटा का पठार देखने को मिलेगा। इस पठार की औसत ऊंचाई 610 मीटर है। इंडोचीन का पठार, यह दक्षिणी एशिया के पूर्वी प्रायद्वीप पर स्थित है। इस भाग में साल्विन, सीकांग, मेकांग और मीनाम आदि नदियां प्रवाहित होती हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा।
विश्व के प्रमुख रेगिस्तान हो गए, इन्हें भी याद रखिएगा। विश्व में उष्ण कटिबंधीय मरुस्थल प्रायः महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में भूमध्य रेखा से 10 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी दोनों ही गोलार्धों में व्यापारिक पवनों की पेटियां पाई जाती हैं। उदाहरणतः आप देखेंगे इसमें उदाहरणतः आटाकामा मरुस्थल हो गया, ये कहाँ देखने को मिलेगा? आटाकामा ये दक्षिण अमेरिका में। कैलिफोर्निया का मरुस्थल उत्तरी अमेरिका में, और ये आपका नाबिद नामिद और कालाहारी मरुस्थल ये दक्षिणी अफ्रीका में, ठीक है। ऑस्ट्रे-, पश्चिमी ऑस्ट्रेलियाई मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया में, अरेबिया क्या है अरेबियाई मरुस्थल एवं भारत और पाकिस्तान का थार मरुस्थल भी काफी चर्चा में रहता है। ये क्षेत्र रेगिस्तान हो गए इनके, और आप देखिए क्षेत्रफल हो गया किलो, वर्ग किलोमीटर में विस्तार है इनका क्षेत्र। जैसे आप देखिए सहारा ये ग्यारह देशों की, की सीमा रेखा को छूती है, चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। Algeria, Chad, Libya, Mali, Mauritania, Niger, Sudan, Tunisia, मिस्र, मोरक्को, इन्हें भी याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलियन ये पंद्रह लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ग्रेट सैंडी, ग्रेट विक्टोरिया, फिर आप देखेंगे ये आपका सिम्पसन, गिब्सन, स्टुअर्ट रेगिस्तानी क्षेत्र इसमें सम्मिलित हैं आपके। अरेबियन ये तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। दक्षिणी अरब, सऊदी अरब, यमन, सीरिया खाली क्षेत्र और नाफुद क्षेत्र के रेगिस्तान सम्मिलित हैं इसमें। गोबी ये दस लाख चालीस हजार वर्ग किलोमीटर में मंगोलिया और चीन के बीच। कालाहारी पाँच लाख बीस हजार वर्ग किलोमीटर में बोत्सवाना अफ्रीका मादी में, अमीक अफ्रीका मध्य में। टकला मकान ये तीन लाख बीस हजार वर्ग किलोमीटर में सिक्यांग चीन में। सोनोरन तीन लाख दस, दस हजार वर्ग किलोमीटर में एरिजोना कैलिफोर्निया में यूएसए और मैक्सिको में, ठीक है। नाबिद ए नाबिब ए तीन लाख दस हजार वर्ग किलोमीटर में दक्षिण अफ्रीका में नामीबिया। काराकुम दो लाख सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर में तुर्कमेनिस्तान में, ठीक है। थार, थार सुने हो? दो गाड़ी की बात नहीं कर रहे, मरुस्थल की बात कर रहे हैं। थार आप देखेंगे दो लाख साठ हजार वर्ग किलोमीटर में उत्तर पश्चिमी भारत और पाकिस्तान में। सोमाली दो लाख साठ हजार वर्ग किलोमीटर सोमालिया अफ्रीका में। द सेंतो डे सेचुरा दो लाख साठ हजार वर्ग किलोमीटर उत्तर पश्चिमी पेरू दक्षिण अमेरिका में। आटाकामा एक लाख अस्सी हजार वर्ग किलोमीटर में। उत्तरी चिली दक्षिण अमेरिका। काजिलकुम ए एक लाख अस्सी हजार वर्ग किलोमीटर में उज्बेकिस्तान कजाकिस्तान में। दस्तेलुट ए बावन हजार पूर्वी ईरान में। मुजाब ए पैंतीस हजार वर्ग किलोमीटर में दक्षिण कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका में। काराकुम और काजिलकुम दोनों के सम्मिलित रूप को तुर्कमेनिस्तान मरुस्थल के नाम से जानते हैं। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पश्चिम दक्षिण एवं दक्षिण पश्चिम में विस्तारित है। यह ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है और यह एक उष्ण मरुस्थल का उदाहरण माना जाता है।
ठीक है, अब देखिए विश्व के प्रमुख देश हैं और उनकी राजधानियां हैं और मुद्रा है, इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे पूछ लेता है। ये एशिया के देश हो गए, ठीक है, जैसे भारत तो सबको मालूम है नई दिल्ली है और रुपया यहाँ का करेंसी है। बांग्लादेश ढाका यहाँ की राजधानी हो गई, टका यहाँ का रुपया हो गया करेंसी। भूटान थिम्फू इसकी राजधानी हो गई। निगुल ट्रम यहाँ की करेंसी हो गई यानी कि मुद्रा। नेपाल काठमांडू यहाँ की रुपया यहाँ की राज क्या है करेंसी। म्यांमार नायपियोटो और क्यात यहाँ की मुद्रा है। पाकिस्तान इस्लामाबाद राजधानी हो गई, रुपया यहाँ का क्या है मुद्रा। अफगानिस्तान काबुल यहाँ की राजधानी हुआ, अफगानी यहाँ का मुद्रा है। चाइना बीजिंग इसकी राजधानी हो गई, युआन यहाँ का मुद्रा है। श्रीलंका जयवर्धनपुरा कोटे इसकी राजधानी हो गई, रुपया यहाँ का मुद्रा। ईरान तेहरान इसकी राजधानी है, रियाल यहाँ का मुद्रा। इराक बगदाद यहाँ की राजधानी है, दिनार यहाँ की मुद्रा। इंडोनेशिया जकार्ता यहाँ की राजधानी है, रुपया यहाँ के रुपया मुद्रा हो गई। बहरीन पनामा मनामा दिनार यहाँ की करेंसी हो गई। मंगोलिया उलान बटोर तुगरिक यहाँ की करेंसी हो गई, ठीक है। और ये फिर आपका मलेशिया कुआलालंपुर यहाँ की राजधानी, रिंग रेट रिंगिट यहाँ की मुद्रा हो गई। मालदीव माले यहाँ की राजधानी, रूफिया यहाँ की मुद्रा हो गई। लेबनान बैरूत राजधानी हो गई और पाउंड यहाँ का क्या हो गई बताइए कुछ, इसकी करेंसी हो गई। लाओस बे, बेंतियान यहाँ की राजधानी, न्यू किपलाओ यहाँ की मुद्रा। कुवैत कुवैत सिटी इसकी राजधानी, दिनार यहाँ की मुद्रा। वियतनाम हनोई राजधानी, डांग यहाँ की मुद्रा। थाईलैंड बैंकॉक इसकी राजधानी, बहत यहाँ की मुद्रा। संयुक्त अरब अमीरात अमीरात अबू धाबी इसकी राजधानी है, देहरम यहाँ की मुद्रा। ताइवान ताइपे इसकी राजधानी है, डॉलर यहाँ की मुद्रा। किर्गिस्तान बिश्केक इसकी राजधानी है, सोम यहाँ की मुद्रा। तुर्की अंकारा लीरा यहाँ की मुद्रा। इजराइल जेरूसलम इसकी राजधानी और न्यू न्यू सेकेल यहाँ की मुद्रा। जॉर्डन अम्मान यहाँ की राजधानी, दिनार यहाँ की मुद्रा। कतर दोहा इसकी राजधानी, रियाल इसकी मुद्रा। कंबोडिया न्यूहोम पेन पेन ये रियाल इसकी मुद्रा। उत्तर कोरिया प्योंगयांग और बोन यहाँ की मुद्रा। दक्षिण कोरिया सियोल इसकी राजधानी, बोन इसकी करेंसी। मकायू मकाऊ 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 की राजधानी मकाऊ है, पटाखा यहाँ की राजधानी वो करेंसी। जापान टोक्यो राजधानी हो गई, एन मुद्रा। ब्रुनेई ए बंदर सीरी यहाँ की राजधानी हो गई और यहाँ की डॉलर यहाँ की मुद्रा हो गई। साइप्रस आप देखिए निकोसिया यहाँ की राजधानी हो गई और पाउंड यहाँ की मुद्रा। हांगकांग विक्टोरिया इसकी राजधानी, डॉलर यहाँ की मुद्रा। गुआम अगाना इसकी राजधानी, डॉलर यहाँ की मुद्रा। ओमान मस्कट और रियाल यहाँ की मुद्रा। फिलीपींस मनीला इसकी राजधानी, पेसो यहाँ की मुद्रा। सीरिया दमिश्क राजधानी, पाउंड यहाँ की मुद्रा। सऊदी अरब रियाद यहाँ की राजधानी, रियाल मुद्रा। सिंगापुर सिंगापुर इसकी राजधानी, डॉलर यहाँ की मुद्रा। उज्बेकिस्तान ताशकंद यहाँ की राजधानी, सोम यहाँ की मुद्रा। कजाकिस्तान नूर सुल्तान और टेनेगे यहाँ की मुद्रा है। यमन साना यहाँ की राजधानी, रियाल यहाँ की मुद्रा। तजाकिस्तान दुशानबे यहाँ की राजधानी, सोमोनी यहाँ की मुद्रा। तुर्कमेनिस्तान एस्गाबात राजधानी होगी, मनात यहाँ की मुद्रा। पुत्राजाया मलेशिया देश का प्रशासनिक राजधानी है और संघीय प्रशासनिक राजधानी है। संयुक्त अरब अमीरात, अमीरात फारस की खाड़ी से संलग्न अरब प्रायद्वीप का एक देश है जो सात अमीरातों से मिलकर बना है। इसके सात अमीरात अबू धाबी सबसे बड़ा, अजमान, दुबई, फुजेरा है, रस अल खेमा है, शारजाह है, उम अल कोवेन है। उन्नीस सौ अड़सठ में ब्रिटेन द्वारा स्वतंत्रता दिए जाने की घोषणा के उपरांत उन्नीस सौ इकहत्तर में छह अमीरातों से मिलकर यूएई की स्थापना की थी। उन्नीस सौ बहत्तर में रस अल खेमा सातवें अमीरात के रूप में संयुक्त अरब अमीरात में शामिल हुआ था। ठीक है, फिर अफ्रीका के देश हैं ये, जैसे अंगोला हो गया, इसकी राजधानी हो गई लुआंडा, क्वांजा यहाँ की मुद्रा हो गई। अल्जीरिया, अल्जीरिया से यहाँ की राजधानी, दीनार यहाँ की मुद्रा। मॉरिशस, पोर्ट लुइस इसकी राजधानी, रुपया यहाँ की मुद्रा हो गई। फिर आप देखेंगे मोरक्को, रब मोरक्को रबात यहाँ की राजधानी हो गई, दिरहम यहाँ की मुद्रा। मोजाम्बिक मपूतो और मेटिकल यहाँ की करेंसी हो गई। नामीबिया विंडहोक यहाँ की राजधानी हो गई, रेंड यहाँ की मुद्रा। नाइजर नियामी यहाँ की राजधानी हो गई, फेंक यहाँ की मुद्रा। नाइजीरिया अबूजा यहाँ की मुद्रा हो गई, नेरा यहाँ की माकरी, अबूजा राजधानी हो गई, नेरा यहाँ की मुद्रा। रवांडा किगाली यहाँ की मुद्रा हो गई, क्या हो गई राजधानी, और फेंक यहाँ की मुद्रा। सेनेगल डकार यहाँ की राजधानी और फेंक यहाँ की मुद्रा। सोमालिया मोगाडिशु यहाँ की राजधानी और सिलिंग यहाँ की मुद्रा। दक्षिण अफ्रीका प्रिटोरिया यहाँ की क्या हो गई राजधानी, रैंड यहाँ की मुद्रा। सूडान खार्तूम यहाँ की राजधानी, पाउंड यहाँ की मुद्रा। तंजानिया डोडोमा इसकी राजधानी, सिलिंग यहाँ की मुद्रा हो गई। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़िए, सेशल्स विक्टोरिया इसकी राजधानी हो गई, रुपया यहाँ का मुद्रा। ट्यूनेशिया, ट्यूनिस इसकी राजधानी हो गई, दीनार यहाँ का रुपया क्या है मुद्रा। युगांडा कंपाला इसकी राजधानी हो गई, सिलिंग यहाँ की मुद्रा। जाम्बिया यहाँ की जाम्बिया लुसाका इसकी राजधानी हो गई, कुआचा यहाँ की मुद्रा। जिम्बाब्वे यहाँ की की राजधानी हरारे है, डॉलर यहाँ की मुद्रा। कांगो लोक गणतांत्रिक, ये किंशासा यहाँ की राजधानी हो गई, जेरे यहाँ की मुद्रा। टोगो लोमे यहाँ की राजधानी हो गई, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। मिस्र की काहिरा राजधानी है, पाउंड यहाँ की करेंसी है। इथोपिया आदिस यहाँ की अबाबा यहाँ की कैपिटल है, वीर विरर यहाँ की मुद्रा हो गई। घना की आक्रा है और कैंडी यहाँ की मुद्रा। गनी कोनाके है और फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। केन्या की नैरोबी और सिलिंग यहाँ की मुद्रा। लीबिया की हून त्रिपोली और दिनार यहाँ की मुद्रा। मालागासी की अंता अंताननरीवो राजधानी फ्रैंक मुद्रा। मलावी लिलोंगवे यहाँ की राजधानी, क्वाचा यहाँ की मुद्रा। बोत्सवाना गिबोरोन यहाँ की राजधानी, फुला यहाँ की मुद्रा। बुरुंडी बुजुम्बुरा इसकी राजधानी, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। कैमरून याओंडे यहाँ की राजधानी हो गई, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। कांगो ब्राजाविले यहाँ की इसकी राजधानी और फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। बेनिन पोर्टो नोवो इसकी राजधानी, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। केप वर्डे इसकी राजधानी की अगर बात करें हम लोग तो आप देखेंगे कि प्रिया इसकी राजधानी इसकी राजधानी हो गई और एस्कुडो यहाँ की मुद्रा हो गई। चाड एन दजामीना यहाँ की मुद्रा हो गई और राजधानी हो गई, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। माली बमाको इसकी राजधानी, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। मरीता मारितानिया नोकचोट इसकी राजधानी, ओको ओगोवा इसकी मुद्रा। रीयूनियन सेंट डेनिस यहाँ की राजधानी, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। स्वाजीलैंड मेवाने इसकी राजधानी, लीलांगनी यहाँ की मुद्रा। सेना लियोन फ्री टाउन इसकी राजधानी, लियोन यहाँ की मुद्रा। इरिटिया अस्मारा यहाँ की राजधानी, नफा नकफा यहाँ की मुद्रा। लेसोथो मसेरू इसकी राजधानी, लोती इसकी मुद्रा। लाइबेरिया मैनरोविया इसकी राजधानी, डॉलर यहाँ की मुद्रा। गेबोन सेल लीब्रविले यहाँ की राजधानी, फेंग सी एफ ए यहाँ की मुद्रा। गाम्बिया बंजुल इसकी राजधानी, दलासी इसकी मुद्रा। जिबूती जिबूती इसकी राजधानी, फेंक यहाँ की मुद्रा। और फिर आप देखेंगे गढ़ बांगुई इसकी मुद्रा और फेंक यहाँ की राजधानी। बुर्किनो फासो कुआगादोगो इसकी राजधानी हो गई, फेंक यहाँ की मुद्रा। कोमोरोस मोरोनी फेंक इसकी मुद्रा। कोटे आइबरी यामो उसको और फेंक यहाँ की मुद्रा। गुआना मलाबो फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। एक बात और देखिए बता देता हूँ आप लोगों को, कि जो देश चर्चा में रहे जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस देश के बारे में याद रखा करिएगा, क्योंकि आप में से कई लोगों के ये क्वेश्चंस रहते हैं कि क्या सभी देशों के बारे में सभी कुछ याद रख पाना आसान है। मैं मानता हूँ किसी के लिए आसानी नहीं है। और स्मार्ट डिग्री इसमें यही होती है कि जिस साल आप लोग पेपर दे रहे हैं उसमें कौन सा देश आपका चर्चा में रहा है उनके बारे में पॉइंट याद रखा करिएगा, या जो चर्चित देश हैं उनके बारे में याद रख सकते हैं, अपने पड़ोसियों के बारे में याद रख सकते हैं, ठीक है। आप देखेंगे बुर्किना फासो हो गया, कोमोरोस, मोरोनी, फैंग, कोटे द आइवरी या या अमो उसको फैंग इसकी मुद्रा, गुआना, मालावो, फैंग इसकी मुद्रा, ग्रीन बिसाऊ, बिसाऊ इसकी राजधानी हो गई, और सी एफ ए फैंग इसकी मुद्रा, साओटोम, साओटोम इसकी राजधानी हो गई, डोबरा इसकी मुद्रा, दक्षिणी सूडान, जुबा इसकी राजधानी, पाउंडे इसकी मुद्रा। तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे उत्तरी अमेरिका और कैरिबियन सागरीय देश हैं। कनाडा, ओटावा इसकी राजधानी है, डॉलर यहाँ की मुद्रा है। क्यूबा, हवाना इसकी राजधानी है, पीसो इसकी मुद्रा हो गई। पनामा, पनामा सिटी इसकी राजधानी है। बालबुआ इसकी मुद्रा हो गई। बरमूडा, हैमिल्टन इसकी राजधानी है, डॉलर यहाँ की मुद्रा। बहामाज, नसारू इसकी राजधानी है, डॉलर इसकी मुद्रा। बार बारबाडोस, ब्रिज टाउन इसकी राजधानी है, डॉलर इसकी मुद्रा। कोस्टारिका, सान जोस इसकी राजधानी है, कोलन इसकी मुद्रा। बेलीज इसकी वेल मोपान इसकी राजधानी है, डॉलर इसकी मुद्रा। मैक्सिको की मैक्सिको सिटी है राजधानी, पीसो इसकी मुद्रा। संयुक्त राज्य अमेरिका की वॉशिंगटन डीसी है, डॉलर इसकी मुद्रा। डोमिनिक रोसेरू इसकी राजधानी है, डॉलर यहाँ की मुद्रा। डोमिनियन गणतंत्र की बात करें तो सेंट डोमिंगो इसकी राजधानी हो गया, पीसो इसकी मुद्रा। होंडुरस, तिगुसीगल्पा इसकी राजधानी हो गया, लिम्पीरा इसकी मुद्रा। नीदरलैंड एंटिल्स विलेम्सडर्ड इसकी राजधानी हो गई, गिल्टर गिल्टर इसकी मुद्रा हो गई, करेंसी हो गई। तो ये भी याद रखिएगा क्या है। फिर आप देखेंगे इसका ये है आपका वर्जिन वर्जिन द्वीप समूह, और इसकी राजधानी की अगर आप देखें तो चार लोटे अमाली इसकी राजधानी होगी, डॉलर डॉलर इसकी मुद्रा। ग्वाटेमाला, ग्वाटेमाला सिटी इसकी राजधानी हो गई और क्वाट जाल इसकी मुद्रा है। निकारागुआ इसकी अगर राजधानी की बात करें तो मनागुआ इसकी राजधानी है। न्यू कोर्डोवा इसकी मुद्रा है, ठीक है। जमैका, जमैका की राजधानी की बात करें तो किंगस्टन है, डॉलर इसकी मुद्रा हो गई। फिर आप देखेंगे ग्रेनाडा, सेंट जॉर्ज इसकी मुद्रा, इसकी क्या है राजधानी, और डॉलर इसकी मुद्रा। फिर आप देखें ग्वाडेलोप बस्से तेरे इसकी राजधानी हो गई, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा है।
अल सल्वाडोर, सान सल्वाडोर इसकी राजधानी है, यूएस डॉलर इसकी मुद्रा है। ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड की राजधानी नूक है, क्रोन इसकी मुद्रा है। हैती, पोर्ट ओ प्रिंस इसकी राजधानी हो गई, गौर इसकी गोल्डे इसकी मुद्रा है। मार्टिनिक इसकी राजधानी की बात करें तो फोर्ट फोर्ट डे फ्रांस इसकी राजधानी है, फ्रैंक इसकी मुद्रा। एंटीगुआ बरमुडा, सेंट जॉन्स इसकी राजधानी है, डॉलर इसकी मुद्रा। सेंट ल्यूसी ल्यूसिया कैस्टिज इसकी राजधानी हो गई, डॉलर इसकी मुद्रा। सेंट किट्स व नेविस इस बिस्से तेरे इसकी राजधानी हो गई, डॉलर इसकी मुद्रा। प्यूर्टोरिको सान जुआन इसकी राजधानी है, डॉलर इसका। सेंट विंसेंट व ग्रेनेडाइंस ए किंगस्टाउन इसकी राजधानी है और डॉलर इसकी मुद्रा। Trinidad and Tobago Port of Spain इसकी राजधानी है, डॉलर इसकी मुद्रा। ठीक है, फिर आपकी दक्षिणी अमेरिका के देश हैं, ब्राजील, ब्राजीलियन ब्राजीलिया इसकी राजधानी हो गई, रियल यहाँ की मुद्रा। चिली सांतियागो ये इसकी राजधानी हो गई और पीसो यहाँ की मुद्रा। इक्वाडोर क्वेटो यहाँ की राजधानी हो गई, यूएस डॉलर इसकी मुद्रा। सुरीनाम ये परामारिवो इसकी राजधानी हो गई, डॉलर यहाँ की मुद्रा। वेनेजुएला काराकस इसकी राजधानी हो गई, बोलीवर यहाँ इसकी मुद्रा। अर्जेंटीना ब्यूनस आयर्स इसकी राजधानी, पीसो इसकी मुद्रा। पेरू लीमा इसकी राजधानी, न्यू सोल इसकी मुद्रा। कोलंबिया बोगोटा इसकी राजधानी हो गई, पीसो इसकी मुद्रा। गुआना जॉर्ज टाउन इसकी राजधानी हो गई, डॉलर यहाँ की मुद्रा। पराग्वे आसनस्यान इसकी राजधानी हो गई, गुआरानी इसकी मुद्रा। उरुग्वे मोंटेवीडियो इसकी राजधानी हो गई, पीसो इसकी मुद्रा। अरूबा ऑरेंजे स्टेट स्टेट गिल्डर इसकी राजधानी है, माफ करिए इसकी क्या है करेंसी की बात करें मुद्रा की। बोलीविया लापाज इसकी राजधानी है, बोलीवियानो इसकी करेंसी है। फ्रेंच गुआना क्वेन्नी इसकी राजधानी हो गई, फ्रैंक इसका फ्रैंक इसका करेंसी है मुद्रा। ठीक है, यूरोप के देश हैं, रूस मास्को इसकी राजधानी है, रूबल इसकी मुद्रा हो गई। स्पेन मैड्रिड इसकी राजधानी है, पेसेटा इसकी मुद्रा हो गई। पोलैंड वार्सा इसकी राजधानी है, जोलोती इसकी क्या हो गई, जोलोती मुद्रा। नॉर्वे ओस्लो इसकी राजधानी है, क्रोन इसकी मुद्रा। पुर्तगाल लिस्बन इसकी राजधानी है, एस्कुडो इसकी मुद्रा। फ्रांस पेरिस इसकी राजधानी, फ्रैंक इसकी मुद्रा। जर्मनी बर्लिन इसकी राजधानी है, ड्यू ड्यूस मार्क इसकी मुद्रा। यूनान एथेंस इसकी राजधानी है, ड्राचमा इसकी मुद्रा। हंगरी बुडापेस्ट इसकी राजधानी है, फॉरिंट इसकी क्या है मुद्रा। डेनमार्क कोपेनहेगन इसकी राजधानी है, क्रोन इसकी मुद्रा। लिथुआनिया बे बेलनियस इसकी राजधानी, लेतास इसकी मुद्रा। एस्टोनिया तालिन इसकी राजधानी, क्रोन इसकी मुद्रा। स्वीडन स्टॉकहोम मुद्रा हुई क्या हुई राजधानी, क्रोना इसकी मुद्रा। स्विट्जरलैंड वर्ण इसकी राजधानी है, फ्रैंक इसकी मुद्रा। ग्रेट ब्रिटेन लंदन इसकी राजधानी है, पाउंड यहाँ की मुद्रा। मैसिडोनिया स्कोपजे इसकी राजधानी हो गई, दिनार इसकी मुद्रा। स्लोवेनिया लिजुबलजाना इसकी राजधानी, दिनार यहाँ की मुद्रा। सर्बिया बेलग्रेड इसकी राजधानी, दिनार यहाँ की मुद्रा। यूक्रेन कीव इसकी राजधानी होगी और हिरवीनिया इसकी क्या हो गई मुद्रा। फिनलैंड हेलसिंकी इसकी राजधानी हो गई, मरक्का मरक्का इसकी मुद्रा। नीदरलैंड्स एम्स्टर्डम इसकी राजधानी, गिल्डर यहाँ की मुद्रा। आइसलैंड सिका सिक्याविक इसकी राजधानी, कोरोना इसकी क्या हो गई, कोरोना इसकी इसकी मुद्रा हो गई। ऑस्ट्रिया वियना इसकी राजधानी है, शिलिंग इसकी मुद्रा है। आर्मेनिया एरेवान इसकी राजधानी है, रूबल इसकी मुद्रा हो गई। चेक गणराज्य प्राग इसकी राजधानी है और को कोरोना इसकी राजधानी क्या हो गई, मुद्रा हो गई। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। रोमानिया बुखारेस्ट इसकी राजधानी है, लिव इसकी मुद्रा हो गई। माल्टा वालेटा इसकी राजधानी हो गई, पाउंड इसकी मुद्रा। फिर आप देखेंगे इसका एक है आपका लिच स्टेटिन और इसकी वादुज इसकी राजधानी है, फेंक यहाँ की मुद्रा। सान मारिनो, सान मरीनो इसकी राजधानी है, लीरा इसकी मुद्रा। बोस बोस्निया हर्जेगोविना सरायेवो इसकी राजधानी हो गई, मार्क यहाँ की मुद्रा। अंडोरा, अंडोरा ला विले इसकी राजधानी, फेंक और पिसेटा यहाँ की मुद्रा। अजरबैजान वाकू इसकी राजधानी, मनात इसकी क्या हो गई आपकी जो मुद्रा हो गई। जॉर्जिया तिबलिसी इसकी राजधानी हो गई, लारी इसकी मुद्रा। आयरलैंड डबलिन इसकी राजधानी हो गई, पाउंड इसकी मुद्रा हो गई। लग्जमबर्ग, लग्जमबर्ग इसकी राजधानी है, फ्रैंक इसकी मुद्रा। बेल्जियम की ब्रुसेल्स है, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। बुल्गारिया की सोफिया है, लेवा यहाँ की मुद्रा। अल्बानिया की तेराना है, लेक यहाँ की मुद्रा है। लातविया की रिंग रीगा इसकी राजधानी, रूबल यहाँ की मुद्रा। बेलारूस की मिन्स्क इसकी राजधानी, रूबल यहाँ की मुद्रा। मोल्दोवा की किसिनेव है और लीव यहाँ की मुद्रा। क्रोएशिया की जागरेक है, जागरेव है, कुना यहाँ की मुद्रा। इटली की रोम है राजधानी, लीरा यहाँ की मुद्रा। स्लोवाकिया की यहाँ की ब्रातिस्लावा इसकी राजधानी होगी और क्राउन यहाँ की मुद्रा। कोसोवो प्रिस्टिना इसकी राजधानी, यूरो मुद्रा। वर्तमान में इन देशों में यूरो की मुद्रा के रूप में अपनाया जाता है, जो आप स्टार देख रहे थे ना, इनकी बात हो रही। फिर आपके ओशनियाई द्वीप आते हैं। ऑस्ट्रेलिया कैनबरा इसकी राजधानी है और डॉलर यहाँ की मुद्रा। न्यूजीलैंड में वेलिंगटन इसकी राजधानी है, डॉलर यहाँ की मुद्रा। माइक्रोनेशिया ए पिलिकीर इसकी राजधानी है, डॉलर यहाँ की मुद्रा। टोंगा यहाँ नोको नोको अलाफा इसकी राजधानी हो गई, पांग यहाँ की मुद्रा। वानत आतु ए पोर्ट विला इसकी राजधानी हो गई, आउतु वातु इसका मुद्रा। किरीबाती टारावा इसकी राजधानी हो गई, डॉलर यहाँ की मुद्रा। Papua New Guinea Port Moresby यहाँ की राजधानी हो गई और किना यहाँ इसकी मुद्रा। फ्रेंच पोल पोलिनेशिया इसकी राजधानी पापीते है, फ्रैंक यहाँ की मुद्रा। फिजी सुबा इसकी राजधानी, डॉलर यहाँ की मुद्रा। मार्शल द्वीप मजूरे इसकी राजधानी, यूएस डॉलर। नारू की आरएन डॉलर इसकी करेंसी तुवालू, फुनाफुटी डॉलर इसकी मुद्रा, पश्चिमी समोआ एपिया इसकी राजधानी, ताला इसकी करेंसी, न्यू कैलिडोनिया नोमिया इसकी राजधानी, फ्रैंक इसकी मुद्रा, पलाऊ बिलाऊ इक्वाडोर इसकी मुद्रा हुई यूएस डॉलर, ठीक है। और सोलोमन द्वीप समूह होनियारा इसकी राजधानी, डॉलर इसकी मुद्रा। तो ये सभी आपके देश हैं और इनकी रा, राजधानियां और करेंसी। देखिए एक बात फिर से आप लोगों को बता रहा हूँ, किसी के लिए भी इतने सब पॉइंट याद रख पाना बड़ा मुश्किल होता है। इसमें क्या होता है कि आप लोग करंट अफेयर्स से जुड़े रहते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि कौन सा देश ज़्यादा चर्चा में बना हुआ है, समझ रहे। और विश्व के भू आवेष्टित देशों को देख लेते हैं। भू आवेष्टित देश वह होते हैं जिसमें समुद्री तटरेखा नहीं पाई जाती। यह देश चारों ओर से आप देखेंगे अन्य देशों की भौगोलिक सीमाओं से घिरे रहते हैं। विश्व में कुल कुछ प्रमुख भू आवेष्टित देशों की बात करें तो जैसे एशिया हो गया, एशिया में आप देखेंगे अफगानिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, मंगोलिया हो गया, लाओस हो गया, अजरबैजान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, भूटान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान। वहीं यूरोप में अगर हम लोग चलें तो ऑस्ट्रिया हो गया, ऑस्ट्रिया, चेक गणराज्य, Slovakia, Luxembourg, Switzerland, Hungary, Macedonia, Serbia, Vatican City, Armenia, Belarus, Andorra, Liechtenstein, Moldova, San Marino. Africa में चलें तो बोत्सवाना हो गया, बुरुंडी हो गया, चाड हो गया, लेसोतो हो गया, मलावी हो गया, माली हो गया, नाइजर हो गया, जिम्बाब्वे हो गया, जिम्बाब्वे हो गया और लु, लुआंडा हो गया, स्वाजीलैंड हो गया, युगांडा हो गया, जाम्बिया, बुर्किना फासो, रवांडा, दक्षिणी सूडान, इथोपिया, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, ठीक है। और दक्षिणी अमेरिका में जाएंगे तो बोलीविया, पराग्वे हो गए। इन सभी को याद रखिएगा। सबसे भू आवेष्टित देश कजाकिस्तान है। भू आवेष्टित देशों में दो ऐसे देश हैं जो दोहरे भू आवेष्टित हैं, अर्थात ये देश चारों ओर से उन देशों से घिरे हैं जो स्वयं भी भू आवेष्टित हैं, और इन देशों के नाम है लीचिस्तीन और उज्बेकिस्तान, ठीक है। ये आपके विश्व प्रसिद्ध स्थल हैं, जैसे राइट सैंडस ये यूएसए में है और अमेरिका ने जुलाई 1945 में पहला नाभिकीय विस्फोट यहीं किया था। बिलिंग्स गेट ये लंदन में है, यह ब्रिज लंदन का प्रसिद्ध मछली बाजार है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी ये न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिलेगा। इसे अठारह सौ सड़सठ में प्रसिद्ध मूर्तिकार फ्रेडरिक ऑगस्टस बार्थोल्डी ने डिजाइन किया था। इस मूर्ति का title liberty enlightening the world है। इस प्रतिमा के ताज में सात नुकीली आकृतियां बनी हुई हैं जो सातों महाद्वीप का प्रतीक है। इसकी ऊंचाई एक सौ इक्यावन फीट एक इंच है और यह मूर्ति स्वतंत्रता का प्रतीक है। 28 अक्टूबर अठारह सौ छियासी को यूएसए ने इसे आधिकारिक रूप से स्वीकारा था। रेड स्क्वायर ये रूस में देखने को मिलेगा। क्रेमलिन स्थित यह प्रसिद्ध स्थान है जहां लेनिन की समाधि है। एलिसी पैलेस ये फ्रांस में देखने को मिलेगा, यह फ्रांस के राष्ट्रपति सर, का सरकारी आवास होता है।
लापनौर ये चीन में चीन का प्रमुख परमाणु संस्थान है। यह सिकांग मरुस्थल में स्थित है। कांस से फ्रांस में देखने को मिलेगा। यहाँ प्रतिवर्ष फिल्म महोत्सव आयोजित किए जाते हैं। पेंटागन ये यूएसए में है और यूएसए की रक्षा मंत्रालय की बिल्डिंग है ये, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। वर्जीनिया में स्थित यह बिल्डिंग विश्व का सबसे बड़ा कार्यालय की बिल्डिंग मानी जाती है। और डिज्नीलैंड ये यूएसए में ही यह एक मनोरंजन पार्क है कैली, जो कैलिफोर्निया के अनाहीम नामक स्थान पर बना है। इसका निर्माण वाल्टर इलियास डिज्नी ने 1955 में करवाया था। अराविले ये भारत में है। यह यूनेस्को द्वारा घोषित विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय नगर है। यह पौंडीचेरी में स्थित है। इसकी स्थापना अरबिंदो सोसाइटी की मीरा अल्फेसा दामोदर के द्वारा 28 फरवरी 1968 को की गई थी। तो ये कहानी हुई आपके भूगोल के बारे में। और मुझे लगता है कि बड़ा जल्दी जल्दी हम लोगों ने बात की हुई है, तो हो सकता है कि आप लोगों को एक बार में समझ में ना आए, तो एक से दो बार आप लोग देखिए, आराम से समझ में आ जाएगा। अब बचता है कि भूगोल की बात करते हैं हम लोग करेंगे भारत के परिप्रेक्ष्य में, और आपकी परीक्षाओं में काफ़ी क्वेश्चंस आपके भारत के भूगोल से ज़रूर आते हैं, तो आप लोग एंजॉय करिए। हम लोग तो बात करते ही रहेंगे, हम लोग कहाँ जाने वाले हैं, ठीक है। और कुछ सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं, उन्हें भी माना जाएगा, उन पर भी विचार किया जाएगा।